इस तो ही। है तो हम लोग बात कर चुके थि किमेस्ट्री भी से दिख चुके हैं पिर वाइनलोगी देख चुके हैं उसके बाद हम लोगे खिजघस भी बात की कि दि औुसके थिद्धिट को याद रखेड़ माप का computer science साइस भी समलित हो गया और science को भी समलिद कर लिया था ठीक है तो छूटेगा मुझे लगता है कुछ भी नहीं छूटेगा कि आज की स्थास में बात करना है पर्यावर्ण एवं पारिस्तिति की के बारी में वह याद रखिए आप लोग चार से पात साल की पर उठाके देखिए जिस भी एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोग उसमें आपको देखने को मिलेगा हर साल इस से इस टॉपिक से कुष्चन्स आपको अच्छे खासे देखने को मिलेगे समझ रहे हैं एक बहुत ही महत्पूर टॉपिक है ऐसा कोई साल नहीं जाता है ज आपका हो ठीक है तो इसमें हम लोग बात कर लेंगे परियावन इवं पारिक्तित की बारे में याद रखिए आपके रिवीजन की पॉइंट वीव से है सभी किलास है आपकी रिवीजन के लिए है एक बात आप भी जानते हैं कि रिवीजन का सीधा सा मतलब होता है सौट नो तो उसे हम लोग एक तरह से रिवीजन कह देते हैं आप सोचिए एक महीने पेपर के लिए बचा है आप एम लक्षमी कांद उठाने नहीं लग जाएगे पेपर के टैप आपने जो नोट्स बनाया होगा उसे ही आप लोग पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि कुई क्रोई रिवीजन के नाम से आपके पिले लिष्ट सूची बना दी गई है तो आप उसे जाकर देखते रहे हैं उसमें सभी डाल दी गए ही किलास में डालते रहेंगे ठीक है जो भी कतम रिक होती जाएंगी तो इन्हें आपको पेपर के जब भी टाइम जिस भी परिक्षा की तैय लेकिन अब आपको विस्तार की अभी जो भी परिक्षा की आ रही होगे उसमें आपको टैम नहीं होगा कि आप विस्तार से बढ़ पाएं आप तीन से चार्व महीना उसे दे पाएं उन सब्जेक्टों गो तो आपके लिए एक तरह से निचोड परियाबानी परिस्तिति का इसमें निचोड पूरा लेके आया है समझ रहे हैं आप लोग तो बड़े इच्छे से पढ़ते रही है आप लोग और मुझे लगता है कि आपके जो भी कुश्टन्स आएंगे इससे आराम से आप लोग सौलोग हो जाएंगे क्योंकि इसमें वो ही कुश्टन्स लिए गए या तो पूछे जा चुपे या पूछने की पूरी संभावना रहती है तो चलिए हम लोग बात करते हैं पर्यावण इबं सतत्विकास ती यह एक पॉइंट हमेशा याद रखिए जो सतत्विकास लक्ष है आपकी सत्त रहे तो इन्हें आप लोग या तो रट लीजिए अगर आप सेविल सर्वेस या किसी इस्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो तो मैं इतना ही कहूँगा कि इसे हर हाल में आप लोग याद रखिए जे सत्त्रे को क्योंकि जब आप आंसर राइटिंग करेंगे ना या निबंद लेखेंगे तब आपके लिए आंकरे डालने के लिए बहुत अच्छे उपड़े होगी रहते हैं ठीक है सतत्विकास लक्षे 2017 की सूचकंग मैं भारत का क्या इस्था रहा था 116 यहां एक बात और याद रखना है आपको एक होते हैं आइस्थाई आकरे और एक होते हैं इस्थाई आकरे तो आइस्थाई आकरे हमेशा और ज permett हैसे जाएब लिए बता है जैसे इसमें आपको बताओ सतविकास समाधान नेट्वर्ड वर्ट वर्टव मैं इस्टाब टंग फिली रिपूट कौन जारी करता है यहीं सततविकास समाधान नेट वर्ट वट वर्टव मैं इस्ट्र तंग यह दोनों मिलकर काँ करते ह से और अभी आपने देखा है 2020 के अगर बात करें तो 117 वे इस्थान बर है वारत कितना कौन से 117 वे और याद रखी एक दूसरी रेपोर्ट भी जारी करता है उसे भी याद रखी सतत विकास लक्ष भारत सुचकांग भारत जो जाता है ठीक है तो यह जारी करता है सांखिकी और कारक्रम कर्यानबण मंत्राले और बैस्विक हरेत विकास संस्थान यह दोनों मिलकर इसे तयार करते हैं और इसमें आपने देखा है कि केरल पहली नंबर पर था 2019 में और बिहार सबसे नीचे था अगर आपकी माईनेस मार्किंग नहीं है कहीं भी तो आप लोग हमेशा अगर भारत की किसी राज क्योंकि इनसे भी questions आपके हमेशा देखने को मिलेंगे, आप 4-5 साल के questions paper उठाईए, जिस भी exam की तयारी कर रहे हैं, उसमें आप देखिए, कि questions आपको हर बार देखने को मिलेंगे, civil service, state PCS, इनमें तो आप देखते हैं कि 2-3 questions आज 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 देखने को मिल जाते हैं, ठ बाईव मंडल में, डमी पर, जल मंडल, इस्थल मंडल, जेव मंडल, और जी बॉम में से पिथवी का सरवादिक बेहद, पारस्तितिक तंथ है, तो आप जानते हैं, जेव मंडल, क्या है, जेव मंडल, नेशनल ग्रेम, ग्रेन टिउनल, NGT की भारस सरका द्वारा स्थाप अपना कब की गई थी, 2010 में, इसका पूरा नाम क्या है, ग्रेन, नेशनल, ग्रेन, टिउनल, टिवी उनल, परियावन से आप क्या समझते हैं, भूमी जल, बाईव पोधे, पसुमों की प्राक्तिक दुनिया जो इनके चारों और अस्तित में है, उन संपूर दसाओं का यु एक समय आपके कहते हैं, परियावन का मतलब है कि जो हमारे चारों तरफ फैला हुए है, उसे हम लोग परियावन कह देते हैं, यह बच्पन की परिभासा हुआ करती थी, पिथिवी पर पाये जाने वाले भूमी, जल, बायू, पेड़ पोध्यों, एवं जीब जन्तुमों क समय जो हमारे चारों हो रहे हैं, समय ही कुरूप से कहलाता है, क्या परियावन, परियावन किसी जीब के चारों तरफ फैले, घिरे भौतिक अवम जयबिक दसा हैं, एबं उनके साथ अंता किरिया को समलिप करता है, परियावन सरक्षान अधिनियम 1986 की परिभासा के अनुसा यह परिभासा है, ठीक है, परियावन सरक्षान अधिनियम 1986 की परिभासा के अनुसार यह परिभासा है, परियावन सरक्षा में से समन्द नहीं है, गरीवी कम करने का, गरीवी कम करने का, भारत में परियावन सरक्षान अधिनियम पारित हुआ है, 1986 में, इसे याद रखना ह से गठों और अजयर गठों से पर्याबन की कुछ कारक संसाधन की रूम में कार करते हैं तथा कुछ कारक कार करते हैं नियंतक की रूम में नियंतक के रूम है धार्णी विकास के उपयोग के संदर में अंतर पीडी के संबेदन सील का विशा है प्राक्तिक संसान है आप सोचे आई हम लोग सांस ले रहे हैं पेड आप आसपास देख रहे हैं अब लोग एक इसकी देन है हमारे जो भी परदाता रहे है उन्होंने एक हमारी कम से कम चिंता रखके पेड छोड़ दिया हमारे लिए तो यही होता एक तरह से आप सोचिए संबोंशड़ी है विकास कि आप आने वाली पीडी को ध्यान में रखते हुए इस तरह से उनके लिए परिस्तिती यानि की बातवाट छोड़ जाए कम से कम वो जिंदा रह सके कि यही रिए किहती है कि संब्सकार्यापके माबबाब आप ने बच्चों को यह संब्सकार दीजिए कि उनमें आंगे पर सके ब्याइं पीकास की व्याकाजड़ णा जिसके यह पूरी इसी पर आधरीत सत्तinka विकास यह धार्णिय विकास, धार्णिय विकास, आपने देखा होगा कि भारवी पंचवर्सी यह उजना जो थी, वो पूरी इस्ति पर आधारिती, सतत विकास और धार्णिय विकास, लेकिन आप जानते हैं कि जब नीती आयो गाया तो, इन्हें सब्तरवी के बाद कोई नई यह उ सतत विकास, तो आप से पूछे कि पितिवी संभीलन में कहा हुआ था, जोहांसबर्ग में, सथ राष सतत भिकास लक्षों का निर्दारण किया भी कितने, सत्रे, आपको बताया था ने, सत्रे, कितने, सत्रे, बैसे इन संगटनों की बारे मैं मैं बड़े विस्तार से बात क कर चुका, फिर चाहिए आपका सहित राष्ट संग हो, फिर चाहिए आपका UN हो, sorry UN तो सहित, और WHO हो, WTO हो, या फिर आपका UNESCO हो, तो महत्पूर संगटनों के नाम से आपकी playlist सोची बनी हुए, उसमें जाकर आपको देख सकते हैं, क्या कर सकते हैं, आराम से जाकर देख सकते हैं, क्योंकि इनसे questions बनते रहते हैं, इनका मुख्याल है कहा है, क्या है, ऐसे इस तरह की questions, हमेज़ा आपको देखने को मिलेंगे, ऐसा नहीं है कि एक दो बार, ठीक है, और अगर अभी बता दूँ, सयुक्तराष्ट संग के बारे में, United Nations, तो इसकी स्थापना 24 अप्टूबर 1945 में की गई थी, ठीक है, याद रखना है, यसे भी, चलें, सतत्विकास लक्षों को प्राप्त करने की प्रग्रिती की देशा में, विभिन ने देशों द्वारा किये गए, प्रयासों की प्रग्रिती जानने ही तो निर्मार किया गया है, सश्टेनेवल डवलमेंट इंडेक्स का, ठीक है, 20 परियावण दिबस मना जाता है, 5 जून को दखेए, अकेले मैं कुछ नहीं उखार सकता हूं, अगर मुझसे कही गलती होती है, तो मैं हमेशा बोलता रहा हूं, आप लोग उसे सही करके, नीचे लिख दिया कर possibly कहा हूं, बोलने मैं अगर कहीं गलती हो जाती है या किसी तरह की और भी गलती हो जाती हूं, और आको ल एक ना समझ बनकर हम लोगों को काम करना है, क्योंकि आप देखते हैं समझदार दुनिया भड़ी पढ़ी हुई है, लेकिन ना समझ कभी देखने को मिलती हैं, और जो ना समझ रहते हैं, उन्हें समझने की चाहए बढ़ती है, और वो बेटर रहते हैं, मुझे लगता है, और हम सब को जन दे एक घमंड है तो यह नहीं बनना है अगर आपको जिन्दिगी में सखसेज होना है देश की प्राक्ते कुजी में समलित किये जाते हैं बन जल खनेज बन जल खनेज बे संसादन जो हमें प्रकिती द्वारा पिदत होते हैं कहलाते हैं प्राक्तिक पूजी अत्वा प्राक्तिक संसादन यानि कि हमें उपर भगवान से एक तरए से आपके यह दिये हुए है। बरस 1972 में आयुजित किया गया था इस्टॉप्हों अंतराश्टिय सिखर संबिलन। 1972 में क्या यह जित किया गया था इस्टॉकॉम अंतराष्टी सिखर संविलत। सौर विक्रेडन की सबसे महत्पून भूम क्या है जल्चक। आप सोचिए कि सूर ना होता और सूर रोसली ना छोड़ता सूर्य सूर भगवान तो आप सोचिए मुझे लगता है कि आप सोचिए जल्चक की पिक्रिया भी ना गटती और आप सोचिए बरसाद भी ना होती अभी आप देखते हैं कि धूब पढ़ती है ठीक है आप एक ग्लास में पानी रख दीजे कटोरी में बाहर धूम में वो कुछ समय ब प्रयावन अभियांत की सोच संस्थान अवस्तित है यह आप देखेंगे नांगपूर में देखने को मिलेगा अगर आप से पूचे नेरी कहां अवस्तित है तो यह भी नांगपूर ही में इसका सौट नाम है ठीक है याद रुकिए नेरी का क्या कार करता है बिज्ञान एवं नेंतं तफ़ा निर्धन्त को घटाना, पिथवी शिखर संम्मीलन का यहज़ित किया गया remember until, Rio में, Rio narodeluary, Caesar आउरजीत किया गया था, कहां में 1922 की बात हैρό 30% Valley 21बी सदी के लिए परयावणी विकास को यहकं किदू कारीखनम निर्धारित किये गये इन कारीखनों को नाम दिया गया था एजेंडा 21 यानि कि 2021 के लिए थे 21बी सदी के लिए समझ curly सब्सक्राइब करें 21 सदी के लिए 2021 के लिए नहीं रियो 20 घुष्णापत्र का सीशत था दा फ्यूचर वी वांट पिथीवी के चारों और गेसों की समोग को कहते हैं हम लोग बायू मंदल क्या कहते हैं बायू मंदल बायू है एक मिस्सरण इसमें आपको देखने के मूलेगा बायू मंदल में नाइट्रोजन सबसे जानते देखने के मूलेगी 78% ओक्सिजन 21% औरगन 0.93% कारवन इत्यादी गेसें पाई जाती हैं आपके वायू मंदल में एट्मोस्फियर में तो याद रखेए सबसे जादे नाइट्रोजन है 78% ओक्सिजन सबसे एक तरसे आप कहिए कि दूसरे नमबर पर है तीसरे पर और ओरगन ठीक है नोवल गेसों में से वह है गेस जो बाई में नहीं पाई जाती है तो आज जानते हैं कि रीड़ॉन रेड़ॉन नहीं पाई जाती है ठीक है बातावएड में सरवादिक पितीसत है नाइट्रोजन का अब भी सामने देख रहें ना 78% यदि पितवी पर पाई जाने वाली ब लोग नहीं उपयोग किया हमारे सरीड में हमारे जो भी कल पुर्जे है और वो कारवन डाय ऑकसाइड यानि की सीयो टू बना कर छोड़ देते हैं उसे फिर इसका उपयोग कों करता है पेड़ करते हैं उसके बाद पेड़ बदलते हैं उसे ऑक्सीजन में हम लोग उसका उ हिस्ता आप सोचें कि एक हिस्ते को हटा दिया पूरा तो हमारा अस्तित मुझे नहीं लगता है कि संभौ है समझे रहे हैं आपने वह कार जो पेड़ पौधों का नहीं है बायू का पिदूसर्ण पिथभी के कारवन चक में कारवन डाय उकसाइड जुड़ती है सौसंग ज आपार रूप में एक तरह से ग्रिफाइड हीरा पिधवी के कारवन चक में कारवन डाय उकसाइड की मात्तरा को नहीं बढ़ाता है प्रकास अंसलेशन नहीं बढ़ाता है अपच्छाय की विकास सर्वादिक विचार समबंदी थे एक प्राःतिक क्रिया से जो चट्टानो यह अपनी तरह से खतम हो जाए तो हर गैस की अपनी अपना बस बढ़ जाती है तो हमारे लिए नुकसान दाहिक हो जाती है आप भी जानते हैं कि एक डाइट आप लोग लीजेए, खाने की एक मतलब सीमेट डाइट, आपके लिए फायदे मन्द रहेगी, और आप सोचें कि भर खाते जाएए, खाते जाएए, मिल रहा है तो आपको नुकसान करनेगा, तो सीमेट होती है, मतलब सीमा होती ही हर चीज क बिसमोसम विज्ञान संगठन का मुख्यालेक कहा है, जेनेवा में, कहा है, जेनेवा में, बिसमोसम विज्ञान अभी समय लागू हुआ था, 23 मार्च 1950 को, 23 मार्च 1950 को, UNEP का मुख्यालेक आप, इसका देखेंगी नेरोबी में, नेरोबी में, ठीक है, सहुतराष्ट परिय इन्वार्मेंट प्रोग्राम इनके फुल्फों भी याद रखा कुई है और सॉट्फों भी और इसके हिंदी में नाम भी ठीक है क्योंकि किसी भी तरह से कुष्ट्टन्स बन जाता है यू एन एपी के वर्दम अन्प्रमुक हैं तो याद रखे कोई महत्पूर नहीं है एरिक सोलें यह बदलते रहते हैं जब भी आप लोग पेपर देने जा रहे हैं तो उसमय आप लोग देख लिया करिये एपी ए का पूर्ण रूप है इन्वार्यमेंटल प्रोटेक्शन इपी ए साइवतराष्ट अमेरिका की संगी एजंसी है जिसकी स्थापना हुई थी 2 दिसंबर 1970 को यह है आपका इस्था यादगा यह कभी नहीं बंदलेगा समझ रहे हैं तो इसे अच्छा इसे याद रख लेना है और आप से किसी का या नेदेशक पूंचता है या इधनमंत्री कौन है आप जिस समय पढ़ रहे होंगे जिस समय आपको फिपर देना हुगा उस समय का लगाएंगी आप लोग या जवाहलाद नहरू को लगा देगी तो यह याद रख रख लिए NEA National Environmental Authority इसका पूड़ा नाम है एक तरह से Greenpeace International का मुख्याले अवस्तिते एंप्स का अडम में Greenpeace International है एक गयर सरकारी परियावाट देन संकठन ECO मार कुन भार्ती उत्पादों को दिया जाता है जो परियावाट की पिती मैतिपूर हो यानि कि परियावाट को एक तरह से साथ लेने में काम करते हो यह तरनी की नुकसान पहुंचाते हैं Bureau of Indian Standard द्वारा वर्स 1991 से दिया जा रहा है ECO मार्ग प्रमारपत कौन देता है Bureau of Indian Standard कब से 1991 से आप सोची इसमें आपके तिन चाल तरह के कुश्चन से आप लोग सौल कर सकते हैं समझ रहे हैं परियावाट अन्पूल और भोगता उत्पादों को चिन्नित करने के लिए सरकार ने आरब किया ECO मार्ग धार्णी ये किर्सी sustainable agriculture का रत है भूमी का इस पेकार पिरियोग की उसकी गुडवत्ता अच्छन बनी रहे हैं यानि कि एक तरह से भूमी का इस तरह से उपयोग करना चाहिए कि उसकी जो गुडवत्ता है या जो उसकी एक तरह से आप कहिए कि उत्वादन चमता है या उपजाओ करने वो हमेशा मना रहे है भारत में टिकाओ किर्सी के लिए राश्टी मिसन चल रहा है 2014-15 भारत में हरित ग्रह किर्सी प्यारम करने वाला राज्य यह आप देखेंगे पंजाब पंजाब इस तरह के कुश्टेंस आपकी सिविल सर्वेस में कुछ जाना ही देखे जाते हैं कतन ए प्राक्तिक बनस्पती जलवाई का सही सूचकांग है फिर आप देखेंगे कारण आद जल्परिये पोधे अर्ध जलवाई में पाए जाते हैं तो इसमें आप देखेंगे दोनों कतन आपके सही है और एका सही सपर्ष्टी करण भी दे रहा है ठीक है फिर आप देखेंगे नगरी करण और उद्दोगी करण हानिका रखे नगरी करण जो हो रहा है उद्दोगी करण है एक किस के लिए हानिका रखे तो आप देखेंगे संतुलित विकास के लिए भी हानिका रखे और पर्यावन और पारिस्तिति के लिए भी खानिकार रखे जैब बेवित्ता के सरक्षा के लिए भी ए नुकसान दायक है ठीक है हरिद राष्टी हरिद न्याधिकन अधिनियम 2010 भाठी ये सम्मिधान के जिस पर आवधान के अनुरू अधिनियमित हुआ था स्वास्थ पर्यावन के अधिकार के अनुरू जो अनुच्छे 21 के अंतर के जीवन के अधिकार का अंग माना गया है ठीक है यानि कि अनुच्छे 21 है आप जानते हैं जीवन के अधिकार से जुड़ा हुआ है आपका मौली के अधिकार है आपका ठीक है तो सुद्वायू मिला या सुद्बातावरन मिल्ला ये इसी से जुड़ा हुआ है आपका ठीक है फिरे आपका राष्टी हरित न्याधिकर्ण के अधिर्च हैं तो जस्टिस आदर्स कुमार गोरल गोरल ये भी बदलते रहेंगे देखिए आप लोग जब भी दे रहे हैं उस समय आप लोग देख ल कि दसको इसकी स्थापना की गई थी ऐसा नहीं कि ये आगे चलके बदल जाए ये हमेशा इस्था ही रहेगा हर्द विकास ग्रेंड डवलमेंट उस्तक के लेखत हैं डब्लू एम एडम्स डब्लू एम एडम्स आम तोर पर समाचारों में आने वाला रियो प्लस 20 सम्हेलं है थाडियंविकास संस्थेनेबल डवलम्मेंट पर सवेउपतराष्ट सम्हेलन है ये रियोby प्लस 20 वर्स 1997 में, कव वर्स 1997 में, 23-27 जुम 1997 किमत सहुतराष्ट महसबा ने एक विसेस बेठक कायव जित की थी, जो रियो पिलस फायव या पितवी सम्मेलन पिलस फायव की नाम से जाना जाता है, कहां की गई थी, नियुवार्क में, कहां नियुवार्क में, विकास की वया अधारना, जिसके तहर, बढ़्तमान की आवसकताओं के साथ साथ भविस्की, आवसकताओं को विध्यान में रखा जाता है, यह धारनी है विकास, सटने डेवाल टबलम्मेंट, इसके बारे में पहले भी हम लोग बात कर चुके हैं, बिग्यानिक अर्थ विधों, और सेविल सेटकों और विर्सायाईयों की एक संस्था जो मानावता के समख चुपस्तित होने वाली बैस्विक चरोतियों के समाधान, हेतु सुझाहाओं देती है, तो यह है आपकी किलव ओप रॉम, किलव ओप रॉम, आर्थ सम्मिट, या जिसे आप लोग कितवी सम्मेलन भी कहते हैं, सिखर सम्मिलन, श्टॉक हम सम्मेलन की बीस भी वर्षगाट मनाने के लिए आयुजित किया गया था, इसमें सम्मिले देशों ने धानी विकास के लिए एक कारवाही, यह उजना स्विकिती की, जिसे जान जाता है, आप जानते हैं, एजेंडा 21 की नाम से, एजेंडा 21 की नाम से, क्योंकि आप जानेगी कि 21 सदी के लिए इसमें जो भी आप्डे दिये गए या जो लक्ष रखे गए वो 21 सदी के लिए है, ठीक है? कई पिती रोपित पौदे इतलिए नहीं बढ़ते, क्योंकि पिती रोपण के दौरान अधिकास मूल रॉम नश्ट हो जाते हैं, यानि की कहने का मतलब है कि कई पौदे यजो बिखास नहीं करते हैं, तो आप जब उसे रोपते हैं, यानि की लगाते हैं, तो उसके जो मू मूल rubbing की कोसा बेटी मुख्रता बनी होती है यह बनी होती है शैलूल से मुल reply भॉझा से चिपके रहते हैं किसके प facting के करण है कि पर्याबण अब कर्ष्म से अभी अभी क्या है मतलब क्या है आपका परियाबण अब करस थे पर्याबण से परीयाबण पूर रूप से निम्नी करन मानवी किरिया कलापों से विप्रीद परीवतन लाना और पारिष्थित की बिविन्यता के परिदाम स्वरू पारिष्थित की आसंतुलन यह आपका पर्यावण आपकर्ष्ण करस्ते अभी पाया यानि कि इसका मतलब एक तरह से पर्यावन संतुलन की सरक्षा से संबंदित हैं भन नीती पर्यावन सरक्षा दिनियां 1960 और उद्धोगिक नीती और बात सिख्षा नीती यह सब आपकी पर्यावन संतुलन यानिकी एक तरह से कहिए पर्यावन की सरक्षा से संबंदित हैं जै बिविता पर अभी समय एवं जल जिसे आप लोग GEF के नाम से भी जानते हैं, GEF, 22 परियाबन सुविधा की स्थापना की गई थी, 22 परियाबन सुविधा की स्थापना की गई थी, Rio Earth Summit यागनी की पिथिभी संबिलन में 1992 के तोरा है, ठीक है, UN FCC के तहित अल्फ विक्से देशों को, अल्फ विक्से देशों न GEF, जिसे आप लोग S, CCF की स्थापना की गई थी, कब की गई थी, कॉप ट्रेमिन की बैठक मारा किस सिप्रात निर्देशों की आधार पर, ठीक है, वर्टमान में GEF का मुख कारिकारी अधिकारी बाध्यक्ष है, नाओ को इसी, यह याद रखे, यह भी आपका, आपके ल समय आप लोग याद रखिए से, ठीक है, जब भी आप लोग करेंट से इसलिए तो बूलता हूँ कि करेंट से जोड़ा रहा है, चाहिए आपको, पलाची माडा, जो पर्यावन की अपहार छती के कारण चर्चा में था, वो अवस्ते थे केलल में, कहां केलल में, आपका सरक्षा अधिनियम को किस नाम से जानते हैं, या EPA को किस नाम से जानते हैं, तो चाहता विधान, या आप से पूच लेगा कि चाहता विधान किस से संबंदित हैं, तब भी आपको याद रखना है भी पर्यावन सुरक्षा अधिनियम, बरस 1972 में स्टोपम में आयोजी सरक्षा अधिनियम, पर्यावन सरक्षा अधिनियम, या आप देखें कि 1972 में जो इस्टोपम में सम्वेलन हुआ था, उसके जो लक्ष रखे गए थे, एक तरह से उन्हें लागू करने के लिए, हमारी भारत सरक्षा ने भी उन्हें अपना नहीं कि लिए एक पर्यावन सरक सरक्षा अधिनियम 1986 बनाया था, फ्रयावका जैनेटिक इंजिनरिंग अनुमोदन सम्थी का गठन किया गया, यह पर्यावन सरक्षा अधिनियम 1986 के अधिन ही किया गया था, जैनेटिक इंजिनरिंग अनुमोदन सम्थी का नाम बदल दिया गया, अनुवांसिक इंजिनरिं रखा गया थे अपने बार्सिक सर्विक्षन की पईडाम के रूम में नेशनल जियोग्राफिक सुसाइटी एवाम अंतराष्टी मद्दान कंपनी गिलोब स्केन ने ग्रीन डेक्स 2009 स्कोर के तायत भारत को 60 सिस्थान दिया वह स्कोर है विविन देशों में पर्यावणी रू नाइट्रोजन यह वी करण और पौधी और कीट पिती रोज सस्त किसम है ठीक है प्राक्तिक प्राक्तिक किर्सी का अर्मी सक है यह है मसा नोवो फोका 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 पर्यावल सरक्षन के लिए ग्रीन आर्मी को कारम किया है ऑस्टेलिया ने यह वी आपका कुश्चिन्स कई पर्यावल सरक्षन के लिए ग्रीन आर्मी का को किस ने प्राम किया है ऑस्टेलिया ने अब है आपका पारिस्तिती की से संबंदीत कुछ मात्पूर पॉइंट जो आपकी लिए जिरूरी है एक तरह से दस्पी तीसर नियम संबंदीत है ओड़्या का खाद के रूम में एक पोशी स्थर से दूसरी पोशी स्थर तर पहुंचने से यानि की कहने का मितलब आप सोचिए कि कोई जैसे माल लेजे कि खर्गोस है ठीक है खर्गोस अगर 100% उर्जा प्राफ्त कर रहा है तो उसमें से देखेंगे कि 90% वो यूच कर लेगा उसके बाद आँगे जाएगा आप सोचिए खर्गोस को सेर खा रहा है तो 10% उर्जा मिलेगी सेर को समझ रहे हैं इसी को एक तरह से कह देते हैं 10% का ν Kelly Jeeb से Jeb Mantal तक Jeb sangatrang का सही कर्म है Jansankya Samudhai पारिष की तन्थ और भूदिश इस तरह से साफोसि इस तरह पर उत्पादन को कहा जाता है प्राफ्मिक उत्पादकथा प्राफ्मिक उत्पादक ने सब्itives. पर पोसि यानिघि विसम पोस्रांघ की विशन इस तर की उत्फादन की संद्रव में आता है आप देखेंके दुधियक इट्पादन, खरणगेती. अदेखें दुधियक, उत्पादन. एक पाश्तितिति की तंध में उर्जा की मात्र एक इसके जो समभावी पैडाम हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं, कुछ पौदों की पराकर्व पर पिदीगूल प्रभापड सकता है, इसके कारण बर्लों, मकडियों और पक्छियों की कुछ प्रजातियों की समश्टी में गिरावट भी हो सकती है, सिधा सा कहने का मतलब है कि अगर तितलियों की पिजाती में कहीं भी गिरावट आती है, तो उसके कई नुकसान भी है, ऐसा नहीं है कि फायदे है, तो नुकसान भी उसके देखे जाते हैं, पारिस्तिति की पारस्परीक सम्द्धों का अध्यान है, जीव और बातावर्ण की बीच के जो सम्द्ध होता है, उसे हम लोग एक तरह से पारिस्तितिकी कह देते हैं, जीव बिज्ञान की वाई साखा जिसमें जीव सम्द्धा है, उनके वातावर्ण की मद्ध पारस्पर एक सम्द्धों का अध्यान करते हैं, उसे हम लोग कहते हैं पारिस्तितिकी, या कहते हैं पारिस्तितिकी, ठीक है फ्रयाब का अर्णेश ठेकल ने पारिस्तित की सब्द का प्रियोग किया है अर्णेश ठेकल ने पारिस्तित की सब्द का प्रियोग किया है वाईकुलोग जीस के नाम से जीवधारियों के कार्वनिक और अकार्वनिक वातावर्ण और पारस्परी सम्मंदों के अद्धियन को फाराष्तिकी अत्वा पारलितिकी औरनेस ठेकले कि ने YES, प्रक्षितिकी सरचन। कि फिक्रिया अद्धियन है यूजीन ओडम नए यूजीन ओडम नए सरफ्वितम पारष्तिकी तंठ्त यानि की एको सिस्टम की संकल्पना विस्तावित है की गई है कब 1935 में किसने की थी एजी ट्रांस लेने एजी ट्रांस लेने 1935 में परक्यति एक कार्यात्म के काई की रोम में जानी जाती है पारिस्तित की तंद की संबन्द में सही कथन है इसमें पारिस्तिती तंद किसी निश्चेत स्थान समय काई के समस्त जीवों तथा बहुती पर्यावाण का पितीनी दित करता है यह एक कारसी लिकाई है वो इसकी अपनी उत्पादक्ता होती है इसकी अपनी उत्पादक्ता होती है पारिस्तिकी तंथ के विशय में सही नहीं है यह एक बंद तंथ होता है ऐसा नहीं है ठीक है पारिस्तंथ एको सिस्टम सब्द का सर्वुत्तम बर्डन है सर्वुत्करिष किसका पारी तन्द का यानी कहने का मतलब है कि एकिस्टम का ठीक है, आप से अगर पूंचें कि कि इस्टल बन्द और मरुस्तल उधारण है, किसके इस्थलिये पारिष्थित की तंत के, जील नदिया समुद आते हैं, जलिये पारिष्थित की तंत में, किसी निश्चे छेत में प्राणियों की संक्या की सीमा, जिसे पर्याबन समर्थन कर सकता है, क्या कहलाता है, वहन चम्दा, वहन चम्दा, बिना पर्याबन की रुक परिष्टित की कर्मटा पितवी के सरवादिक चित पर फैला हुआ पारिष्टित की तंथ है समुद्री आप जानते हैं कि समुद्र चेत यानी की पानी का चित जाना है पितवी पर बिदमा जल मंडल में समुद्री जल होता है लगभाग आप देखेंगे 97 परसेंट एक तरह से आप कह सकते हैं कि 70-71 परसेंट की करीब आपके पितवी पर जल है उसके बाद आप देखते हैं बाकी थल है तो आप समझ रहे हैं उसी की बात कर रहा हूँ समुद्री जल में सरवादिक ब्राप्त लवड है सोडियम किलोडाइट सोडियम किलोडाइट इसलिए आप देखते हैं कि उसे यूज करने लाइक भी पानी नहीं रहता है इसलिए पानी की कमी रहती है बना आप सोची 71 परसेंट पानी है हमारी पास लेकिन वो बेकार है प पर्यावन संतुलन बनाए रखने में भारत में पारिस्तिकी आसंतुलन का प्रमुप कारण क्या है बनो नुमूलन वह एक कारी जिसमें पारिस्तिकी संतुलन बिगड़ता है ब्यक्ष काटना यानि कि आप जानते हैं कि देखिए पर्यावन इतना अपने आप में सक्ती साल है कि उसमें जो भी छती होती है वो अपने आप में कवर कर सकता है लेकिन आप अगर उसमें नुकसान न पहुंचाएं आपको बन बचाने की या पेड़ बचाने की जरूरत नहीं है वो उनमें आप सोचिए एक तरह से जिन्होंने हम लोगों को बचा के रखा हुए हमारी वक क्या आएगी हम उने बचा सकते हैं कभी नहीं बस उनसे छिड़ चाड मत करिए ठीक है पारिस्तित की तंद्यानिक एकोसिस्टम में उच्चितम पोसंड इस्तर का इस्थान पर आपते सर्वाहारी को कहने का मतलब है कि आप सर्वाहारी हैं तो आप मास भी ले लेते हैं घको ख़ोजान जेला नहीं भायू इको सिस्टम निकाय में एको सिस्टम नकाय में परात्मिक शिरोत है सौर ऐटतन पर शूर से आने वाली और आपड़ी तन्त में खाधे सिंखलाओं के संदरम में जिस पिकार के जीव अबध़क जीव कहलाते हैं कावक ओर जीमाडू क्य आप लोगों को मालूम होगा सेर सभी का सिकार करता है लेकिन जार लाश्ट में मरता है तो कब जीवाडू होते हैं उसका भी सिकार कर लेता हैं समझ रहे हैं कि निडिजीव कार्वनिक तत्तों को अकार्वनिक योगिक में तोड़ते हैं अभगटक सुख्ष जीवों की एक विस्तित किसम जिसे फपून जीवाडू गोल करमी पोर्टो जुआ और कैन्चुवार भूमिका अधा करते हैं अभगटकों की परात्मी को भूगता है चिंट गटक तत्ह परात्मिक उभोगता डौनों सेटी में आती है आप देखें कि चीटी आप घटक भी और परात्मिक उभोगता। दौनौस डूंहों सेन्ही में आती है, बेजीवधारी जो अपना बोज advocopath को नहीं हर्वेपोर्णों से प्राक्त करते हैं क्या कह conquestओ कि यह कहलाते हैंarch Catholic को भोगता। Kharlathagher Singla Ur चेह में मानवग पान्वद दुद्यक को भौगता है, जबकि मास्ट वक्षी होने पर सैणी में आएगा दूतियक उबोक्ता के बारे में अगर जब तक आप इस तरह से प्राक्तिक जो भी जनसादन है जैसे किर्सी हो गया या कोई फल फूल खा रहे हैं आप लोग तो परात्मिक में रहो गए और जैसे ही आप मास्ट खाने लगेंगी किसी जीव जन्तुगा तो समझेए आप लोग दूतियक उबोक्ता में पहुंचाएंगे तो आप अगर से करें मानों किस सैंड़ी में तो आप देखेंगे फ्रात्मिक में भी आता है अओ जूतियक में हाता है दोनुँबें सरभा हरी समझे हैं बातारवाण में मुख प्रात्मिक को भोगता होते हैं यह है आपके फैटो और पर्र्सक्रेशुक थिए पारिश्तित की तंद के जैवि घटकों में उत्थपादक घटक हैं हरे बौधे हरे बौधे हरे बौधे सूर के विकास का उपयोग करके अपना अहाल स्वयम निर्वित करते हैं प्रिकास संसलेशन की विधी द्वारा प्रिकास संसलेशन की विधी द्वारा पिथम पोसर इस में सामिल होने के कारण पार्ष्टिकी तंत से सम्मंदित हैं हरे पौधे कौन से हरे पौधे एक घास इस्तर ये पार्ष्टिकी तंत में के खाद सिंखला में विविन घटकों का सही किरम है घास आप देखिए गोधपादक है तिड्डा परात्मी दुद्भोगता मैडक दुद्य उभोगता क्योंकि आप जानते हैं कि तिड्डा को खाली ती मैडक इसलिए दुद्य उ भोगता में आता है समझ रहे हैं क्योंकि आप जानते हैं मैडक को कौन खाली था है सरव सिकाल करता है तो इसे हिसाब से आप देख सकते हैं इन्हें याद रखिए कि आंगे आप बात करते हैं हम लोग ऐसे पदार्थ जिनके आक्सी करन के वश्चाथ जीवधार्यों को औरजा कराण होती है कहलाते मैं खान क्या कहलते हैं हो दो दहां जीयववों दुबारा औरजा जसुल्टा ुल्ट जाता यानि कि व KIM जाता है ये ताला टाला मेरह पारस्तित की तंत की बिभिन इस्तर की पिती इकाही, छेत्त में उपस्तित जीवभार के रेखा चित्री है, निरूपन को कहते हैं हम लोग, जीवभार का पिरामेट, जीवभार का पिरामेट, इस थालिये पारस्तित की तंत में जीवभार का पिरामेट होता है, कैसा होता है, सीधा होता है यह अफराइट होता है ठीक है और तालाम में आपने देखा है जीव भार पिरामिड आपका तालाम में उल्टा होता है पारस्तित की तंद में DDT का समाविस होने के बाद किस एक जीव में उसका संभवता अधिकतम सांदर्ण पिदर्शित होता है यह सांप है, सांप है, जब कुछ पिदूसक आहार सिंखला के सांद्धा में बढ़ते जाते हैं और उत्कों में जमा हो जाते हैं, तो इस घटना को क्या गयते हैं हम लोग जैविक आवर्धन, जैविक आवर्धन, डेडी टीक जैसे पिदूसक होते हैं जैव आनिमनी करन, जैव आनिमनी करन, पारस्तित की मित नहीं है UK Leptus हमारी पर्यावर्ण के लिए खराब है, यानि की नुक्सान पहुंच जाता है, इसलिए पारस्त की मित नहीं है UK Leptus को उसकी अत्यदिक जलगेंट सकती के कारण घोसित किया गया है, पर्यावर्ण सत्त्रू याद रखी UK Leptus को, ठीक है, ब्यक्ची जो पर्यावर्ण संक्रट माना जाता है, तो UK Leptus, लैंटिक आवास को उधारन है, तालाब और दलदल, या आपका लैंटिक आवास का उधारन है इस्तिर जलके आवास, लैंटिक आवास के उधारन देखेंगे, आप लोग आत्रूमी तालाब, जील और जलास है, ये सभी इसी के उधारन जलके आवास, लोटिक आवास कही जाते हैं, जिसे नदी हो गया आपका दो भिणने समधायों के वीच का संक्रांती चित कहलाता है, इको टॉम, क्या कहलाता है, इको टॉम, सरवादिक इस्थाई पारिष्थित की तंत है, महासागर, क्या है, महारासागर, सबसे इस्थाई पारिष्थित की तंत है, सरवादिक इस्थाई अगर पूछे तो महासा जल चक को ओडम ने समलित किया है गैसिय चक्र में पारस्तित की संतुलन से संबंध नहीं है उद्दोगित व्यवंदन का पारस्तित की स्थाई मिधवेता है यह जिस आंदोलन का नारा है चिप को आंदोलन का नारा समझ रहे हैं पेड़ों को बचाने के लिए चलाये गया था नर्वदा नदी के ऊपर बनाई जा रही है उद्देशी रभात बांध परियोजना को रोपने के लिए चलाये गया आंदोलन कौन है नर्वदा बचाओ आंदोलन नर्वदा बचाओ आंदोलन की बादोल, इपको अंदोलन आपका दिश्चिण भारत में पर्याबन सरक्षन को सुरक्षित रखने के लिए ये ये को अंदोलन चलाए गया थै जेक हो अंदोलन संबंदीत है पारिस्थित की तन्त से इस ao मन दित मुक्व करथन है। पारस्तित की तंथ सब्दिका प्रियोग सरफितम एजी ट्रांस लेने किया था बिल्कुर सही है जो जीब अपना भूजन स्वयम उत्पादित करते हैं उन्हें हम सौपोसित कहते हैं यह भी आपका सही है ठीक है याद रखें यह कई बार कुश्चन पूचा चुका है एको सिस्टम यानि की पारस्तित की तंथ सब्दिका सरफितम पहली बार प्रियोग किस ने किया था एजी ट्रांस लेने एको सिस्टम सब्दिका प्रियोग किया गया एजी ट्रांस ले द्वारा सूप्षम जीब जो मिड़ पौदों जन्तुओं और अन्यविक पदार्तों को सड़ा गला कर वियोजित करते हैं, कहलाते हैं, ये कहलाते हैं वियोजग, क्या कहलाते हैं, वियोजग, पारितंद की घरती उत्पादक्तक की करम में अनुकरम सही है, कौन-कौन सा, आप देखेंगे मैंगो, घास, इस्तल, जील, महासागर, मैंगो, घास, इस्तल, और जील, म दीवों की एक सिंक्ला एक दूसरी के आहर द्वारा होती है यह होती इसह पारिष्थितिकी इतंत में उर्जा का अंत्रण क्रम वद्ध तरी इस तरों की सिंखला में होता है जिसे क्या कहते हैं खाद सिंखला कहते हैं क्या कहते हैं जैं मंडली ये पारिष्थितिकी इतंत में उर्जा का प्रपार होता है एक देशी यानि कि एक देशामें उर्जा का परिवर्द हो जाएक से शाला की परिवास है जाथ रहें है यां या ना तो उरजा का अमलोग प्राफ सजन यानवं कि नई उरजा बना सकते हैं और न कि उसे नउस्ट हो सकते हैं लेकिन यह देखेंगे की आप लोग की एक अवस्था में दूसरी में परिवर्टान हो जाएगा समझ रहे हैं इसकी बात कर रहा हूं हर पोसन इस तर पर अपलत दूर्जा की मात्रा घठती जाती है आप पहले देखेंगे आप देखेंगे पहले भी बात कर चुका हूं कि घास से जाएगी आप सोची कि चिंटे नली ठीक है चिंटा 90% अपनी जो मेड़क है वो यूज कल देखें उसके बाद सांप के पास किवल दस जाएगी यानि की घठता जाता है समझ रहे हैं तुर्यापका विबहन पारस्तित की तंत मैं उत्पात्कों की सकल उत्पादकता करी साकाहारीयों द्वारा सुआंगी क्रिट्थ हो पाता है लगबट 10 पितीसद कितना 10 पितीसद सरफितम गहन पारस्तितकी डेप एकोलोजी सब्द का परियोग किया गया है अर्नीज नैसन पारिस्तित की निसे आला की संगलतना को फिति पालिक किया था, ग्रीन येल ने, फिर आपका पारिस्तिती की ये पद चाप की माप की का ही है, भूमन लिए हेक्टर, क्या है भूमन लिए हेक्टर, एक मनुस्त के जीवन को पूर से पूर रूप से धार्णिया करने के लिए आवसक नियुन्तम भूमी को कहते हैं हम लोग इसे कहते हैं पारिस्तिक की पदच्छाप ठीक है आविवेक सील जीवन सेली जिसमें पारिस्तिकी तंत के गटकों यथा जल और जाय त्यारी के आवसक साथ अधिक दोहन किया जाता है बड़ा देती है क्या वहला देती है पदच्छाप के आकार को पदच्छाप के आकार को भारतिय बन जीव सरक्षन अधिनियम लागू हुआ 1970 में भारतिय बन जीव सरक्षन अधिनियम कब लागू हुआ था परियावन तरक्षन अधिनियम यह आपका 1986 में जन जाती हो यह अन्न पारम पर एक बन निवासियों कि बन अधिकारों को अधिनियम लागू कब गए दिसम्बर 2006 में आप जानते हैं कि पहले हमारे बहुत पहले से जो जन जाती है या आधिवासी है यह जंगलों में बने रहे यह कुछ अपने मतलब अपनी तरह से आपने देखा है अंग्रेजों की समय इनके छित से छिट्फार किया गया है बना राजा महराज या कोई भी हुआ उनके छित में किसी ने दखलांदाजी नहीं कि और इसी के कारण आपने देखा है कि आधिवासी अंदोलन हुए जंज अंग्रेजों की खिलाब इसी कारण तो उनके अधिकार अधिनियम दिसंबर 2006 में लागु किया गया था पर आभी भी तो आप सुनते हैं डमान मन देखा है कि यह अमेरी की वेक्ती गया हुआ था तो ऐसा छित है कई जगे कि वहां अपने छित में वो किसी को आने नहीं दे समझ रहे हैं तो उसे मार डाला वो गया हुआ था तो इन छेत्रों में जब भी प्रवेस करिये बड़े सचेत होकर प्रवेस कर किया करियेगा मतलब बड़े एक तरह से जानकारी खटा कर लिया करियेगा मालूश चला कि उन्हें कोई सब दिर पसंद नहीं हो आप जाकर वह हमां बोलने हैं तो आपको भी लटका दें या समझ रही सकते हैं बन सरक्षन अधीनियम लागू किया गया उन्नी सवस्ती में मिलीनियन एकोसिस्टम एसेस्मेंट पारष्टित की तंद की सेवाओं के प्रमुख बरगों का बरगन करता है विवस्ता समर्थन नेंतन सनक्षन और सांस्किति वह जो एक समर्थन सेवा है पोसंड चक और फसल परागर एक साधाना समुद्री आहर सिंखला का सही क्रम है ड प्राक्तिक तंतों के मूल परवल भी देता है जो माना तंतों को प्रभवित भी करता है यह सही तीनों आपके सही है अब आपसे इसी तरह का कुश्चन्स पूंच लेगा समझ रहे हैं तो आप लोग याद रखी ने अपर आपका जैव वान की अर्थाक बायो नॉमिक्स सब्द बायो और नॉमिक्स सब्द से मिलकर बनाए है बायो सब्द का अतात पर होता है जीव धिया फिर जीवन से और जबकि जो नॉमिस ग्रीक सब्द है इनॉमोस से करता है कि जीवन के नियम से क्या है जीवन के नियम से किसी झल निकाय में गेराई के साथ रामान परिवर्तन को दरसाती है ठर्मोकलाइट क्या थर्मो किलाएं पारितंत उत्पादक्ता की संदर में समुद्री उत्परवा अप लिविंग अप विलिंग छेत इसलिए मत पूर है क्योंकि ये समुद्री उत्पादक्ता बढ़ातें पोसकों को सतय पर लाकर बाई पिवार द्वार समुद्री की गर्म पोसक रह जल को शखन ठंडे और पोसक कत्तों के से परिफूर जल का जल द्वारा इस्थानांतित कर दिया जाता है तो ये आपका समुद्री उत्परवा द्वारा ठीक है याद रखें प्रयावन सरक्षान अधिनियम 1986 कित है जिने घृषित किया गया है प्रयावन सरक्षान अधिनियम 1986 कित है जिने घृषित किया गया है प्रयावन सरक्षान अधिनियम 1986 कित है जिने घृषित किया गया है गास इस्तरों में बेक्ष पारिस्ति की अनुकरम के अनुकरमन की अन्स के रूम में जिस कारण घासों को पितीस था पित नहीं करते हैं जलकी सीमाओं और एवं आपकी कारण ठीक है अभी आप अगर कहें तो एक आग भी सबसे बड़ा करण है बरोंगु नश्ट करने में क्योंकि आपने देखा है अमेजन की जंगलों में आग लगी हुई थी पेल लगती रहती है और एक तरह से साफ कर देती है उसमें रहने वाले जो भी जीव जन्तु होते हैं उन् अनुकर्मण की प्रवस्थाओं का सही किर्म है नगनी करन प्रवास अस्थाफन पितिकरिया इस्थरी करन वर्स 1916 में पौदों की विवन प्रजातियों का अध्यन किया गया और अनुकर्मण की सरवमान परीवसा दीगए तो यह था एब किलमेंट नहीं एब किलमेंट ठी एक ही नेत तथा निश्चे दिस्थान पर एक विसे समू दूसरे समू द्वारा विस्थाफित हो जाता है तो यह है आपका अनुकर्मण क्या है अनुकर्मण ठीक है फिर आपकी जैब एक जैब विवित्ता से सम्हंदित कुछ आपके महध्पूर पॉईंट राष्टी उद्द्ध्यानों में अनुवासिक विवित्ता का रख रखाऊ किया जाता है इन सीटू सरक्षण द्वारा इन सीटू सरक्षण की द्वारा ट्राइफिक मेंसन यह सुनिचित करता है कि बन पात्पों और जंतूं के व्याबर में खत्रा ना हो प्रक याद रखी अगर आपके पास टाइम है तो आप अगर खासकर स्टेविस या इस्टेट पीसी इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आप जाकर देख लिए पढ़ा दिया गया था बहें बड़े विस्तार से पढ़ा दिया अगर आप 100 से 200 सब्द अगर आप से लिखने के लिए आए त जैब विटा को इस पेकार परिभाजित किया जाता है किसी परियाबर में विवेता प्रजातियों कि सैंड़ी के साथ जैब विवितालफा बीटा और गामा नावक सैंड़ी और विवाजीत की जाती है या विभाजन इसके द्वारा इते है वीब टेकर ने ठीक है इसे भी जय बिवित्ता कार्थ है, एक निर्धारी छित में बिविन पिकार के पादप और जन्दू से, जय बिवित्ता का स्पसी महत्पूर पहलू क्या है? पारस्तितिक स्तंत का निर्भहन, अनुवास एक जाती समधा है बाप पारितंत के इस्तर पर निम बिविन पिकार के कार करके आयर्द के पारस्तितित तंद का निर्भःन करती है. जय भीवित्ता क्या करती है? कि प्राक्तिक आवास आज की प्राक्तिक आवास है उड़का बिनास हो रहा है, इसलिए आप देखतेlem कभी aget सेर सडकों पर आपके सहर में देखने को मिल जाता है हाती देखने को मिल जाता है तो जब हम इनके प्राक्तिक आवासों को नश्ट कर देंगे बनों को तो इने रहने के लिए आप सोचे एक तरह से यह हमारे छित में नहीं आ रहे हैं हम इनके छित में पहुँच चुके हैं प्राक्तिक संसादों की दोहन तता उद्दोगिक उत्पादन एवं नगरी करन को बढ़ावाद देने की उद्देश से प्राक्तिक वास का बिनास किया जाया है जो सरवादिक मत्पून कारक है जबिवित्ता की हिरास की जबिवित्ता की नुक्सान पहुंचाने की जबिवित्ता हिरास की सरवादिक मत्पून कारक है प्राक्तिक वास का बिनास आप कुछ सोचिए कि आपका गहर अगर नष्ट हो जाए कर दे कुई तो आप कहा जाएंगे समझे हैं इसी तरह जबिवित्ता की कम होने का मुख कारण है आवासी इविनास एक बात और याद रखनें चाहिए मुझे लगता है आप लोग मुख को कि पिथिवी को अगर किसी से खत्रा है पर्यावन को किसी से खत्रा है तो वो है इंसान, मानौर बाकी आप देख सकते हैं कोई भी जीब जन्तु इस तरह पित्वी को नुकसान नहीं कहुंचाता है या आप सूचिए पर्यावन को नुकसान नहीं कहुंचाता है समय रहे हैं लेकिन एक बात हम लोग भूल जाते हैं इतना नुकसान नहीं कहुंचाता है इस पर धजदी पर हमारा है उतना ही लगवद हर जीब जन्तु उगा है कोई भी जीब जन्तु ठीक है सयुक्तराट संगड़ा जैबेवित्ता देवस मनाई जाता है 22 मई को याद रखी इसलिए मनाय जाता है कि जैबेवित्ता की पिती आप लोग सचे तरह यानि कि आप लोग जागरूप रहें इसलिए यूएन द्वारा आपका जैबेवित्ता दिपस मनाय जाता है 22 मई को 22 मई को इसे भी याद रखिए वन्डेग जाम में आपका अधिक तरवार इस तरह की कुष्चेंश बन जाते है बहुग लीग चित में जैबेवित्ता के लिए संकट हो सकते हैं जैबेवित्ता के लिए बड़ा कत्रा है प्रयाक्तिक आपासों और वनस्वती कविनास और जूंग खेती समझ रहें जूंग खेती एक तरह से इस तरह की होती है कि आप समझिए इससे सबसे जाना नुकसान देखने घुमलेगा अब तो काफी हद तक इसे रोख दिया गया लेकिन पहले ज्यादा हुआ करते थी आप सोचिए कि आपने एक जंगल साफ करके एक जगह खेती की एक से हो सकता है एक से दो बार आप लोग खेती करें उसके बाद अनुपजा हो जाए तो आप क्या करेंगे उसे छोड़ देंगे फर आप दूसरी जगह जाएंगी देश के पूर्वी उत्तर पूर्वी हिस्तों में या खेती पिछले थे कि खेती का अभिज्यानिक तरीका है जूम खेती क्या है जूम खेती जब बिवित्ता होट इस्पोर्ट स्थलों में सामिल है पूर्वी हिमाले कौन सा पूर्वी हिमाले बारत में जैब वीट्ता के ताप स्थल हौटेसपॉट है बारत में चार विवित्ता हौट्ष तिल है और कहा का है फौर्वी हिमाले पशुमीघार म्या भारत सीमाट ठीक एक ज़िया रखे है बारत में जैब विवित्ता की दृष्टी की दृष्टी से 玩052 पश्चमी गार जबीवित्ता की संदर में भारत छे होट इस्पोर्ट माना जाता है अन्वान निकुवाल दुई समोर बंगाल की खाड़ी के पास ठीक है होट इस्पोर्ट सब्दों का सर्विथम प्रियोग 1988 में किस ने किया था होट इस्पोर्ट सब्द का प्रियोग सरप स लेकिन साथ ही इन जीव जातियों के अस्तित्व नेतर संकट बना हुआ है वह अचित कहा है यह होट इस्पोर्ट सबसे लंबा जीवित व्यक्ष कोन है सिखुआ कि सिखुआ किसी प्रियाती को बिलुप्त माना जा सकता है वह अपने प्राक्तिक आवास में देखी नहीं ग किसी प्रियाती के बिलुप्ण के लिए उत्तरदाई है क्या है बड़े आकार वाला शरीर संकुचित निच करमलता और अनुवांसिक बिनता की कमें किसी प्रियाती के बिलुप्ण के लिए उत्तरदाई नहीं है ब्यापक निच ब्यापक निच यह उत्तरदाई नहीं है ज डाटा बुक्स में रेड डाटा बुक्स और रेड लिस्ट से संबंदी संगतन को है आई यू सी एंग आई यू सी एंग प्राणी समगों को संकत पन जातियों के संभाव के केंद्रगत आता है महार भारतिय सारंग कस्तूरी मिर्ग लाज पांड़ना केसी आई वन गदा सौन चरयए या पिर महार भारतिय सारंग साइवेरियन सारस अरस ãyो उस लेटिट हरी अती संकति में कस्तूरी मिर्ग संकति संडी में और अब देखिए इस लाइन दे पूरा पेराग्राफ एक आपके कही तरह के गुष्टन्स बन सकते हैं तो इन याद रखिए गोल्डन और ही ओल ग्रेट इंडियन बस्टर्ड इंडियन फैन टेल पीटियन और इंडियन शनवर्ड भारती पक्षियों में से अत्यदिक संकट पन किसमें ग्रेट इंडियन वस्टर्ड एक बात और याद रखिए हैं मैं हमेसा बोलता हूं कि कुष्टन्स बनाना सीखिए आप लोग एक ही लाइन पढ़ रहे हैं तो उसमें कम से कम आप सोच लिया अगर ही कुष्टन्स इस तरह से पूंचा जा सकता है क्योंकि सबसे जान पूंचा जाए उसमें से कोई कुष्टन्स तो आप सौल कर देंगे क्योंकि उस कुष्टन्स को आपने देख लिया है आपके दिमाद में फीड हो चका है वो तो इसी तरह सभी कुष्टन्स फीड करने की कॉसिस किया करिएगा यह कि भारत की जन संख्या तीब गती से बढ़ रही है किंतु पक्षियों की संख्या तेजी से घट रही है क्यों आप देख रहे हैं कि चाइना को कुछ समय बाद हम लोग पीछे कर देंगे इतने तेजी से हम लोग बढ़ रहे हैं लेकिन पक्षियों की संख्या में मतलब गिरावट देखी जाली, क्यों हो यसा के हुए है, पक्षियों के वास इस्थान पर बड़े पिर्माने पर कटोती हुई है, केट नासक रसायइन बड़े परोलता और मच्छर बगाने वाली दबाओं का बड़े प्रमाने पर उपयूदे बड़े हो रहा है, इससे इस पक्ष आप लोग देखते थे कि चारों तरफ बंद थे आपके घर के बगल में कोई नीम का पेड़ लगा हुए इस समय आप देखिए तो इससे आप देख सकते हैं आप लोग एक काम किया करेगा जब भी आप बड़े मनाते हैं एक पेड़ लगा दिया कहीं समझ रहे हैं इस तरह कि कि आप लोग जब भी कोई अच्छा काम कर रहे हैं मुझे लगता है कि पारटी देने से बेतर है आप इस तरह के काम किया करिए क्योंगी पारटी तो आज भी कल भूल जाएंगे हम तो बड़े एक दिन मलाया दूसरे दिन भूल जाएंगे लिकिन जब जब वो पेड़ या जब वित्ता के लिए यानि कि जब वित्ता के नुकसान के लिए कि सन 1975 में भारत का अविंव अंग बन गया था इसे बनस्पती सास्त्रियों का सर्फ माना जाता है एस सिक्किम क्या है सिक्किम राज आप जानते हैं कि सिक्किम नेपाल भूटान और चीन से सिमा लगती इसक जिस एक की स्थापना करने में नेहित है वह है जीव मंडल निश्चर यानि की रजर्व ठीक है जैबीविता के सरक्षण के लिए मर्ठकूण रग नहीं थी है जैब मंडल रिजर्व वैसल जो वनस्पति सरक्षण है तो स्वाय स्थान पद्धी इन शिटो नहीं है यह वनस्पतिक उध्यान क्रायो बेंक XC2 सनरक्षन के लिए जो गैस सामानता प्रेव होती हुए है यह नाइटोजन कौन सी है नाइटोजन वनस्पतियों एवं जानवारों कोई बिलुक्त प्रयाजियों प्रजातियों का सनरक्षन उनके प्राक्तिका वास्ते पितक किया जाता है X C2 सनरक्षन के द्वारे सरवाधिक जय बिविता पाई जाती है उस्टन कटी बन दी वर्सा बनों में सरवाधिक जय बिविता कहाँ पाई जाती है एक तरह से जय बिविता जब भी हाए तो आप समझ लिए करेगे जीवों में बिविता जबी विद्दा उस्निकटी बन दिये बर्सा बनों में उस्निकटी बन दिये बर्सा बनों का विस्तार कहा है यह आप देखिए कि 10 डिग्री उत्री अक्षांस से और उत्री अब 10 डिग्री दच्छी अक्षांस के मद्द की चित को आप कह दिते हैं उस्ट निकटी बन दिये बर्सावन, ठीक है, इन चेत्रों के पादापोर पर आणियों के विकास, एवं बिड्धी के अनुकूलन दसाएं पाए जाती है, क्योंकि इसमें बर्स बर्सा रहती है, उच बर्सा और तामान, ठीक है, दोने इसके लिए जब्मिदार है, किसी पराडियों और पात्पों के जातियों में अधेक्तम बिवित्ता मिलती है, यह आपको देखने को मिलेगी उच्ट कटी बंदी, कटी बंद के आद बनो भूंप में, जब बिवित्ता में परिवान होता है, क्योंकि फूमद रेखा की तरह बढ़ती है, सरवादिक जब और आप देखेंगे जहां सांती रहेगी तो हाँ एक तरह से जीव पूस पाएंगे, ठेक है, सांत गाटी कहा है, यह आपको केरल में देखने को मिलेगी, दच्छन भारत में, साइलेंट बैली पर यह उजना जिस राज़ से संबंदी थे, वह है केरल, कहा है, साइलेंट ब लोगटक जीन, केवला देव और बूलर जीन, क्या है, बूलर जीन, रामसर सूची अंतराष्टी है, मैं मात अंतराष्टी है, अंतराष्टी मात की आद भूमियों की सूची है, क्या पूँच रहा है, रामसर सूची अंतराष्टी मात की आद भूमियों की सूची है, इस सूची में आप देखेंगे भारत में, अगर भारत की आप से पूँचे, भारत में, वर्तमान में भारत में सामिल हैं, कितने, कितने आद भूमियों, तो याद रखिए, पहले आप देखते थे कि 26 थे, लेकिन उसके बाद आपने देखा है कि बड़ी हैं, और अब आप देखेंगे कि कुल, देखेंगे इसके तहत आप लोग लगवक 37 के करीब इन्हें भी याद रखिए, इसलिए बोलता हूँ कि करंट से जुड़ा रहा चाहिए आपको, तो रामसर कर्वेंशन के इंदकर रामसर इस्थल है, भोज आद जल इस्थल एक बार आपको एक लिष्ट बता देता हूँ, इसमें से अगर कुश्चेंस आएं आपको तो बता दे रहिएगा, ठीक है, भारत में नामसर अद इस्थल की सूची की बात करें, तो ये आपको देखने को मिलेगा, नंदूर मद महिसुर महराष्ट में, केसोवपूर मयानी एक पंजाब में, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व पंजाब, नंगल पंजाब, नवाब गंज उत्तर पिदेश, पार्वती आगरा उत्तर पिदेश, समन उत्तर पिदेश, समस्पूर उत्तर पिदेश, सांडी उत्तर पिदेश, सरस्तरी नवार उत्तर पिदेश, अष्ट सस्थम कोत्ताजील केरल, विमनाड कोण आदमुमी केरल, भीतरकणिका महंगु कोड verde शा until शिलका जील इबुर्विसा भोज आदमुमी मदेश, चंदताल हिमाचल पिदेश, पोंगबान जील हिमाचल पिदेश, रेनुका आदमुमी हिमाचल पिदेश, दिपार बील पूर्वी कोलकाता की आदमूमी पश्चमंगाल, सुन्दरवन पश्चमंगाल, हरी एक हरी केक आदमूमी पंजाब, कंजली आदमूमी पंजाब, रोपन पंजाब, होकिर आदमूमी जंबू गस्मीर, सुरेंसर मनसार जीर जंबू गस्मीर, तेसो मोरीरी जंबू गस्मीर, अल सरूबर पक्षिय अभ्यारन गुजराद, कुलेरु जील आंध पिदेश, लोक्टक जील मडीपुर, पॉइंट केली मेर, बंडी जीब और पक्षिय अभ्यारन तमिलाडू, रोध्यसागर जील तिपुरा, साबर जील राजिस्थान, केवला देवराष्टी पार्ड ए था नम भूमी से, किस नम भूमी से, बैटलेंड दिवस मनाये जाता है, दो फरवरी को आप जानते हैं कि आत्भूमी दिवस यानि की बैटलेंड दिवस मनाते हैं, भारत की सब्से बड़ी अंतर देसीय लवड भूमी, लवणिय भूमी, गुजरात में देखने को याद रखना। जिसमें प्रवाल भीतिया हैं, अन्दमान और निकुवार दूई, कच्छी की खाड़ी और मननारी की खाड़ी में सबसे पहले, यह हैं वाल्टर जी रोसेन ने, सबसे पहले वाल्टर जी रोसेन ने किया था इस कौपियों जै बिवित्ता जिन मात्य मों द्वार मानव अस्तित्क का आधार बनी हैं, मिर्दा निर्माण, मिर्दा परदन की रोक्ताम, अपसिष्ट का पुनर चक्रें और सच्छ पराग़, यह मानव के लिए एक तरह सिष्ट के ही हैं, उनकी अस्तित्त के लिए आने की जीवन के अनल्सापारा 2101 से 2020 के लिए दसक निर्दिष्ट किया गया है, इस जै बिवीत्ता दसक है, 2011 से लिका 2020, पारिस्तित्य तंद की जै बिवित्ता की वड़क्त्री के लिए उत्तरदाई नहीं, पोशन इस्तरों की कम संख्या, पारिस्तिक की तंद होता है, एको सिस्टम होता ह ये गति की ये निया अतंद हिमालय परवत पिदेश जादी विवित्ता की दृष्टी से अतंद समय थे इस समरद्धी के लिए यो कारक सबसे उपयुक्त है वह है जीव भॉगुलिक चेत्रों का संगम है बारती संसत्वारा जविवित्ता अधिनियम पारित किया था दिसंब और दो हजार दो में अच्छिव भॉखति राष्टी जयवित्ता परादीकन संञ नैस सायक है यह जेप चोरी को रूपता है और देशिय और परंपरागत अनुवानसिक शनसादनों का शन्रक्षन भी करता है ए नवीय की शन्रक्ता के फिरना अनुवानसिक जविक शनसाद से सम्मंदीत बहुत धिक संपदा अधिकार कि तु आविदन नहीं किया जा सकता है तो याद रखें हैं NBA के बारे में सिवक फॉन की बिस्वयापी मार्केट की बड़ी संभावना है इस पेड़ के बेर में बिटामेन और पोसकतत पिचर मात्रा में होते हैं चंगीज खाने इसका प्रियूग अपनी सेना की उर्जा स्वयत्ता को उन्नत करने के लिए किया था रूसी कॉस्मो नाटो ने इसके तेल को कास्मिक विकरन से बचाव के लिए किया भारत में यह पोधा पाया जाता है लद्दाग में कहां लद्दाग में पाया जाता है ठीक मेर्दा सरक्षन के लिए नियंतर्ण में सहाइक है, मरूस्तली करन के वो रोकता भी है इसमें कोसिये मान होता है या तुंगता वाली ठंडे शित्रों में जीवत रहने के लिए और भली भाथी अनुपूलित होता है ठीक है एक तरह से इसकी विसेचता है भारत में ले बेरी क नाम से जानते हैं ले बेरी भारत में पिछले दस वरसों में गिद्दों की संख्या में एकाई गिरावट देखी गई हैं इसके लिए उत्तरदाई कारक एक साधर्ण सी दर्ध निवारक दवा है जिसका उपयों किसानों द्वारा पसूंगों के दर्ध निवारक के लिए देखने को मिलता है तो बहुत बड़ी बात है तो एक कौन सी दवा की कारण नश्ट हुए है तो आप देखते हैं यह है डेकलो फिनेक सोडियम ठीक है इसको याद रखी डेकलो फिनेक सोडियम भारत में गिद्दों की कमी का तेदिक प्रमुक कारण है जानबरों को दर्ध नवारख जो भी दवा होती है डेना क्योंकि आप देखते हैं जानबर मरते यह उसके बाद गिद्द सेखाते है समझ रहा हैं आप लोग तो वो दबा कि इसके गिदों के अंदर चली जाएंगे और गिदों को भी नुकसार पहुंचाए और इस तरह से गीद मारे जाएंगे और इस समय से गिरावट होगी पुछ बस पहले एक कि गिद पुछ बर्स पहले तक गिद भारतिये देहातों में आम तोर कुछ से दिखाई देती हैं कि तो आज कल कभी कभार ही नजर आते हैं इस इस्टी के लिए उत्तरदाई है गौप असु मालिकों दवारा रोगड़ पसुओं के उफचा रहे हैं तो पेवक्त एक और आज आज एक फल खाने वाले पक्छी बिलौप तो गया है या फक्ची था दोडो क्या था दोडो दोडो माॉरीसस में तमला कोक जिसे दोडो बैक्छ की नाम से भी जानते हैं आप वो प्रिजिनन थो पिजिननमे आस्फल रहा कि जिसकी बज़े सी है लगबख बिलौथ हो रहा इसका मुक्ष कारण क्या है दोडो पक्षी की बिलप्ती आप सोची हमें पक्षियों से बहुत कुछ मिलता है ऐसा नहीं कि पक्षी नश्ट हो जाएंगी तो हमारा भी जीवन वना रहेगा आप देखते हैं कीट पतंगों से भी बहुत कुछ हमें फायदा भी होता है ठीक है वन जीवन की संद्रम्र में बलगुल, फलाइंग फॉक्स है, चमगादर, गरेट इंडियन प्रोड वेट के नाम से भी जाना जाता है, इंडियन फलाइंग फॉक्स हो, डू कॉंग नामक समुधरी जीव जो बिलोपन की कगार पर है, वह एक, इस्तंधारी मेर्ल, भारत में पाई जाने वाले इस तंधारी डियो गॉंग के संद्रब में सही है यह है एक साकारी समुद्री जानबर है बिल्कुर सही है इसे बन ने जीव सरक्षन अधिनीय मुनी सो भात्तर किया नुसूची एक के अधिन बेधित सरक्षन भी दिया गया है तो दोनों सही आपके ठीक है याद रखी है यह है एक समुद्री यह एक समुद्री इस्तंधारी है और घास खाने की इनकी आदत के कारण इन्हें समुद्री गाये सीकाओ भी कहते है यह है आपके डिव गॉंग ठीक है जिन तीन मानकों की आदर पर भिश्चमी घाट श्री लंका एवां इंडो बर्मा चित को जय बिवित्ता के पिखार इस्तलों यानि कि हॉट इस्पोर्ट के रूम में मानता प्राप्त हुए भी है जाती बहुल बहुतायात यानि की स्पीजिस रिचनेस इस्थानिकता और आसंका बोड वर्लाइफ इंटरनेशनल नामक संगतन के संद्रम में व्यथान सही ह यह संरक्षट संक्टनों की ब्रस्ट व्यापी भागेदारी है और यह मत्मूर्ट पक्षी बंग जय बिवित्ता चेत इंपोर्टेंट वर्ड और बायो डायवर्सिटी एरियाज की रूम में ग्यात निर्दिर्श इस्तलों की पहचान भी करता है यह भी आपका सही है जय बिवित्ता होटे स्पोर्ट की संक्रवान लिए थी बैटिस पर्यावर्ण विद्धे नॉर्मन मायर्स द्वारम जयब सुरक्षा का जयब सुरक्षा पर काटा जिना उपसंदी प्रोटोकॉल के पक्षकारों की पितम बैठक 23 से 27 परवरी 2004 की विपमत हुई थी कहा हु थी बारत में जयब सुरक्षा पर संदी प्रोटोकॉल जयबिवित्ता पर समझोती परहस्ता क्याक कर थी भारत ने 13 जन्वरी 2001 को जयब सुरक्षा प्संदी प्रोटोकॉल सम्मध्य अनुबानसिक शुरूपांतरित जीवों से जैब सुरक्षा उपसंदी जैबिवित्ताव समझोते का सदस नहीं है, सरिक्तराज अमिर्का नहीं है, जैब सुरक्षा बायो सेप्टी का कार्टो जना प्रोटोकॉल का यानवित करता है, पर्यावन एवं बनमंत्रा ले, बलुई और लवनिय चेत के चेत एक भारतिय पसु जाती है प्राक्तिक आवा से, उच्छित में उस पसु के कोई परवक्षी नहीं है, कि तु आवास द्वन सोने की कारण उखा उसका अस्तित खत्रे में, यह पसु कौन से, भारतिय वन गधा, भारतिय वन गधा, जैबिवित्तावा सम्मिलन के दलों का, दसवा सम्मिलन यहरवा सम्मिलन, यह 2012 में कहां किया गया था है, हैदराबाद भारत में, याद रखी किसी संगठन का अगर भारत में इस तरह का आईजीत किया जाता है सम्मिलन, तो उसे आप लोग हमेसे आद रखा करिया, क्योंकि कुश्चन्स उससे हमेसा पूंच लिया जाते है, UN Read Plus program की समचित अभी कलपना और प्रभावी कैयानमन महत्पूर्ण रूप से यह उदान दे सकता है जविवित्ता की सरक्षन करने में पन्न पारिस्तिकी की समुदान सीलता में और गरीवी हम करने में आँगे आपका दो मात्फोर नदिया जिसमें एक का सरोथ जारखन में है और जो उडिसा से दूसरी नाम से जानी जाती है और दूसरी है जिसका सरोथ उडिसा में हो समुद में प्रभाव करने से पूर्व एक ऐसी ऐसे इस्थान पर संगम करती है जे दोनों जो बंगाल की खाड़ी में से कुछ भी दूर है या बन ने जीवन और जया विवित्ता का प्रमुक इस्थल भी ये सुरक्षित भी है और कौन सा है ये भीतर कनीका और इस्थल कौन स जाक की संकटपन इस्थीएज के अंतराष्टि सुरक्षित का अगान और ... आपसे पूँचे तो नहीं राच्यों पर बैद रुख से आवद करें जो इसमें साबिल हुए है लेकिन यह कन्वेर्शन राष्टी विधियों का इस्थान नहीं लेता है ठीक है तो यह यह याद रखता है आई-ए-उ-चन एक अंतराष्टी संगनहान है जो प्रक्ती संद्रक्षन इबंग प्रक्तिक संसाधरों के सतत्थ्वेवक के चित में कारगत है यह अंहीं है स्युफ Candrise का नहीं है ऊन करने का नहीं है यह लगसी है पारितन्त एवं जय विविता का अर्थसास्त नमक पहल के संद्रब में रही है दा एकोमिनिक और ecosystem and biodiversity यह एक द्या पी पहले जो विविता के आतिक लावहों को किती ध्याना कर्सशित करने का परकेंदित है और यह ऐसा उपण पस्तूद करता है पारितन्तों और जब सोबकारि भीत्यितन की स्थाक्स निद्रहाशन में नेर्ड में だे करता हो can साहेता भी कर सकता है तीब सेटराष्ट परयावन कारिकरम की अंतरगर्द कार करने वाली संस्ता है इसका कारियाल है आपको जनेवा सुजय लेने में देखने को जाए है सही है सिंग पुंची वानर मैं कॉप अपनी प्राक्तिक आवास में पाय जाता है यह तमिलाडू केरल करनाटक में आपको देखने को मिलेगा भारत में प्राक्तिक रूप से में पाय जाते हैं काली गर्दनवाला सारस किष्ने ग्री भाव सारस उडन कलेरी कंदलीन और हिम तिंदुगा चीता को भारत से बिलोगत गोसित किया गया था व्हां उन्नीस सो भावन में समुद्द तल से 3000-4500 मेटर की उचाही पर पाया जाता है क्या पाया जाता है हिम तिंदुगा देखने को आपको मे लेगा देए जम्मू कस्मीर का राज़ीपक्ची क्या है काली गर्दनवाला जो आरस होता है यह आपका जम्मु कस्मीर का राज़पक्खी है, आप लोग नीचे बताना है आप लोग जिस भी राज़ चिसे हैं, ऐसे राज़ का राज़पक्खी कौन सा है, ठीक है अपने अय पने राज़़ों का आप बता सकते हैं भारत में सरवादिक ओडन गिलहरी है एह हिमालय के परवर्थी चित में आपको देखने को मिलेगी सीथ निस्क्रियता की परिखटना का परेक्षन किया जा सकता है चमगादट भालू किंदक रोडेंट में समसीतोषन और सीथ प्रधान देशों में रहने वाले जीवों की उन निस्क्रियत तथा आउक्सन अवस्था को जिसमें वहाँ की अनेक प्रणडी जाड़ी की रितूं में बिताते हैं क्या कहते हैं सीथ निस्क्रियता गिलहरिया, छचुंदर, चूहे, मुसर, आदिस्तंदारी प्रणी काते हैं किंतर गड में चाहिए प्रवर्णताओं प्रवर्णताओं अंडवान और निकवार दूइव समु में पाये जाता है लवन जल्व मगर ठील अंडवान निकवार की समुद्री जीव जन्तों में डूग ग्रॉक्स डॉल्पिन वेल साल्ट पाटर समुद्री कछवा समुद्री साथ आधी सामान रूप से वहतायात में से पाये जाते हैं शुरू और टैपीर टिल्पिर बारत में उत्तरभूर की सखन बनों में रहता है इसलो लॉरिस बैक्षों पर रहने वाला वह स्तंधारी जिसका जियोलोजी का नाम एलूरस फालगेंस है एक होने रेड पांडा बारत में रेड पांडा प्राक्तिक गूप से पाये जाता है उत्तरपूर्वी भारत के ओप्रमाली चेत्रों में या ज्यान की विकास और संगरहण के लिए तथा बेवहारी कनभवों का बेहतर नीतियों इतु पक्च समर्थन करने के लिए छेत इस्तर पर कार करता है वेट लेंड इंटरनेशनल वेट लेंड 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 इंटरने इसका मुख्याल है कहां देखनेको मिले अगा अपको एह मुख्याल है इसका नीदर लेंड में देखनेको मिलेगा कहां नीदर लेंड में ठीक है मैं भारत में राम सर अभी समय का एक पक्चकार है उस उन्थन बहुत से चित्रों और राम सर सथल हय delivery की तर अब है Sarajevo Teh से सरक्षन किया जाए और साथ ही उनके धार्णिये उपवागम की अनुमती भी दी जाए भारत रामसर अभी सभवाए का एक पक्षकार भी आप सभी जानते हैं और उसने बहुत से चेत्रों को रामसर इस्थल गोसित किया है यह भी सही है ताकि इन सभी स्थलों का परिद पारिस्थिति की तंद उफागम से सरक्षन किया जाए और साथ अनुमती दी जाए उनके धार्णिये उपयोकी कि यसी उनके धारिमी है उपयोगी है यदि अंतराठी मात की भूमी किसी आदभूमी को मौन्टी ओ रिकोर्ड मौन्टी रिकोर्ड के अधीन लाए जाए तो इसमें इससे अभी प्याय क्या होता है इसका मतलब क्या होता है मानोहस्तिचेप के प्रणाम स्वरूप आदभूमी में पारिस्तितिक स्वरूप में परिवदन हो गया है और हो रहा है यक्र होना संभावित है इसका मतलब यह होता है पारिस्तितिक की ये निकाय की रूम में आदभूमी बरसाती जमीन उपयोगी है पोशक पोनर प्राप्ति, चक्रण हेतु पोधों द्वारा औसोसर हिक के माध्यम से भारी धातुओं को अवमुक्त करते हैं हेतु तल छट रोक करनादियों का गादी करन कम करने हेतु एक प्रश्थे इसका उप्योगत है जलिए तता सुस्क इस्थलिए प्रश्थीटी की तन के भी चित कहलाते हैं यह कहलाते है आदभूमी चित किया आदभूमी चित आदभूमी के अंतर गachsen देश का कुल बहुगलिचित अन्राज्यों की तुलला में अधिक अंकित है एक गुजरात में आपको देखने को मिलेगा, कहां? गुजरात में, आप जानते हैं अभी आपके जो भी मैन पद हैं, उन पर आपको देखने को मिलेगा, गुजराती ही बैठे हुए है, फिर चाहे आप अपने पिधान मंत्री साहब को ले लीजे, या हम मिनिस्टर साहब को नरिद मौदी और अमिस्साय साहब इस जोड़ी को भारत में तटिय आदभूमी का कुल भोगल इच्छित आंतरिक आदभूमी के कुल भोगल इच्छित से कम क्या है कम है जैब दरमान का वार्षिक उत्पादन नियूनतम होता है गहरे सागर में जैब दरमान के उत्पादन के द्रिष्टी से पिथम इस्थान पर आते हैं उष्ण कटी बंदिये वर्सा बनाते हैं तुमारोज बायोडरवसिटी पुस्तक की लिख का है बंधना सिवा याद रखना तुमारोज बायोडरवसिटी पुस्तक किसने लिखी थी बंधना सिवा है जविवित्ता से संब्ध हैं जविवित्ता से संब्ध रखते हैं याद रखना ये आपके पौइन्ट है हरित ग्रह प्रवाव और जल्भाई परिवतन से संबंदित कुछ है वर्स 1967 में में विस परियावन सम्मिलन आयजित किया गया था एक कोटो में कहा गया था कोटो में हुआ था ठीक है इसे आप लोग कोटो प्रोटोकॉल भी जानते हैं नाम से जल्भाई परिवतन पर सय coconut राष संग का कंवेंचन आचा संबंदित है याका ग्रेन हाउस परियू गेसों के उत्तायन में कमी से संबंदित है एक किस संबंदित है ग्रेन हाउस परियू पर सय की इने देशरों के साथ 2007 सथाफित की गई थी ए भूमंडलिय जलवाई परिवतन संदी G-C-C-A यार लक्षा दीन विकासिल देशों को उनकी विकास नितियां और बच्टों में जलवाई परिवतन के एकरण नितु पिदान करती है ए आपकी तक्नीकी और वित्तिय साहता कथन ए कारण स्वरिमाप करिएगा यहां कथन A और कथन R दिया गया है कारण हो सकता था यहां अपने हैसाब से लेख सकते हैं आप कुछ भी कर सकते हैं A, R तुगल अलग लग है न बारत में जलवाई परिवतन से सामाजिक तना बढ़ रहा है सही है मौसम की चरम दसागी बारमारता एवं तीबता सिखाद सुरक्षा पर गंबीर प्रभाव भी पड़ेगे A भी सही है आपका A और R दोनों सही है R A की सही ब्याक्या भी करता है बायूमंडल की प्राक्तिक संतुलन के लिए कारवंडाई ओक्साइड की उपयोक्त सांधता है 0.0-0.3 पी दीसर जलवाई परिवेतन के प्रमुप कारक है जिवास में की में की इनन का अधिक-अधिक पिजवलन, तेल चालित और सौचालतों की संख्या विस्पोटन और अत्यदिक बनुन मूलन इस अभी है वह देश जिसने ग्रीन हाउस गेस के उस सेजन में कमी करके करने ही तुबर्स 2019 में कारवंड टेक्स लगाने की गोशना की थी यह हैं सिंगापूर पहला देश समझ रहे हैं? सिंगापूर कारवं डायोक्साइड की मनोध भवी उस सेजनों के कारण आसन ने भूमंड लिये तापन की न्यूनी करन के संद्र में कारवं प्रक्षादन हेतु समावित इस्थान हो सकते हैं परी दक्त और गैल लाबकारी कोईला संस्तर नी स्रेश तेल और गैस भंडार एबं भूमिगत लगंदी लबडिये इस सभी हैं आपके जारकन राज ने जलवाई के अंद्र स्थापित किया है सहीवत राष्ट विकास कारकर में एंडीबी के सहयोग से जलवाई परीवर्तन पर जारकन्ड कारियोजना प्रकासित हुई है सन 2013 और 2014 में जारकन्ड जलवाई परीवर्तन कारियोजना रेपूर्ट 2014 के अनुसार सबसी सम्भीदन से जिला है ए शराय के लाए खार सवन जलवाई परीवर्तन के कारण ग्रीन हाउस के से हैं और पिदूसन एक तरह से आपके यह जलवाई परिवयतन का कारण है ठीक है पर आपका जीवास मीधन के जलने से बायू में बायू मंदल में ग्रेन हाउस गेसों में बिढ़ी और ओजोन परत का आउचा फिनमों कारण है जलवाई परिवयतन का एक और याद रखिए अब आपकी दिमाख में आता हुगा कि आखिर ओजोन परत को क्या नुक्सान होगा तो आप जानते हैं ओजोन परत का इतना मत है कि आप समझेए कि डारेक्ट अगर उपर से जो भी करने आनिकारक होती है आपके सरीर पर पड़े या तो आपको कैंसर भी अगुता और बी मिंवारिया हो सकते हैं तो तो हमारी जो खराब के ने ऊती है उन्हें रोगती है एक तरह से आप पर यह कि आपょल आ रहें ॉर ना च्रा न जाए तो क्या होगा पहली जाए तो आप सोचें गंदिगी भी आंपके अंदर चली जाएका दो चंदी जो ओती ह पास जलबाई सम्मेल हुआ था पैरिस में ग्रेन हाउस एफेक्ट वाइपिक करिया है जिसमें बाईग मंडल यह करवंडाई ओकसाइड द्वारा इन फ्राइड विकरन सोसेत कर लिए जाने से बाईग मंडल का अधा मन बढ़ना बढ़ता है एक प्राक्तिक करिया जिसके द् उस ग्रे उग्रे के बातापर्ण के तापको अपेक्ट चगित अधिक बनाने में मदद करती है एह है आपकी ग्रेन हाउस प्रभाव ग्रेन हाउस प्रभाव है ग्रेन हाउस प्रभाव है गैसों के वाईउमनल में जमा होने से पिथभी के बातापर्ण पर का गरम होना यही काम करता है, कि उपर से सूरी की रोसनी आ रही है नीचे, लेकिन बापसी नहीं जो आ रही धरती से, तो आप सोचिए गर्मी ओटोमेटिक बढ़ जाली है, ग्रेन हाउस गेसों की संकल्पना की थी, किसने, जो सैप फोरियन है, क्योटो प्रोटोकॉल संबंदित है, क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतराष्ठी समझोता है, जो समध्द है, UNFCCC, United Nations Phamberg Work Convention on Climate Change, इस का पूरा नाम भी याद रखी, कई बार बैंकिक चेत में आपका पूच लेता है, और वैसे भी आपका महत्मूड रहता है, ठीक है, फिर आपका सही कतन आपको चुनना है, किसी गेस के अडुमों की दर्चता उस गेस की बायुमंडली या जीवनकाल पर निर्वर करता है, गेस का बैस्विक तापन बैवो, गेस का बैस्विक तापन बैवो, ठीक है, बैस्विक तापन बैस्विक तापन बैवो, पाये गया, 72, ठीक है, परयाबन में गिरीन हाउस परवाव में बिर्दी होती है, कारवन डाई ऑक्साइड के कारव, कारवन डाई ऑक्साइड गेस के कारव, विखरण की रेंज की अंत्रक्त्रक्रति उब करती है यह आपकी ग्रीन-णाफ्स बग्रीन-विखशय। पर आ! कर देता है यह आप देखेंगे कारवन डायोकसाइड और मेथेन कारवन डायोकसाइड और मेथेन तो राक्ते रूप से पाई जाने वाली ग्रेन हाउस गेस जो सरवादिक ग्रेन हाउस एफेक्ट करती है तो जलबास बैस्वेकूशन के लिए उत्तरदाई नहीं है और गन समझोता दस बर्स के लिए लागू रहेगा समझोता हमाचल पिदेश की परियुजना के कारवन केड़ सुनिश्चित करने के लिए समझोता कि अनुसार एक टन कारवन डायोकसाइड एक केड़ेट एक आई किसमतुल होगी यह आपका इससे संबन लिते हैं एक गेस जो धरत करने वाला देश है चीन क्या है चाइना वह देश जीसे दुनिया में कारवन नेगेटिव देश के रूम में जाने जाता है यह बूटान तो याद रखिए कारवन नेगेटिव देश के रूम में बूटान बेहतर रिस्तिती में है बूटान को पहा जाता है बेपदार जो स हर्त ग्यस ग्यस नहीं है हर्त ग्य सीओ तू कौन डल ऑंडल में इसकी संथा अंड ग्यस?」 हाउस ग्यसों की तुल्ला में हैं बहुत अधिक क्या है बहुत अधिक है भूमनली है उष्ण निता के पैड़ाम सरूप हिम नदी दरवी भूत होने लगती है और समय से पूर आम में बोर आने लगा और स्वास्त पर कोड़ प्रिभाव भी देखने को मिलता है यानि की दुस्प्रिभाव अधिक है ताम मान में बिद्धि एक तरह से आपका सोचे कि विस्वें जो भी ताप बढ़ी उसका एक तरह से उसका एफेक्ट होता है प्रिभाव वो मंडली है उसमान की आसंका बायू मंडल में जिसकी बड़ोत्री हुई है सांधता की कारण बढ़ती है CO2, carbon dioxide, एक सरवादिक बंग और फारतिती तंत जो बैस्विक तापन द्वारा सबसे पहली परभावित होगा आर्केटिक एवं ग्रेन लेंड हिमचादल अभी हाली में देखा गया है कि अन्टार की टिका पर भी पिदूसर्ण देखने को मिला है तो आप समझें कि जहां बैक्ती नहीं रहता है कोई अगर उससा वहां भी अगर पिदूसर्ण पहुंच चुका है तो आप समझें एक चिंता का कारण बन जाता है समझ रहें वायू में कर्बन डायोकसईड की बर्ति हुए मात्रा से बायू मंदल के तामान देरे धे बढ़ रहा है क्योंकि कर्बन डायोकसईड सौर्विकरन के औरक्त अंसको आउसुसित कर लेती है इसे वापस नहीं जाने देती है इसके कारण आप देखेंगे कि तामा जय से मैथेन यह निकलती हुई दिखाई देगे यानि की सरोथ यानि की यहां से उत्वादित होती है मैथेन उससरे जनकी प्राक्पित सरूर थे हैं आदवूमी समुद्र और हाइडेट्स मानों की किरिया जो जलवाई उसे सरवादिक पिरवावित होती है क्रिशी, खेती जो गाली करने वाले पसुओं से जिस गिरेइनाउस गेस का निस्कर्शन होता है मेथेन, मेथेन C-H4 इसको सूत को भी याद रखना Gat को कहते हैं, Mars Gats भी कहते हैं, Mars Gats यह है कांदूलन है जिसमें पिती भागी पिती वर्स एक निश्चित दिन एक घंटे के लिए विजिली बंद कर देती हैं और जब जलवाई वजिवद्न ओर पितवी के बचता के बारे में जागरूपता लाने वाला अंदो रहने पितिवी का एक बात और याद रही है कई लोग सोचते हैं कि मेरे बचाने से क्या होगा तो इसके लिए एक अच्छी स्टोरी है एक कहानी है कि एक गाउं में कहीं एक तरह का दूद लेने वाला आता था समझ रहे हैं तो दूद बाला भरोसी पर एक तरह से भरोसा करके सबसे गोल देता था कि आप ले आई दूद आप तौल के जो भी आप नाप के ले आई है और आप इस टेंकर में डाल दे जाएगा वो देखता नहीं था आजकल ऐसा होता नहीं है लेकिन फिर भी मान लेज़ेगा कहा नहीं है तो सब लोगों ने सोचा कि मैं पानी ही तौल देता हूं कौन देखेगा कौन देखा मैं एक लोटा पानी डाल दूगा तो एक देखते देखते सभी ने यही सोचा और सब ने पानी डाल दिए समझ र की थी समझ रहे और याद रखे कोई भी योजना हो कोई भी काम हो जब तक कि पूरा संभू साथ ना आये तब तक वो सक्सिज नहीं होता है आजादी आप सोचिए 1857 में भी तो किरांती हुई थी उससे पहले चोटे-चोटे आंदोलन होते रहे जाती या पिर अपने अलग- सबी लोगों ने भाग लिया तब जाके आपने दिखाया है कि आजादी मिली तो हर किसी का युगदान होने चलिए ठीक है जलवाई परीवत्तन और पित्वी को बचाने के आप सत्ता के बारे में जावरूकत लाने ही तो वर्ल्ड वाइड फंड फोर नेचर डबलू डबलू एड द्वारा आईजित के जाने वाला एक बिस्व्यापी आंदोलन है एक पित्वी काल अर्थ हवर ठीक है पचास से अधिक देशों द्वारा समर्फित सहिवत्तराष्ट का मौसम परीवत्तन समझोता प्रभावी हुया था यह आप देखेंगे 21 मार्च 1994 21 मार्च 1994 यह सरकार इवं व्योसाय कुनितत देने वाली व्यक्तियों के लिए ग्रीन हाउस गयस उस्चारजन को समझने और पाइडाम निल्थारीत करने एवं प्रभंधन यह तो एक अंतराख्टी लेखा करन साधन है यह आप देखेंगे ग्रीन हाउस गयस प्रोटोकॉल ग्रीन हाउस जाउस गयस प्रोटोकॉल वर्ल्ल रिस्टैटेटीउस याने की डबलु Áर आई और वरिट बिजोनिस काउंसेल औन सस्टेनेवल ब्लमेंट याने की डबलू बीसी काुल KTD द्वारा किया गया है that nowです nothing of proof of protocol का का 9 wicked एक कुछ लियाए के कि कंःतब को प्रभावी हुआ था in 2005 sa क्रफान का की क्योटो सउहर में you and underscore CS के दवारी कि थीसरे सभीयलन में कोट्रोकॉल को स्विगार किया गया था कि 11 दिसम्बर 1997 की बात है 11 दिसम्बर 1997 ठीक है के उट्व प्रोटो को समझोती के अमसार अधिक गेंड हाउस गेसों का उस्टरजन करने वाले देशों के लिए उस्टरजन में बश 2008 से 2000 बारे तक कटोती करने का प्राउधन किया गया था 5.2 कि 3 सथ यानि 5.2 परसेंट लेकिन आपने देखा इस तरह का कोई जानद प्रभाव देखा नहीं गया देखिए आप खुछ जानते हैं कि लक्ष तो नेधारित कर लिए जाते हैं आप भी तो करते हैं कि एक साल में दो साल में हम एक कर लेंगे वह कर लेंगे होता है तो कि आप अपने लक्ष प्राप्त कर सकते हैं नेधारियू समय में बना मालूँ चलता है कि पंच बरसी साल गोजा जाती है पेपर देते देते हैं तो अगर पंच बरसी साल नहीं गोजानी तो मुझे लगता है कि बहतर रड़नीती होने चाहिए पड़ तो हर कोई रहा है ले जोगरफ़ी आप लोग खतम करें फर मालू चला कि नदियां अहां से देख ली नदियां दूसरी जगह देख रहें प्रतीसरी जगह देख रहें नदी वाले चेप्टर को आप लोग 10 जगह से देख रहें कोई फायदा नहीं रहता मुझे लगता है आप लोग एक पूरा रड़नीती बनाई है उसे कवर कि ये पूरा स्लिरस को क्योंकि नदियों से ही आपका कुश्टन्स नहीं बनना है और ऐसा भी नहीं है कि नदियों से ही कुश्टन्स आएगा ये पूरा भरोसा नहीं है कहीं से भी पूंच सकता है आपसे ये 10-12 वाला समय नहीं है ये आपन मान तापन में अपनी हिस्सेदारी सुईकार की और साथ ही साथ कई देशों की सहायता से वर्ष 2020 तक जलवाई नहीं थी जमा करने की पितिवर्द देता जिताई थी सो अरब डॉलर कितनी सो अरब डॉलर की विसके विसके तापमान पर आकड़े एकट्टे करने के लिए बैस्विक भाई मंडल चौक सी स्टेशन इस्थाफित किया गया यह अल्जीरिया बिराजियर और क्यान्या में ठीक है के लिए हरिद ग्रह गयत उस्टरजन को नेंतित करने की पिणाली है जो सामने आई थी यह आई थी आपकी क्योटो प्रोटोकॉल की तहट क्योटो प्रोटोकॉल की तहट कारबन टाई ऑक्साइड उस्टरजन एवं भूम अडली है तापन के संदर में EUNF CCC कि अंतरगत उ प्रोटोकॉल का नाम जो विकासिन देशों को विक्सित देशों से निधिया प्रोचाहन उपलब्द कराती है ताकि वे अच्छी परोटोकिकिया अपना कर ग्रीन हाउस गेस्ट और सजन कम कर सकें यह आपका स्वक्ष विकास युक्ति कार्मन जमाओ कार्बन केरिट के बा पराप्त कर सकते हैं कार्बन कर देट एक तरह से आप सोचें कि मिसिदर अपर पास कोई भी पैसा है आप मानिए तो आप मानिए किसी को उदारो में किसी को भी दशासें इस पर ऐसे कार्बन केड़ेट भी यह होता है कि आपके पास अगर कार्बन जाला उत्साज़ित हो गई तो आप कहीं ऐसे देशों को बैंस्ट भी सकते हैं जहां बिल्कुल कम हो कार्बन का उत्साज़न ना हो रहा है वह आप उन्हें पैसा देदीजिए वो फुद खरीद ल गड़ेता है कई आप लोग मोभी धेकते हैं उनमें भी देखा ही तेता है आपको कई 커son करेबत जो भी पदार्थ होते हैं वर्होंने बारत में टब्प्त कर दिया जाता है तो उसमें आपने देखा होगा कि कैसे घास किया जांते जुछिए है नुक्सम ठांचा जाता है त CND के अंत्रगत कर्यानवित होने वाली परियोजनाय NX1 के देशों, द्वाया कर्यानवित की जा रही है परंतु इन परियोजनाओं को गेर NX एक विकासी देशों में किया जाता है एक करियानवित किया जाता है UNFCC की प्रोटोकॉल Q2 प्रोटोकॉल की धारा बारह के नतरगर बवेड़े थे यह स्वाक्ष विकास उप्ती क्या है स्वाक्ष विकास उप्ती CMD एक टन का अरवन डायोकसाइड की मात्रा को घटाने से पराप्त होती है एक CER, एक CER यूनिट जबेवित्ता अभी समयत पूरक टोटोकॉल जो जबेवित्ता जब कुर्ददघी की द्वारा उत्पन, जविस संसोधी जीवॉँ द्वारा उत्पन संभावित खत्रों मेंसे जबेवित्ता की रख्चा करने ईतू किती बत्रे यह है कालटे जीना टोटोकॉल ठीक है कार्टेजीना प्रोटोकोल अनुवांसिक संसाधनों को प्राप्त करने एबं उसमें 19 से मिली लावों की समचीत वानिस्वक्ष बटवारे से संबंदी थे नगुवा प्रोटोकोल सही समली थे जल्वाई संबलक्त प्रोटोकोल में हुए था कि पिथमेंध्म शिक्र संबलक्ति अचेव संबलक्त कीस प्रेञ्ष ईस ताएं के आपको जोड़ी बनाने के लिए えया जाने ता है सही संबलत करने के लिए इस तरह के पिश्च्टन्स आपके अपके अप्रोलास सब्सक्राइब करने मतलब पूंचे जाते हैं कि आप 55 के पास आप स्कूर कर पाते हैं और 48-50 आपकी कुश्चन सही हैं तो आप लोगों का सेलेक्शन आराम से हो जाता है कि निटुंफार के पर्यावन में करवं उस सजनों को कम करने के लिए लाव त्रुटिट करे अंतराश्ति बाजार में करवन कर और विकरे किया जाता है उनके वर्तमान बाजार मुन लिकिए अनुसार कर निटस का तुर्वाे लूंगोड़न करता preparedness इस बेंग ठीक है वर्ल्ड बेंग बायो कार्वन फंड इनिसियेटिव और सस्टेनेबल फोरेश्ट लैंड इसकेप एक बहु कुस बहु पक्षिय कुस है या कुस इस्तलिय छित से कमी करने को बढ़ावा दीता है ग्रेन हाउस गेस उससर्जनों से या सरकारों व्यवसायों नागरिक समाज और देशी जनों की एक बैस भी भागिदारी है या देशों की उनके बनोमूलन और बन निमनी करने उससरजन कम करने पिलस यह आप देखेंगे एक रिडियूजिंग एमीशन्स ओम डिफोरेश्टिशन एंड फोरेश्ट डिग्रेडेशन तलस आर इडी प्लस त्रेयासों में बिटती है तक एवं तक्नीकी साहथा पिदान करने कर मदद करती है वन कारवन वहागिदारी सुधा फोरेश्ट कार्वन पर्टनर्सिप फै दोजार आठ में बिख्यानिक देश्टी को रहा है कि विस्त आमान पूरू उद्धोगी की स्तर पर दो डिगरी से अधिक नहीं बढ़ना चाहिए यह विस्त आमान पूरू उद्धोगी इस तर से तीन डिगरी सेल्सियस के पर ही बढ़ जाता है तो विस्त में उसका सम्भ प्रवापी तर से क्या होगा यानि कि क्या प्रवाप पड़ेगा इसमें देखने को मिलेगा कि इस थालिये मंडल एक नेट कारवन स्रोत की ओर प्रवत्थ होगा और विस्त प्रवाल मर्तव घटित होंगी नुकसान होगा IPCC IPCC द्वारा Assigning Key A World Nairabilities and the Risk Home Climate Change नामक रेपोर्ट के अमस्वार यादी विस्त तामान पूरु उद्धोगिक स्तर से दो निगरी सेल्सियस सेंडिगेट बढ़ जाता है तो फिदिवी के पारिस्तितिकी तंत्क क्या रूपान्तित हो जाएगा एक वट्टे छे भाग रूपान्तित हो जाएगा समझ गए यादी विस्त तामान पूरु उद्धोगिक स्तर से तीन डिगरी सेल्सियस से अधिक बढ़ जाता है तो इस्तलिये वाई जी मंदल एक नैट कार्वन शिरोत की वोड़ परवित होगा साथी में बिलोप्त होने की कागार पर पहुंच जाएगे तीस पितीसर तक व्याद प्रजादियां अगर आप सोचे तीन डिगरी से अधिक बढ़ जाता है पूर उद्धो के गिस्तार के तो आप देखेंगे तीस पितीसर तक प्रजादियां खतम होने की कागार पर होंग में विद्धी देखी गई है 0.8 degree centigrade की ठीक है celsius किसी महासागर का पादप पलवाक किसी कारण से पूर्ता नश्ट हो जाए तो इसका प्रभाव होगा कारवन सिंख की रूम में महासागर पर पितिकूल प्रभाव पड़ेगा और महासागर की खाथीस ञगणा पर भी पितिकूल प्रभाव पड़े गाए से जल्बाई परिवर्तन की खावोली सिध्धान्तों से सम्द्ध हैं, पितवी की कःउट पित्वी की सूर से आम अपसोर और उपसोर की इस्तिति जलवाई परिवतन से संबंदित सिध्धान दिये जो पित्वी की लंबी आउदी के कप्छिय इस्तिति इसे संबंदित है यह मिलोटिन मैलान कुछ कोविच नहीं ठीक है पित्वी पर धोरी अवस्ता बदलना जलवाई परिवतन के लिए एक कारक है मिलोटिन मैलान कोविच का जलवाई परिवतन का किरायोजनिक संकेत प्राप्त किया जाता है आई से आई स्पोर से किसी glacier या बरप की चादर को छेद कर प्राप किया गया एक बिलनाकार नमुना है हिम्तत भारत की जलवाई परेड़ बतन पर प्रिथम राष्टी के रिया योजना पर कासित हुई थी 2008 में सन 2008 में भारत सरकार की जलवाई कार्य योजना climate action plan की आठमेशन में समलित नहीं है आडविक और्जा गिलोब ताप ये ताप विध्धी का सबसे मात्मूर पईड़ा में है कि इससे धुर्विये बरप की टूपियों के पिगलने के बाद विध्धी होगी समुद्ध की सतय में गिलोब ये ताप विध्धी से विश्टे के समस्त भी डूप जाएंगे मूंगे की यह संभावना है कि 1944 के इस भी तक फीजी डूप जाएगा सयुक्तितल के बढ़ने से इसी वरस तक एक गंभी संकट भी चाह जाएगा नीदेलेंड पर फीजी देश तो पूरा दूप ही जाएगा लेकिन नीदेलेंड पर भी आप संकर्ट मढ़ राएगा आई पीसी के अनुसार वर्स बर्स 1900 से 2100 के भी समद्य सतय में बिध्धी का अर्मान है यह 0.33 से 0.45 मीटर बिध्धी गार तामान बढ़ने से ग्या होता है कि जो बर्थ जमी हुई है समुद्रों में आप देखेंगी तो उसका जल का बढ़ेगा तो कई देस भी इतने भूने की स्तिती में रहेगी मैंचेस्टर विस्विध्याली के विज्ञान कोलने हाली में बहु अभियंतर द्वारा पैसेफिक महासागर के उपन चमकीले ब्यादल उत्पन कर गिलोबल बॉसिंग बॉर्मिंग के बढ़ने पर रोक लगाने का जुकाव दिया है इसकी पूर्ती के लिए बातवर्ण में छिड़का जाता है समुद्री जल क्या समुद्री जल बैस्विक जलवाई परिवतन के संद्रव में जो पदितिया मेर्टा में कारवन प्रच्छादन संग्रहन संग्रक में साहयक है समोचवान अनुपम सस्यन सून जुताई एक अंतराष्टी संदी है जिसका अगटन हुआ था रियो डी जिल्रो ने 1992 में सहुद्राष्ण के परियाबण उविकास अंभिलर में यू एंड कॉन्फरेंस ऑन इन्वार्मेंट एंड डबलमेंट में अभिष्ट राष्टी है निर्धारित अंसदान पद को कभी कभी समाचारों में जिस संद्रम में देखा जाता हुआ क्या है जल्वाई परिवतन का सामना करने के लिए पिस्त के देशों द्वारा बनाई गई कारिय उजिना है ठीक है भारत की कारिय ये उजिना के तहट ब इसी सी की लक्षियों में सामय ने पर क कान अहीत करन किया गया है Kerry Đोगवाई कोस का एक में जτιल्वाई कोस का डर्वन में आईजी जलवाई परिवर्तन सभा में इसकी स्थापना होई थी, हरे जलवाई लो को स्कीके, ठेके, चांकुल और नियुनिकरण पादितियों में फ्रावधन कीके आशे से बनिये हरे जल रुझा क्लाइबेट, वस्का पहला देस जिसने भूस मनलिये तापन के पिटी करन के लिए carbon tax लगाने के वाग पिस्ताव रखा, यह है New Zealand, क्या है New Zealand, बड़े प्रमाने पर चावल की खेती के कारण कुछ चित संभवता बैस्विक्तापन में युगदान दे रहे हैं, इसके लिए कारण जिनकी उत्तरदाई ठहरा गया, चावल की खेती से संभवाई भी परिस्त है, ऐसी आप इसे संग के स्दस्तों के संबंद में सही है, यह बिविस्त की 48-500 उजा को भूयोग करते हैं, बिविस्त की 48-500 हरिद ग्रेय क्यासों के निस्सारन के लिए उत्तर दाई हैं, एक क्योटो पोटॉक्यॉक्त को समर्थन भी देना चाहिए, यह तीनों कत्यन आप आवस्तित रहती है, एक एक और काम कर सकते हैं, समता मंदल में देखने को मिलेगी, एक कुश्चेंस आपका आता है, तो इंग्लिस में पूच लेता है, एक एक वाला जो भी अंग्रेजी में कुश्चेंस दिया जाता है, उसे भी देख लिया करेगा, क्योंकि देखा गया है कि कई बार कुश्चेंस आप इंग्लिस, मतलब इंग्लिस जो भी कुश्चेंस दिया रहता है, उसे देख कर आप लोग समझ जाते हैं, ठीक है? क्योंकि आप जानते हैं कि हिंदी में कई मेनेक होते हैं, समय रहे हैं? इस्टेटू फियर, यानि कि सप्ता मंदल की निचले सेव में, पितिवी से लगवख 10 से 50 किलो मेटर की उचाई पर वस्तेत रहती है, ओजोन परत, ओजोन परत पितिवी से करीब उचाई पर है, 20 किलो मेटर, किलोरो-फिलोरो कार्वन के लिए सत्त नहीं है, या ग्रीन हाउस की परवाव में योगदान नहीं देती है, आप जानते हैं, किलोरीन-फिलोरीन कार्वन के मानव निर्मित योगिक हैं, CFC, ओजोन शितिक के लिए उत्तर दाई है, CFC, यानि कि किलोरो-फिलोरो कार्वन, बाई मुंडल में उपस्तित ओजोन द्वारे जो विक्रण आउसोसित किया जाता हुआ है पराभेगनी क्या है पराभेगनी ऑक्सीजन के तीन पर्माड़ों से मिलकर बनने बाली एक गैस है ओजोन ओजोन ऑक्सीजन के तीन अड़ों देख रहे हैं तीन ओपरी वारे मुंडल में ओजोन परत के रूप से परत के रूप में पितवी पर जीवन को पचाती है अल्टा वायलेट केड़ों से समझ रहे हैं आप लोग एक तरह से कहिए कि जो हानी कादत वहां से केड़ने निकलते सूर से उन्हें रोक लेती है समझ रहे हैं ओजोन परत मानाओ के लिए उपयोगी है क्योंकि वह सूर की अल्टा वायलेट केड़ों की पितवी पर नहीं आने देती है और मानाओ की या किसी भी जीव जन्तुओं की इस तरह से सुरक्चा करती है वायू मन्डल वपस्तित उजोन परत अवसोसित करती है अल्टा वायलेट केड़ों को सूर से आने वाली हानिकारिक परावेवनी विक्रण कार्ण हो सकता है तुची है कैंसर का यानि कि तुचा का कैंसर होता है से अधिक समय तर सूर के परावजनी वित्रन के सरीप पढ़ने पढ़ने पर हो सकता है DNA में अनुवासिक उत परिवतन इसलिए कहा जाता है कई लोग बोलते हैं कि वो अधिक सूर के सामने खड़े हो जाएं देखें कुछ मिनिट के लिए आप लोग हो सकते हैं ऐसा नहीं कि आप 24 गंटा उसी के सामने लगे बार गंटे जिस दिन धूपनी के लिए उच्छा से साथ गंटे आप दूम में खड़े रहें तो यह नुक्सान दायक भी होती है एक स किलोरीन ऑक्सीजनर से बना मानाव निर्वित गैसी यह बाद डेविये पदार थे जो की रेफ्रेज इरेटर तथा बातारून कूलित यंतों में सीतलग सीतकारक की रूम में प्रेव होता है तो आप सभी जानते हैं कि CFC किलोरो कारवन बाइवमेंटल की दुर्विये पहुंचाने वाला फिदू सके किलोरो फिलोरो कारवन सी अपस्पेर में मौझूद ओजौन परत का शरण होता है किलोरो कारवन से ओजौन परत की चिंटा के लिए उत्तरदाई नहीं है बिलाय की रूम में प्युक्त मैथिल किलोरो फॉम इससे कोई परवाद याना नहीं देखने को मिलता है उत्तरदाई नहीं है ठीक है ओजौन परत की चिंटा के लिए उत्तरदाई कैसे हैं यह समय आप सी देखेंगे हैलो जन भी देखेंगे नाइट्रिट ऑक्साइड भी देखेंगी ट्राई किलोरो एथिलीन और हैलोजन बारे ग्यारे और तेरह एक यह जिसके द्वारा ऑजन पी दूसर नहीं होता है कारवन ओचाइड सी ठीक है ऑजोन चितिका निर्मार सरवाधिक है अंटार की ठीका की ऊपर मॉन्टियल परोटोकॉल जिसके रक्षा से संबन्दे थे ओजो आपका मॉन्टियल परोटोकॉल हुए था यह आपका ओजोन पर से संबंदी थे ओजॉन परत की सरक्षा करने के लिए हुआ था एक जमरी 1989 से प्रभावी हुआ है मॉन्टियल प्रोटोकॉल याद रखना इस डेट को भी मॉन्टियल प्रोटोकॉल संबंदी थे ओजॉन परत की 6 को रोगने से Montiel protocol समद्धी थे किलोरो फ्लोरो कारवन से यानि कि आप जानते हैं कि ओजौन परत को सबसे ज्यादा च्छे कौन पहुंच आता है नुक्सान किलोरो फ्लो कारवन तो Montiel protocol हुआ था इसलिए कि कलोरो फ्लोरो कारवन को कम यूज किया जाए समद्धे समता मंदल में ओजौन के स्तर को प्राक्तिक रूप से बीनेमित किया जाता है nitrogen dioxide द्वारा ओजौन परत की मोटाई मौसम के हिसाब से बदलती रहती है बसंतरीतु में इसकी मोटाई सबसे जानदा देखने को मिलीगी लेकिन बसंतरीतु में सबसे कम और इसकी मोटाई देखने को मिलीगी तो याद रखे बसंतरीतु में सबसे जानदा इसकी मोटाई देखने को मिलीगी और बसारीतु में सबसे कम ठीक है ozone परत को मापा जाता है DOC से निकाई से इसे DU से याद रखना ऐसे भी कई बार पूंच लिया है जीरो डिगरी सेल्सियस और एक एटीयम दाप पर सुद्ध ओजोन की 0.0 mm की मौटाई के बराबर होती है एक डॉप्सन यूनिट एक डॉप्सन यूनिट के लोरो कलोरो कार्वन को ओजोन हराज सक पदार्थों की रूम में चर्चित उनका प्रियोग है सुगट्ट फ्रॉम के रूम निर्मार में एरोसॉल केन के दापकारी एटेंट के रूम में और कुछ बिसिष्ट एलेक्टोनिक अव्यप की सफाई करने में भी एक अत्यदिक इस ताही होगी जो बाईवंडल में 80 से 100 बरसों तक बना रह सकता है किलोरो फ और अन ओजोन रिखती करन रसायन जैसे कारवन टेट्रा क्लोराइड की उत्पादन पर रोक लगाई गई यह मॉन्टियल पर रोटोकॉल की अनसार रोक लगाई गई थी याद रखिए अन्टार्किटिक छेत में ओजोन चित्यका बनना चिंता कभी साहे इस चेत में बनने कब कबिनास करने वाले किलोरीन कड़ों में परिवर्थित हो जाते हैं यह आपको मिलने के धुर्वी है साप समताब मंडली है बादल ठीक है फ्रेज आज कल आप देखते हैं हर घर में फ्रेज देखने पर फ्रेजव में जो गेस भरी जाती हुए है मी फॉन इसी तक के रूप में बड़े सायंतों में प्यूपत होती है अमोनिया यानि कि बड़े जो सी तक होते हैं पिसी तक होते हैं वह आपको अमोनिया गेस का उप्यूप किया जाता है सरफ पितम 1985 में टोटल ओजोन मेपिंग एस्पेक्टोमीटर की मदस्ते अंटार की ठीका के उपर ओजोन शिद्ध का पता लगाया था बैटिस दलने कासने बैटिस दलने तिंपत पठार के उपर वर्स 2005 में ओजोन आभा मंदल ओजोन हेलो का पता लगाया था जी डबलू कें मूर नहीं मनुस्ताओं में खासी सीने में दर्द उत्पन करने वाले के साथ-साथ-फैंपड़ों का वी चतवी पहुंचाती है ओधरी यानिकी ओजोन का उच्छ सांद्रड कथन एक ओजोन जैब एक जीवन के लिए परम आवस्सक है सही है कारण आरकी बात करने तो ओजो तेहरानवे से निन्यावे विदिशत मात्रा आउसोसित कर लिए जाती जो विद्वी पर जीवन के लिए आनेका रहे और ओजोन पालत के द्वारे में ओजोन का उच्छे करने वाले पदार्तों के फेवपर नियंतिन करने और उने चरणबत दिरूप से पिर्यों बाहे करन उसमें अंसर लगा देते हैं उसके पास आपका ऑप्सन नहीं रहता है कि आप उसे सदार पाएं आप कितनी भी कॉसिस कर लिए कभी नहीं सदार पाएं लिए तो याद रखा करिएगा ठीक है अब बात कर लेते हैं वन और वन ने जीवां से सम्दीत कुछ मात्पून तत य याद रखें चमौली के रेडी गाओं में बन कटाई की विरूद में अंदोलन चलाए गा था इसके नितित करता रही थी गोरा देवी याद रखें जो चिपकू अंदोलन आप कहते है न यही है इसमें आप देखते हैं कि उत्तरागंड का ये एक सहर है इसमें आपने सारभाट गोरादेवी इनो ने इसका नितित किया आंगे चलकर आप देखेंगे कि सुंदरलाल बहुगोडा ने भी इससे आंगे नितित किया इसका ठीक है 1972 की बात ही ठीक है याद रखें जिस पारिस्तिति की तंद में पौधा का जैविक पदार्थ अधिक्तम है वह है उष्न कटी बंदिये बरसा बन अधिक्तम पादब विवित्ता पाई जाती है या आपकी उष्न कटी बंदिये सदा बाहर बनोंगे यदि हम घढ़याल को उनकी प्राक्तिक अपास में देख 177 की एक के अंतर के सरक्षित गुशित किया गया तो इसका नेहितार्थ है इससे सरक्षन का वाय ही इसतर प्राप्त जैसा की बाग को इसतर है बाग जैसा ठीक वनजीब सरक्षा अधिनियम 장U Nord Pacific 2022 2020 किसी ब्रती की सवाथ ुद्री द्वारा किये के कतीप अमंदों के अधिन होने की सवाए जिस प्राणी का सिकार किया जाता है हुए घड़याल भारती जंगली गधा और जंग्ली भेंसा है इनका सिकार नहीं किया जासकता है तो याद रखिए सिकार नहीं किया जा सकता है घड़याल भारतिय जंगली गधा और जंगली भैस एक तरह से बिलोपत सूचियों में आते हैं इसलिए मतलब कम ही है इसलिए इनका रोक लगी कुई है जलवाईयू के फिर्मुग घटक जो जार्खंड राज के बंचेत की जलवाईयू को प्रभावित कर रहे हैं यह जंगल की आग जार्खंड राज में जंगलों को सुरक्षित बन की रूम में बरगी की करने का उद्देश है बिनानुमती सभी कतिवनियों परकिती बन भारत क वाई राज जहां सरपिता मुकमंत्री जनवन यह उजना का कारम किया गया यह आप देखेंगे जार्खंड को आप जानते हैं बिहार से अलग करके जार्खंड बनाए गया था ठीक है सदावाहर बन पाये जाते हैं यह पर्शिमी घात में आपको देखने को मुलेगा उत्त विश्वतिये बनों की अदूतिये बिसेश्ताएं हैं उचे घने बैक्चों की विद्धमानता जिनके कीरिट नियंतर बितान बनाते हों और बहुसी जातियों का सहस्तित हो अधी पात्मों की असंख किसमों की विद्धमानता हो इसमें ठीक है विश्वतिये बन ऐसे उच् वैंpción में मिलेगे आपको μस्त कि अस्ति को बिशवति की अस्ति-पितीसद जबीकता भारते नहीं जायता और पारहे जाता है लेकिन ऐहה लिए लोक्त देखने को नहीं में राष्टी बन नीती में भारत की कुल भोगली चित की जितने पितिशत फर्बन रखने का लग्स रखा गया है वो ये एक तिहाई एक तिहाई ठीकर राष्टी बन नीती 1992 के अंसा जो बर्ग बन का संभग नहीं है राष्टी ये उद्यान नहीं है बनों को वरगी कित किया गय में एराष्टी बन नीती 1992 के अंसा बाटा गया है तो देहरादून इस्तित भारती बन सर्विक्षन विभाग ओप गरे चित्रण के माध्यम से बन इस्तिती रिपोर्ट जारी करता है पिते एक दो बर्स में अभी 2019 में आई हुई थी आपकी दो से हम लोगों ने कवर भी कि नहीं है नगरी करन नहीं है जो एक बार उपयोग होने के बाद पुना उपयोग में लाए जा सकते हैं नभी करनिया संसाधन कहलाते हैं और अभी आपने देखा होगा 2014 से जब नहीं सरकार आई हुई है तो ये नभी करनिया उर्जा पर कुछ जानदा ही ध्यान दे रही है नभी करनिया उर्जा का इतना सा मतलब है कि आप समझिए कि जब तक पितिभी रहेगे तब तकुसे आपको उर्जा मिलती के रहेगी जैसे संसाथनों कं निम्नी सब्समीब में व्लभाजित किया जा सकता है, संभाफन संभाव में जिनका सर्वेक्षण किया गया है उन्हेकी मात्रा आप का कि दौर्ड का बद्स्था लगाए गया और जिनका वर्दमा समय में प्रियोग किया जा रहा है वह क्या है यह बास्तविक संचाधन है क्या है बास्तविक संसाधन बन ठेला हुए है, ठीक है? मैंगो बनस्पती का विकास अधिकासता होता है तक्टों के सहारे हैं भारत में मैंगो जौरिय बन बनस्पती मुक्रता पाई जाती है यह आपको सुंदर्वन में देखने हो मिलेगी, ठीक है? ये डेल्टा पेद्वेसों तता संबुते के जुआर वाले भावों में होते हैं और इन्हें मेंगो बन अस्पती के नाम से भी आप लोग चानते हैं जुआरी ये बन मेंगो बन स्पती का सरबादिक चित सुन्दरवन डेल्टा में पाय जाता है यहां के बनों में विशेश रूप से उल्लेखनी है सुंदरी व्यक्ष याद रखे एक सारक्षित कर्ष बनस्वती चेत है गुआ जहां आप लोग भूमने के लिए जाते रहते हैं मस्तिरी मस्ति करने के लिए बारत में मैंगो बन सदा परड़ी बन और फर्ण पाती बनों का सयोजन है अंडबान और निकुवार दूइफ समू में बंगाल की खाड़ी की बात कर रहा हूं नागालेंड के परवत क्रम सा बंजर हो मी बंजर होते जा रहे हैं उनका प्रवों क किताब आपकी एक वर्ल्ड मैप से सम्मंदी कबर की गई थी उसमें जाकर देख लिए आप मुझे लगता है कि आप जोग्रफी पढ़ने का वो अच्छा तरीका है मुझे लगता है कि 70-75% आपके कुश्चन सॉल करने की स्थिति में पहुंच जाते हैं उससे देखकर आप तो मुझे लगता है कि वो कुछ जान्दा टाइम तक आपको यार रहता है तो उसे भी आप लोग देखते रहिए वहराज जिसके द्वारा अपना अपना धन योजना प्यारम की गई यह है हिमाचल पिदेश क्या है हिमाचल पिदेश भारत में बन जीप सरक्षन अरदिनि डिनयम का पारित किया गया, 1980 में, भारत में बन जीप सरक्षन अरधिनियम का पारित किया गया, 1980 में लागू गख़ा था, इसकी थिति क्या है 25 सब्चूबर 1980 में ब्हारती बन उसंधान सलस्तान की स्थाफना उतराख़न की देडरादूनंहें में की गई थी, 1906 बहरती ए बनस्कातीक सरविश्चन सलस्तान बहरती बन इजीफ संश्तान, इसा भी आपके परियाबन से संबिन है बिज्ञान और पुरोदुगी की विभाग की अधीन राष्टिय सर्वेक्षन और मांचित्रण के लिए भारत सरकाद वारा का एक प्राचिंतम विभाग है भारतिय सर्वेक्षन विभाग है यहीं यह सभी एक तरह से रिपोर्टे तैयार करता है ठीक है भारत का सबसे बड़ा मचली कौन है भेल साट यह भारत की ही नहीं पूरे विस्क की सबसे बड़ी मचली है यह पचास पुट तक लंबी हो सकती है वेल साट ठीक है यहीं वाल्ड वाइल्ड लाइफ वाइल्ड लाइफ यानि की व्वाइल्ड लाइफ का पितिक जानवर है ज सितो चोणी पत्ती वाले और मिसित बनाव में देखने कुमलेगा जाइंट पंडा का घेवी एलिस घड्याल बहुतायाज में पाई जाता है गंगा में गंगा नदी राष्टी ये नदी आपके गंगा नदी तो है घड्याल एक प्रजाती है मगरमच्छ कुल की भारत में पा चिपकु आंदोलन का नेता माना जाता है सुंदरलाल बहुगोडा को, देश बर में बनों के बिनास के विरोध हुए संगठित पितरोध को चिपकु आंदोलन का नाम दिया गया 1970 की दिसक में, चिपकु आंदोलन की पेडेता थी, चंडी परसाथ भट, भारत में बनने जीब सप्ता है, यह मनाया जाता है आपका 2-8 October की मद्ध के विस्व सहयुक्त राष्ट महसाभा की अर्सटवई बार्षिक सत्त के द्वरान, इती वर्स विस्व वन जीब दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है, तीन मार्ज को, तीन मार्ज को, पागमार्ग तकनीक का प्रिय सब्सक्राइब सेक्षड़े के इवं सोस संस्थाओं बन एवं बन जीप अधिकारियों और बन जीप संरक्षाओं को राजीब गांदी बन जीप संरक्षाओं पुरसकाल दिया जाता है नेशनल वीवरो प्लांट जेनेटिक रिसोर्स इस्तित है यह आपको नई दिल्ली में देखने को मिलीगा कहां नई दिल्ली में पेड़ पौदों और यहां जंतुओं की सरवाधिक विवित्ता विशिष्ता है यह उच्ण कटी बन दी आदबन की भारत में बन प्यारूप ज से 200 सेंटीमीटर के मत वास सीसम चंदन इत्यादी अनव्यवसाई ग्रोप से मत्पूट बैच प्रजादियां पाई जाती है उच्ण कटी बन दिया आदपरण पाती बन में यह चौणी पत्तियों वाले नमी योक्त बन है जो दच्छिन अमेरिका के अमेजन बेसें की बड करती है और आक्सीजन में से बदल देती है अभी आपको समय पहले आप सुनते रहते हैं कि आग लग चुपी थिया तो इससे भी काफी नुपसान होता है वह महादीप जिसमें उच्टकटी बन दिये पढ़ण पाती बनों का विस्तार अधिक है यह एसी आ में देखने कूं समाचारों में कभी-कभी दिखाये देने बाला रेड सेंडर्स क्या है दच्छिर भारत के भाग में पाई जाने वाली एक प्यक्ष की जाती है इसका विज्ञानिक नाम टेरो कार्फर्स सेंटिल लेनस है यह पेड आंध्विदेश की पाल कॉंड़ावाद से चाल लंप प सेंडर्स रक्त चंदन भी कहते हैं इसे ठीक है पर आपका आयोवेद बस सिध्धा दवाईयों को बनाने पूजा समगरी में एक पारंपरी खिलोने को बनाने में उपियों किया जाता है यसी का करते हैं रेड सेंडर्स का प्रेव आप लोग करते हैं राष्टी बन नीती के मुक्त देश क्या है राष्टी बन जो नीती है इसके उद्देश क्या है सावाजिक बन की क्यों प्रोसान देना और देश की कुल भूमी का एक तेहाई बनाचित करना ठीक है मरुस्थली करन को रोकने के लिए सेवतराष्ट अभी समय क्या महत इसका क्या महत थे इसका उद प्रोसाहित करने ही तो उर्दगामी उपागम बॉटम अप अप्रोच के लिए पितिवद्ध भी है आपका ठीक है सेवतराष्ट अभी समय कि मरुस्थली करन को रोकने के लिए सेवतराष्ट अभी समय कि स्थाफना कब हुई थी 1994 में कम 1994 में यह अकेला कानून कानून अधिकारी का मतलब सीधा सा यह होता है कि आपके सोईक्षापन निर्बन नहीं करेगा आपको मानना पड़ेगा उस समझोरती को ठीक है बारत में जो नगर बैक्षार उपन में विशेष्टता रखता है वाल पराई वाल पराई नगर रिष्ते थे कुएमबटूर जिले मे चेन बारत इंडोनेसिया जाबान में से जिसके भोगली चित का उच्टम पितीसद बन अच्छा दी थे जापान देखेंगे आपको कोल भोगली चित पल के सब्तर पितीसद भाग और बन बनाये रखने का समिधारी प्राउधान है कहां भूटान में चोटा देश है कम ही जनसन क्या है इसलिए एलूमीनियम को इसके परयावणी है हित्यसी स्वरूप और नभी करने है योग होने के कारण कहा जाता है हरी धातू भी कहते हैं क्या कहते हैं हरी धातू पूरवी दक्कन पठार में प्रमुकता पाई जाते हैं यह आपको देखने को मिलेगे सुच के सदा बहार बन ठेक है वाडिजिक दिरिष्टी से लापमेट ब्यक्षों की एक पादक किर्सी की अनुपम प्राक्तिक छटा कुनश्टर करिये इमारती लगडी का बिचार सुन्न दोहन ताड रोपन के लिए विसाल कर भूगंड कन निर्वर्नी करन मैंगोब का विनास आदवासियों द्वारा अनाधिकार आखिर समस्याओं को अधिक ही जटल बनाते हैं आलवड जल कोट रिकाएं तो रिद गती से सूप रही है क्योंकि निर्वर्नी करन और मैंगोब कभिनास हो रहा है इस उद्वर्न में निर्देशिस रिस्थान है सुन्दर्वन ये सभी एक तरह से आपके यह कि कि विशिष्था किसकी सुन्दर्वन के वारे में कहा गया है पूरा बाफ ठीक है वर्स 2000 यानि कि सन 2004 में कि सुनामी ने लोगों को यह महसूस करा दिया था कि गराम गरान यानि कि मेंगो तटिये आपदाओं के विरुद विस्वसनिये सुरक्षा वाड़े का कार कर सकते है गरान सुरक्षा वाड़े की रूम में जिस पिकार कार करते हैं वह है गरान की वेक्ष अपनी सधन जड़ों के खारण तूफान और ज्वार्वार्टी से नहीं उखड़ते हैं एक तरह से आप कहिए कि सुनामी के लिए कापी सुरक्षा का उपाय हो सकता है कफन ए उडिशा तर्ट भारत में सर्वादिक चकवात प्रमण चित है बिल्कुँ सही है आप सुनते हैं तो यह कोई भी चकवात आता है तो कहते हैं उडिशा की तरफ आया बंगाल की खड़ी में कारण आर की बात करें तो महानधी डिल्टा छित में भारी मात्रा में मेंगो का निर्वनिकरन की हुआ है यह आपका सही है यानि कि ऐ आर दोनों से हैं और आर य की सही ब्याख्यावी करता है चेकवात और उधक की रोम में कार करता है मैंगो बन उडिशा के केंद बाड़ा जिली में ब्रमडी और बितर्णी और महानदी डेल्टा छित में इस्ते थे वीतर कनी का गरान ठीक है या मैंगो बनों के लिए पिसिद्ध्य हो या एक रामतर इसकल है वर्स 2002 में घुसित किया गया था यह भीतर कनी का गरान ठीक है सही कथन है इसी तरह कि आपके पूछ लेगा और आपसे पूछ लेगा सही कथन आपको चुनना है टैक्सक बेक्ष हमालाय में प्राक्तिक रोग से पाय जाता है टैक्सक बेक्ष रेड डाटा बुक में जुनना है अपको बिस्वबर ने जीवन कोस की स्थावना उनी सेट में हुई जुलाई 2000 में उडिसा के नंदन बन अभ्यारन में तेरे सेरों की मित्यू का कारण ट्राइब 900 मेसिस रोग रहा है बारत का सबसे बड़ा जीवन सालक ओलकाता में वस्ते थे यह सभी आपके च लिए जलवाई छेत्रों में पाए जाते हैं मुक्यता मत्थ एवन दच्टी अमेरिका की स्थावार बनों में पाए जाते हैं स्पाइडर वानर है ठीक है बारती पराणी जाग जो संकटपन है यह घड़याल है धरम पीट कुरूम है लेधर बैक टर्टल भी कोलते हैं और अनूप म्रग भी है ठीक है भारत में प्राक्ति रूप से पाए जाते हैं तारा कचुगा मॉनिटर चिपकली और वामन सुगर भारत में पाए जाने वाली नसल खराई उंट के बारे में अनूठा क्या है यह संबुद जल में तीन किलोमेटर तक तेरने में सक्चम भी है य कैसे भी याद रखना कथन ए और कारण आर कथन ए मैंगो कुछ समुद तटों के सीमावर्ती उष्ट कटी बन दिये और उखुष्ट कटी बन दिये चित्रों कि अती विशिष्ट बंद परस्ति की निकाय होते हैं बिल्कु सही है कारण आर की बात करें तो वे तट्रेखा क को इस्थे रखते हैं वो समुद्वार्ण सेमोल लगन की ब्रोध प्राचीर का काम भी करते हैं यानि कि ए आर दोनों सही है एक की सही व्याक्षा आर करता है ठीक है एबन जै बेविता के सरक्षा होने के साथ समुद्र और तटके वी मत्मूर कड़ी का काम करते हैं और तट वाग सिखर सम्भिलन 2010 में आउजित किया गया था यह पीटर्सबर्ग में किया गया था विस्त का पिथम वाग सिखर सम्भिलन सेंट पीटर्सबर्ग में आउजित किया गया था कब यह आफका रूस है रूस में है सेंट पीटर्सबर्ग ठीक है एक की से 24 नवंबर 2010 के मत् प्रयासों के दूम में सेव नामा के एक नया संकतन प्यारम किया है सेव का उद्दिश किया है टाइगर को बच जाना यानि कि टाइगर को सरक्षन देगा टाइगर की खाल का प्रयोग आसन लगाने और संदरी के लिए किया जाता है तिव्बती बहुत धंद्वारा इसलिए सोची आप लोग इसका जाना सिखार किया जाता है अब इसका व्याफर भी होता है यदि आप हिमालय से होकर यात्रा करते हैं तो आप को वहां जिन जलता वाले भावों में बीच बांज या ओक जैसे चोड़ी बत्ते वाले बैक्ष देखे जाते हैं यह उपोष्ण कटी बंदिये बन तिटेग वर्स कतीफय विशिष्ट असमुदाय जन जाती है पारस्तितिकी रोप से मात्पूर है मास भर चलने वाले मास भर चलने वाल अब यहां तिवार के दोरान फलना बैक्षों की पॉद का रोपन करते हैं बेसमदाय जन जाती हैं गौन और कोड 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 ठीक है भारत की एक विशिष्चित में इस्थानिय लोग जीवित बैक्षों की जड़ों का अनुवर्धन कर इन्हें जंदारा के आर पार फुलों रोपांदित कर देते हैं जैसे जैसे समय गुजरता है फुल और अधिक मजबूत होते जाते हैं अनौक ही जीवित जड़ पुल पाया जाते हैं मेगाले में आपने देखा होगा कि इस तरह के अभी भी चलचा में कुछ देन पहले इस तरह के पुल आपके चलचा में बने ह जाते हैं अगर किसी पेड को काटे बिना उससे पुल बना दिया जाए तो उस पुल को क्या कहते है आप लो जीवित पुल या प्राप्तिक पुल कहते हैं ठीक है बार्तिय पसु कल्याण बोर्ट देश में पसुओं के कल्याण को बढ़ावा देने और पसु कल्याण कानून पर है कानुनों पर एक सम्विधान, एक सलायकारी निकाय, राष्टी वाक्स अरक्षन परादी कायन एक सम्विधिक निकाय है, परियावन वन एवं जल्वाई परिवतन मंत्रा लेके अंतग है, ठीक है, भाहदत की पहली राष्टी वन नेती पिकासित हुई थी 1894 में, अंग्रेज में, यह सुतंद भारत की है, क्योंकि आप जानते हैं कि 1947 को आजाद हो चुके थी, उसके बाद बनाई गए थी है, देश के एक तेहाई यत्वा 33.336 चित में, पहडी चित में दो तेहाई यत्वा 66.666 चित में, बन अतवा बेक्षा रूपन होना आवसक है, राष्टी वन नीथी 1988 के अनुषा जिनका बेक्षचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच आईसर दोहजार शत्रेक यानसा देश में जाडियों का चितफल पैंतारीस अजार नोसो उन्न्यासी बर किलोमीटर है जो कुल भोगोली चितफल का था एक दसम्बलों चालीस पिती सथ आईसर दोहजार सत्रेक यानसार देश में कुल अनावरन और व्यक्षार उपन देश के कुल भोगोली चितफल का था 24 दसम्बलों चालीस पितीस अभी जो नई रेकोड आई हुई थी उससे देख लें आप लो आपको बता दिया गया है ठीक है दोहजार उन्नीस में दो साल म पाला राज या मिजोरम कुण बैक्षा वरन बनावरन छेत्र की दरिश्टी से सरवाधिक चेत पल वर मादपिदेश अरुनाचल पिदेश महाराश चैतीस गर पुडिशा इसी दिरिश्टी से भोगोली चेत के सरवाधिक पिदीशद वाली चार राज लक्षदी मिजोरम अंडवान, निकुवार, अँणा, चलपिझेज gusta, ISR ISFR 2017 क, Goku चेथपल की दरिष्टी से सरवादिक बनावर्न आउरेज़ा वाली 5 lutiris suka Mar solar चेत्पल की दरिश्टी से सरवादिक बनावर्न वाले 5 संगीय चेत लक्ष्डी मिजोरम अन्वाद वाले दादरा एक बननागर हवेली दिली पूडुचरी लक्षिदी सबसेकम सरवादिक बनावर्ण पितिसद बाले पांच राज जिस्ति संगीए छेत, लक्षरी, मिजोरम, अंडवान एक बार दुई, आरणाच राज किरम सा मिरोज़्योरम, अरणाच राज पितिस, मद्विदे, मडिपोर, मेगाले, नावले इससे आपकी questions UPPCS में कई वार पूचा जा चुके हैं और कई वार पूची भी लेते हैं हर परीच्छा में लगवग 2019 की जरूर देख लिए निउन्तम बनावरन छेत बाले पांच राज किरमसा हैं हर्याना, पंजाब, गौार, सिक्किम, बिहार निउन्तम बनावरन छेत बाले पांच राज किरमसा हर्याना, पंजाब, राजिस्थान, उत्तरप्रदेश, गुजराट सरवाधीक बनावरन छेत बाले पांच राज की चार संगिये छेत थे लक्षिदीब, अन्यकुवार, दादरा और नगर हवेली, चंडिग सरवाधीक बनावरन छेत बाले पांच राज थे, किरमसा महराथ, राजिस्थान, मद्रपदेश, गुजराट, जमू कस्वीर, निउन्तम छेत बाले पांच राज जे किरमसा थे, सिक्किमतेपुरा, मडीबू, गुआ, नागले, भोगली चेत की पितिसद के बाले पांच संगीर चेत में सरवाधीक ब्यक्चा वरन पितिसद में किरमसा दमन्दूई, चंडीगर दिल्ली लक्षती, कुल ब्यक्चा रोपन बावा बनारण चेत की रेट चेत सरवाधीक चेत पल बाले पांच राज थे, मद्रपदेश, सरवाधीक पितिसद महराश, चतिसद गर उ इन जिलों में, कुल बनारण आपका 2,83,462 km है, जो कि इन जिलों की भोगलिक चितफल का है, 40.22 बीति से, आई एसे फार 2017 के अनसाथ, देश के 14 भूग प्रांगतिक चेत्रों के चितफल की द्रिष्टी से सरवाधीक व्यक्चा रूप बरने मद्य उच भूमियों का, लव और आपका इस तरव 26 से 35 डिगरी Celsius के मतुखता है, मेंगो, ठीक है, मैं इसकी एक लिंक नीचे दे दूगा, ठीक है, वहा से आप लोग जा कर देख लिए, क्योंकि मुझे लगता है, कि आपको उसे पढ़ लेना चाहिए, कुश्चियां से बनते रहे हैं और पूच्छे ज भारत में मैंगो आवरन, विसकी संपूर मैंगो बनस्पती का लगवक 3.33 है, भारत में सरवादिक मैंगो अच्छा दित, चाराज संगिय स्चेत करम साएं, पर्ष्य मंगाल, गुजराद, अंडवान निकवार दूइप समूग और आंधपिदीस, चार सरवादिक मैंगो अच्छा दित जले की बात अगर करें, तो दच्छे चोवीस परगना, पर्ष्य मंगाल, कच्छ गुजराद, उत्तरी अंडवान निकवार दूइप समूग और कैंद पाड़ा ओड़ी सामें, अगर आपसे पूछें कि विसका मैं मैंगो का सरवादिक चित हैं, एस या में देखने के भी लेगा, ठीक है, उत्तर पिदेश में सरवादिक बनावरन बाले चित वाले चित वाले जिले हैं, सौनवद खेरी मेजाकुर, उत्तर पिदेश में नियुनतम बनावरन चित वाले जिले हैं, संतर अभीदास नगर, महु, संत, कभी नगर और मैनपुरी, उत् की कुल होली चेत्पका है 6.09 बितीज़ परस्ट यानि की 6.09 बितीज़ उत्तर क्रेंत में कुल बहु हुली चेत्पका है 3.09 बितीज़ राज्य में कुल बना अबरंड बैक्छार उपन 22,212 क्ल्म के ना है 9.18 बितीज़ वन चेत के संद्रव में तीन सीश देश हैं, रूसी संग, ब्राजीन और कनाड, सरवादिक मेंगूब अच्छा दित राज संगीय चेत है, पश्यमंगाल, बैसविक बन संसाधन आखलन के तहत विस्व के बनो यह उनके परबंधन की नेमित नेगरानी कराता है, सविक्त बढाद कोटें कोटें, दो साल में एक वार आती हैं, इसलिए भी महत्कूर हो जाता है, कि दो साल तक आपने बढ़ जाता है, आप अब ậर चाही कमा दोटे दा साल के लिए होती, तो इसलिए महत्कूर भी हो जाते है, तो इसके बारे में आपको बता?दिया है, यह आपका अभ्यार है नो और जैब मंटल रजर इससे समदीत कुछ मात्मूर तत है उत्राकंड की राजी जिस राष्टिय पार्क को बश्ट 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर प्रियोजना के अंतर के सम्लित किया गया यह राजा जी राष्टिय पार्क है राजा जी राष्टिय बार्क है आपका ठीक है उत्राकंड की जिस बनजी बिहार समू की सितिका पस्ट्यम से पूर की ओर सही क्रम है कैदारनक नंदा दिभी और बिंसर असकॉर्ट यह आपके समलित आपको वस याद रहना है राष्टिय उद्यान होगा राज जोग है इंतानकी यह आपको नंग प्रम में देखा जाता है वह है क्या है यह आपका बाग अभ्यारों का अभ्यारनों का रख रख आपके लिए है हाली में आपने देखा है कुछ सेरों को गुजरात में उनके प्राक्तिक आबास से जिस इस्थर पर इस्थानानतित किया जाने का प्रिस्ताओ है वह है कुनो पारिस्तित की दिश्टी कौन से पूर्वी घाट्टों और पश्यमी घाट्टों के वीच एक अच्छा संपर्ख होने के रोह में जिसका महत अधिक हुआ है सत्मंगलम बाग अरक्षेचित सत्मंगलम टाइगर रिजर्व है जार्खंट सरकार ने राज की विवेन बनजीब अभ्यारनों में बनजीब प्रमंधन योजना सुरूं की थी दर्स वर्षों की दस वर्ष की अउधी के लिए महु अंडार अभ्यारन जार्खंड के जिली में इस्तित थे लातिहार में तो सबसे पहले तो यहीं रखना है आपको भी महु अंडार अडान यह कहां है अभ्यारन जार्खंड में अंतराश्टी टाइगर दिवस मनाय जाता है 29 जुलाई को यह भी याद रखे है कई बार बन चुका है 29 अगस्व को मनाय जाता है आप सभी को नीचे बताना है और आप देखते हैं कि आयो 掌रा है A बारत में अंधिकास, बनजीब, सरक्ष चित घरे हुए है, घने जंगलों से, बारत में आज यसी कितने राष्टी उद्धान है, जिनने देश के बन, प्राणियों की सुरक्षा के लिए बनाए गया है, एक सो तीन, ये बदलते रहते हैं, देखें करेंट से आप लोग बन चुका है, और MP में भी बनते रहते हैं, और कई एक्जाम हो में आपके, तो 1973 में ये उजना लाई गए थी, प्रोजेक्ट आई गए, ठीक है, बारत का राष्टी जैविक उद्ध्यान इस्ते थे नई दिलनी में, बारत में पहला, इस्तावित पहला राष्टी उद्ध उस समय आपका बिहार में था, क्योंकि आप जानते हैं कि बिहार से अलग करके जहार्गन लाया राज बना दिया गया था, ठीक है, भारत में, भारत में सबसे बड़ा बाग आबास पाए जाता है, आंध्धितिस में, एसियाटिक बबबर सीर का निबास था है, गिर्वन, यह जैब मंडल रिजर्व उनकी चेतफल और स्थाफना बर्स है, इन्हें देख लिए जैब मंडल रिजर्व, अचानक मार अमरकंटक में, अप जानते हैं, इसका चेतफल आपको देखने को कुन लिएगा, 3835.59 बर्ड किलो में की थी, अगस्त मलाई की अगर पूंचे तो 1998 में की गी थी, देंबरू, सेखोबा, 765.59 में 1997 में इसकी स्ताफना की गी थी, tz ग्रेट नेकोबार, 885.59 में मैं इसकी स्थापना कीकई थी, मननारगी 온 0052 में City 1501 km स्थापनी नंदादीवी 5,860.89 इसकी स्थापना नीलगीरी के बारे में अगर आपसे पूंचे तो 5,520 बर्ग किलोमीटर में फ्यला हुए 1986 में इसकी स्थापना की गी थी नौ क्रेट ए 820 बर्ग किलोमीटर में और 1988 में इसकी स्थापना की थी पचमडी की अगर पूंचे तो 4,981 दसमलो 12 किलोमीटर इसकी स्थापना नीलग की थी सिमली पाल यह आपकी 4,374 किलोमीटर में फ्यला हुए 1994 में इसकी स्थापना की थी संदर्वन के बारे में अगर आपसे पूंचे तो 1996 में इसकी स्थापना की थी सीट रेकिस्तान 7,772 किलोमीटर में इसकी स्थापना की थी सैसाचलम पाडियां 4,7496 किलोमीटर में अगर फ्यला हुए 2010 में इसकी इसकी स्थापना की थी पन्ना 2998 किलमेटर में फ्यला हुगा है, 2011 में स्थापना कीगी थी, एक बात याद रखे, क्या, इन्हें पढ़ लीजे, एक से दो बार और आपको लगता है, मैं जल्दी बोला, थोड़ा आप सिलो भी कर सकते हैं, आपके बास ओपस ओप्सन है, ठीक है, बड़ा गटा भी स जी सकते हैं, तेज करना है, यह अच्छा हुपसन है, पन्ना मैं आप जानते हैं कि हीरे के लिए पिसद्ध है, मड़पीदेश का एक सहर है, जिला है最 deep है लेकिन आप जानते हैं यहाँ हीरा पाएक जाता है, हितना कीमति धातु, धातु फिर भी यहाँ के देखेंगे अधिकता लोग गरीब देखने को मिलेंगे तो आप समझेगे कि जिस तरह वही यहाल है कि जो लोग बोट देते हैं वो बिकारी हैं और जो भीग मांगते हैं बोनीता मतलब आप सूचिये कि जमीन आस्मान का परक रहता है अमीर हो चुके हैं और जो भीग देने वाले गरीब हो चुके हैं, समझ रहे हैं आप लोग तो इस तरह कि आ समन्ता देखी जाती है आपसे यही पूच लेगा क्यावला देव राष्टी उद्यान कहा है भरतपूर राजिस्थान में इसे पहले भरतपूर पक्षिया ब्यारण की नाम से भी आप लोग जानते थे जी मंडल अरक्चित परिक्षण चित है अनुबान से बिपिधनताओं के लिए चैब मंडल रिजर्व उनकी अवस्तिती का सुम्मिलन है 9 क्रेक मेगाले मानस असम दिहांग दिवां अरुडांचल पिधिस अगस्त मलाई केरलत मिलालू नंदा दिवी उत्राखंड कंचन जंगा सिक्किम सीत मलग उसकल कोल्ड डिजर्ट ये हिमाचल पिधिस में आपको अठारे जैब मंडल अरक्षी चित इस्थावित किये जिनमें इन्दादेवी जैब मंडल अरक्षी चित्रों के विस संजाल में समलित किया है 10 को ठीक है ये भी बदलते रहते हैं आपके करेंट से इसलिए पढ़ते रहिए बारत में बिन ने जैब बंदारों में से जो गा हो सकता लेकिन ऐसा अभी दूर दूर तक आपको दिखाए नहीं देगा जब देगा दिखाए तो आप लोग तब भी समझ जाना विससे धर हो है इस्तल वर्ल हेरीटेट शाइट इस गोसेत है नंदादेवी जैब मंडल अरक्षी चित ए उत्तरा खंड में भारत की जैब मं जो दिखाए अब्हारण में अनुमती होती है सीमेद जीवी है इस्तानी लोगों को जीव भार्व ईकतित करने हो ऊसके उपयोग की नहीं है राष्टी उद्यानों में जिन राष्टी उद्यानों अभ्हारणों को विस्थ प्राक्तिक धर्वर के नाम से जाना जाता है जंगली गधों का अभ्यारन है कुजरात में एक सिंग्र वाला गैना पाया जाता है पश्चे मंगाल और असम में देखने को मिलेगा अभ्यारन स्टेंचुरी राहिनों के लिए जाना जाता है काजी रंगा गैन्डों को पुनरवासित करने का कार जिस राष्टी उद्ध्यान में चला है यह दुद्वा राष्टी उद्ध्यान यह उत्तर प्देश में याद रखिए यह वी कई वार पूंच लिया उधाओ पक्षी बिहार का है यह साहिव गंज में आपको देखने को मिलेगा यह आपके राष्टी उध्यान हो गए यह राज हो गए बांदोगे राष्टी उध्यान का है मद्विदेश में बांदीपोर राष्टी उध्यान का है करनाटक में रोहिला राष्टी उध्यान का है हिमाचल पिदेश गिर राष्टी उध्यान का है गुजरात में भीषटी आ पार्कव की शंक्रया नौ नो है कहाँ अंडमाने कुबार वो अ मंद्धदेस में याद रखेए यानि की अडरमानने को वा मंद्धदेस में सबसे जानदा है बत्रबदेस की wenn पक्षी-बिहार का उनके जिलों के साथ सही उंबले的时候 पक्षी ब्यार हो गया जला हो गया नबाब गंज पक्षी ब्यार उन्नाव में देखने को मिलेगा ओखला पक्षी ब्यार गेटा इनोडा में देखने को मिलेगा समस्पूर पक्षी ब्यार रायवरीलियन में देखने को मिलेगा फारवर्ती अरंगा बक्षी ब्यार जैपिका राश्टी उद्यानों का उनके राज्जों के सही सुमले हैं, आपको याद रखना है, राश्टी उद्यान होगा है, राजा जी राश्टी उद्यान कहा है, उत्राकंड में, पिन बैली कहा है, एहमाचल पिदेश के लाहोत, एवं इस पीती जली में आपको देखने को मिलीग ये भी आपके राष्टी पार्क और सनरक्षन के लिए उनके रखे हुए बननेजीबों की सूची है राष्टी पार्क हो गया हुआ बननेजीब तो बांधीपूर एक बाग अभभारन के लिए काजीरंगा एकल सेंग गैण अभभारन के लिए सुन्दर्बन जै मंडल अभभारन के लिए चुना गया है ठीक सिंपली पालोडी साथ सरिष्का और रडधंबोर जिस जानमर के लिए सारक्षे थे बागों का प्रमों के रिजर्प सरिष्का जिस राज में उस्ते थे राजिस्थान अलवर जिले में ठीक सलीम अली राष्टी उध्यान का आई जम में फेला हुआ है यह आपको मद्यपतेश के सिपुरी जिले में में देखने को मिलीगा एक सो साट वर किलोमीटर चेट में फैला जैस मंद बनेजीप अभ्यारन इस्तित है राजिस्थान के उदायपुर जिले में आपको देखने को मिलीगा नहारगर बनेजीप अभ्यार होते रहते हैं तो अभी याद रख लिए जब भी आप पेपर देने जा रहे हो तब आप लो करेंट से जोड़ी ही होंगे मुझे लगते हैं तब आप पढ़ते रहे हैं यह आपके प्रोजेक्ट टाइगर वाले राश्टी होते हैं होगा ए राच हो गया इस्टेट हो गया ज पाना मदपिदेश मेग मेलगाट महराश परियार केरल सरिषका राजिस्तान नामदफा अरणाचर पिदेश नागारज्वेसागर स्री सेलम हाद पिदेश अमराबाद तेलंगाना इंदरावती चतिसगर बुक्सा पष्णमगाल दुदबाग कतरनी घाट उत्तर पिदेश काला कार मुंड़ई थ्वरई तमिलारू बालमी की बिहार पैंच मदपिदेश बानावगर मदपिदेश पन्ना मदपिदेश दमफा यह आपको देखने को मिलेगा मिजोरम में देखने को मिलेगा मिजोरम में तदोबा अंदेरी ए महराष्ट में भद्रा करनाटग में नवेरी असम पैंच महराष्ट बोरी सत्पोडा मदपिदेश पक्के अरणाचल पिदेश अन्ना मलाई तमिलारू उदंती सीता नदी चतिसगर सत्कोसिया उडिशा एक यह वार प अचानक मार चत्तिसकर डंडेली एंसी करनाटग संजैटोबरी मदपिदेश मुडों लाई यह तमिलाडू नांगर होल करनाटग त्रयापक पारंभी कुलं केरल सहाद्री महराष्ट कावल तेलंगानां बी आर्टी करनाटग सत्तमंगलं तमिलाडू मुकंदेश राजिस्थान नवेगाउन नांगरिजीरा महराष्ट पिलीवीद उत्तरपदेश बोर महराष्ट राजाजी गुत्रकन ओरंग असं कामला अरुणाचल पिलीजिए ठीक बाद में बाग सरक्षित परियुजना के अंदर नहीं है चिलका नहीं है आपका बाग अरक्षित गूसित किया गया बांदी पूर्मान संदर्वर को बाद की टाइगो रिजेर्व में जो मिजूरम में आउस्ते थे दंफा सही सुम लेते हैं अब का दो राज्यों में है ब्राग अभ्यारण काना और रटांबोर बादावर काजी रंगा जाना जाता है गेंडे के लिए अभ्यारण होगे राज्यों होगे गरम पानी असम्मे देख लिए पाकल आंदपिदेश और सरिस्का राजिस्तान में ठीक है अप जिस भी ईस न स्वाहरण जाना जाता है भागों के लिए कि रreashti अभ्यान हों गया उध्यान और जिला होगा ऐता है co गुजरात में देखने पूरेगा', भारतपुर पक्षि बिहार य स्थान में, बान्दावग स रश्ट्रिक उत्यान, मदवदेश, काजीरंगा स रश्ट्रिक उत्यान, असर्म से दियान देखने घूर। अब कई लोगों ने कालता कि वह याद क्या से किया जाए तो याद रखिए याद सबको करपाना मुस्किल रहता है तो एक से दो बार आप लोग पढ़ लिए और याद रखिए जिस साल आप लोग पेपर दे रहे हैं उस साल जो भी चर्चा में रहता है अगर किसी कारण से तो आप उसके बारे में विस्तत जानकारी देख लिया परेगा क्योंकि अधिकतर उसी के बारे में पूंचा जाता है और आप लोग देखते हैं कि देशों के इतने देश हैं सब के बारे में याद रख पाना मुझे नहीं लगता है कि रख सकता है कोई आपकी छोड़ी है कोई नहीं रख सकता है सभी देशों को याद करना तो आपको नहीं देशों के बारे में याद रखना पड़ता है जो जिस साल आप पेपर दे रहे हैं, उस साल करेंट में हैं, कुई चर्चा में हैं, तो उनी के बारे में विरस्तार से जानगारी एकड़ी कर लिया गरेगा, उसकी सीमा मितने देसों से लग रही है, आपके अपने राज्यों की भी याद रखा गरिए कि कौन सी सीमा कितने राज्यों से चूती है क्योंकि कई वार कुश्चन से बन चुके हैं मद्ध विदेश के बारे मैं पूछ लेता है कि मद्ध विदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है सबसे जान्दा सीमा कितने कौन से राज की लगती है तो आप जानते ही उत्तर पिदेश की नौ राज्यों से सही सुमलन राष्टिय पार्क और राज्य होगे दाची गाम कहा है जमुकसमियों है और पापी कॉंडा आंध पिदेश तेलंगाना संजर राष्टिय उत्यान आपको मदपिदेश में देखने को मलेगा सही कालनुसार है राष्टिय उत्यान होगे इस्थापना जिमकारवेट 1936 की बात है काना 1922 काजी रंगा 1934 साइलेंट वैली आपको 1980 में बस्तर जली में अवस्ते थे इंद्रावती राष्टिय उत्यान म मतफिदेश के सहीरोल मंडल के उमारिया इस्ते थे एबान वगर राष्टी उत्यान दानड máis अभ्यारन इस्ते थे करन नटक में उत्तराखन्ड़ तीं जेले दयरादू्न अरिद्वात्पाूण। परी outcome गहडवावल us थे ते राजाजी राष्टिय, उत्यान. एबी आपके सही समलेत हैं राष्टी उद्यान और राज अंस्ति उद्यान करनातक बेटला राष्टी उद्यान ज्रकन इंद्रावति राष्टी उद्यान चत्विजपड कि गूगावल राष्टी उद्यान महाराष्ट या भteilक stoked सब्सक्राइब Ben सब्सक्राइब प्रियार राष्टी उध्यान किसके लिए बागेवम हादी के लिए राजाजी राष्टी उध्यान हादी मानस राष्टी उध्यान हादी के लिए उद्धवा राष्टी उध्यान ए टाइगर के लिए पिसद्ध्यु में केवलादेव राष्टी उध्यान कहा है भरतपूर बन विहार राष्टी उद्यान विस्तारित है मत्विधेस राष्ट की भोपाल जली में ठीक है आप देखेंगे बन विहार राष्टी उद्यान अब देखेंगे इस लाइन से कितने questions आपके बन सकते हैं आप लोग बड़ी इसके लिए तो बोलता हूं कि 5-7 साथ साल की कुष्चिन्स उठाकर देख लिया करेगा सेवल सर्विस के तो हम लोग बात कर चुके थे आपके यह MPPS थी यूपीपीसियस चैसे साथ साल की कुष्चिन्स तो क्या होता है कि इन ही के आदार पर हम लोग अंदाजा लगा लेते हैं कि कुष्चियां से तरह से पू मनार की खाड़ी में यूनेसको ने जुलाई 2006 में भारत के जिस राष्टी उद्ध्यान को विस्सदरोह रिष्टल गोसित किया था कौन सा है यह कंचन जंगा खांग चैन जोंगा राष्टी उद्ध्यान भी कहते हैं सिर्थ सही समले थे बायव स्पीर जरूगा एडवर्ड स्वेस एको सिस्टम एपी डी डी कंडॉल एकोलोजी एजी ट्रांसली जैव बिवित्ता रेमंड एप दासमें इनसे संबंदित जोड़े हुए बैकती हैं कारविट और राजाजी राष्टी उद्यान बन जी प्रवंदर ह जिस पर्माने के हवाई च्छाया च्छते हैं उपयोगत लगू पर्माने वाले हवाई च्छाया च्छते हैं एक नेशनल पार्क इसलिए अनुठाय कि वह प्लोवन यानि कि फ्लोटिंग पनस्पती से युगत अनूग स्वेंग होने के कारण सम्ट जैवित्ता को बढ़ा किया गया था महराष्ट में सदर्र वर्ड थ्विंग भारत की सबसे बड़ी तितली है जैसे राज तितली का दर्जा है करनाठक ने दिया है युनेसको द्वारा मैन एंड बायुस पेर प्रोग्राम की शुरुवात की थी 1971 में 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 ग्रेट हमाला राष्टिय पार्ग ज इतम जेम मंडल निदी मनार की खाड़ी को बोसित किया है मेगाला इस्तित गारु खासी रेंज भाग है गारु पहाडी होने आप जानते हैं कि मार्सिन राम यही इस्तित है मेगाले में जहां सबसे जान्द अब विस्व में वर्सा होती है लोकटक जी भारत में ताजी-प पांच मौसमों का बागिस्तित है महरौली की समीब भारत में ACI X की सरवादिक संख्या है आज के बल लगबग 2000 से 20,000 से 25,000 तक X सदावार बनो सुस्क कटील कंटीले बनो अनूप चेत्रों घास के मैदानों में फैले हुए अपने पिराक्तिक आवासों में तथा भी उनकी प्रमोखावास नरम परण पाती है भारत में X की संख्या उतर पश्चिम भारत में से लिकर जहां विद उत्राकंड के देरादून नेनी ताल और उतर पदेश के विजनोजलों की बन विभाबों में पाए जाते हैं करनाटा और केरल राज्य में पश्चिमी गाट और तमि बोरी कहानी तहीं है दो किसके बारे में हाथ सब्सक्रा के बारे में कहा गयी artificial है कि आप देखेंगे कि यानी ane की पूरे विश्त मैं बागों की आखिलन संख्या यह 3000 किया बची बारत में बागों की संख्या की आखिलन आपको बताना है याद रखे 2200 आपके पुराने नए आख्टिये हैं उसमें आप देखेंगे उन्तीस सो सरशट हो चुके हैं ठीक है और याद रखे इसमें सबसे जाना आपके MP में मैं बता चुका हूँ सबसे जाना कहा है MP में आपको 526 देविने को मिलेंगी ठीक है और आप ऐसे भी जान दे हैं कि मंदपदेश को टाइगर इस्टेट कहते हैं आप जिस राख्टी उद्ध्यान ने वनजी प्रबंधन के लिए डॉन या फिर माना और रहे थवाई भाहन का उपयोग करना प्यार पालपूर कुनो पालपूर नामा के स्थल वह है अवस्तित कुनो बंदीजीव अभ्यारन है अभ्यारन का ACI सेरों के पुनरवेश इस्थल के रूम में चैन किया गया है एस सेवपूर मद्पदेश के जली में पढ़ेगा आपका कहां देखने को मिलीगा सेवफुद पालपूर इसका प्राक्तिक आवास में पाये जाने की सबसे अधिक संभावना कहां है एक पश्मी घार में आपको देखने भी मिलीगी कहां पश्मी घार में इसका प्राक्तिक आवास पश्मी घार में इस पक्षी का बिढ़्यानिक नाम वीओ सेहरस, भाई कारने से यह पक्षी एक विसेश पिकार का गोंसला बनाता है बनों की कटाई होनेária से इस पक्षी की प्राक्तिक आवास नच्ट हो गहे हैं तो आप देखेंगी ग्रेट इं एचिक मंगलूर, साइनेट बेली सांद गाड़ी पाल गाट में, पैंच गाटी इनानपुर में, ठीक, भारत की पितम तितली उद्यान बंणर, घटा जयविक उद्यान का है, यह आपको में बैंगलोर में देखने के मिलेगा, कहां बैंगलोर, असकोट बने जीप सेंचुरी कि जिस जर्पद में है, हुए है, पितोरागाट, कहां पितोरागाट में, ठीक, यह आपके सही सुमलन है, बात आरक्षिछित और राज है, बांदीपुर, यह करनाटक में आपको देखने के मिलेगा, मैलगाट, यह महराष्ट में, बुकसा, क्वश्यम बंगाल, पाकवी, अपना जल प्राप्त करता है, यह रामगंगा नदीज से, नैसनल पार्कों में से जिसकी जलवाई उठने कटी बन दिये, से उपोष्ण सीतोष्ण और आर्केटिक तक परिवर्तित होती है, नामदफा नैसनल पार्क, नामदफा नैसनल पार्क, बुकसा बाग परियोजना भारत के किस राज़ में इसते थे, वह है पश्चे मंगाल में, कहां पश्चे मंगाल में, सुकला फंटा बनजीव अप्यारण कहां आईते थे, नैपाल में, कहां नैपाल में, यह सही समली थे आपकी, दमफा टाई अरेजल मेजूरम में है, गुंटी बनजीव और इस दोनों आपकी कारवीट राष्टी उध्यान से ओकर जाती है। परह्मपुत््व्य मूरा भ Peng Raja राष्टी उध्यान से ओकर देखने को मिलेगेगे। Silent Valley राष्टी उध्यान से ओकर गुजरती है। कुंति पुजा नदी पंजाब रांद में 217 नदी सतलोज के संगम पर स्थित है हरी के आध्भुमी राजिस्थान परांद की भरतपुर में गंबीर और बाढगंगा नदी के संगम पर स्थित है केवला देव घनाराष्टियों उद्यान आंधपिदिश में किष्णा और कोले रूजिल भारत में सरफ देथा हम एक समुद्री सेंचुरी जिसकी सीमाओं के इंतर के प्रवाल भीतियां मॉलस्कार और डॉल्पिन कच्छुए और अनेग पकार की समुद्री पक्ची हैं इस था पे थे ही कच्छे की खाड़ी में आपको दीखने को मिलेगा नेलगीरी की मेग बकरियां पाई जाती है एराभी कूलम राश्टी पार्क में ठीक है यह आपके सही सुमलेते हैं राश्टी पार्क होगा बनजीब अभ्यारन ओई राज होगे जिस राज में हैं बॉनडला बन जीब अभ्यारन गॉआ में देखने को मिलेगा ही ओड़ स्यंका। इसे सुन चिनार भन जी बेहार अवस्तित है केरल में. सुल्तानफूर वर्ड सेंचुरी वर्ड सेंचुरी कहा है?, गुड़गाव गुरुग्राम है तमिलाडु का पक्षी बिहार अवस्तित है कारीग कीली में जिस देश में उसके कोल छेतपल का तीस पी तीसत से अधिक छेत राष्टी पारिक के अंत्रगत आता है आपको बता चुका हूं भूटा एक छोटा सी देश है वो बहुत कम जनसं है तो यहां कुछ भी संभव है आप जानते हैं कारवन यहां नेगेट्टिब मतलब एक तरह का दर्जा मिला हुआ है कि कारवन सबसे कम उत्साजिन करता है क्यों विस्व का सबसे बड़ा बनस्पति उद्ध्यान कहा है क्यों इंग्लेंड में बुंदाला जीव मंडल आरक पागिजल नमरू सिरियरंका और भारत के वीच्छी ही इस्ते थे ठीक है अब बात करने ही बिकल्पिक उर्जा से संब्दित कुछ महत्वूर्ण प्वैंट आपके बन सकते हैं सबके लिए सबत उर्जा दसक पहले हैं यह सईवतराष्ट की हैं 2014 से 2024 तक है इस समय को आप ल जब पर चलने वाला भारत का पहला केंद सासित पिदे से दीव याद रखे एक कई बार पूच लिया गया है कभी-कभी समाचारों में दिखाई पड़ने वाले घरेलू अंसावसक्तापत का संबन्द किसलिए होता है सौर सक्तियां उत्बादन के विकार से सेवालाधारिक जय भी नन उत्बादन को स्थापित करने है और इंजिनेरी करने ही तो निर्मारपूडा होने तक जरूरत होती है उच चिसतरी है विसे सगता यानि कि प्रवदगिकी की उर्जा का एक नभीनी करण सरोथ है सौर उर्जा नभी करणी है सरोथ का इतना ही मतलब है याद रख जानभी जी उर्जा आनि प्राक्तिक संसाधन उधारन है peg न सर्वी करनी है उर्जा के उधारने कभी न शमाथ होने बाले और पिदूसन रहे Pacifica है सौर उर्जा विकल्पिक उर्जा का सबसे वड़ा संगbolt संग्रहकार है सौर उड़जा crawling के सौर उर्जा में प्גाष को सrezर परिबर्दित किया जाता है फोटो बॉल्टो एक तफनीक के द्वारा आप भी देखते हैं सुयाप लेट है आप लगा लेते हैं घर में कभी-कभी आपने देखी होगी कई जगए आप देखते हैं सरकार लगा रही वो अलग बात है लेकिन एक आप भी लगा लेते हैं पैट के नीचे दवे पड़ेते या पौधे के वे जीवासमी जिसका उपयोग हम इनन के रूम में करते हैं कहलाते हैं जीवासमी देखिए इनके बनने में बहुत समय रगता है लेकिन खतम करने में बहुत तल्दी हो जाते हैं समझ रहे हैं हजारों लाकों सालों दवे रहेंगे युल्स के बाद आप सूचिए बद लेंगे नाब की यूर्जा उत पाता नहीं तुम कच्छे माल के रूम में प्रेयोकति किया जाता है यूरेनियम क्या यूरेनियम परमादूचा के यूरजयन अथवा विखंडन परिकरियादवा उतपन की जाती है नाब की यूर्जा नि है हाइड्रोजन बोर्ड विज्ञान के असार भाविसक का इंदर है हाइड्रोजन उर्जा संकट सितात पर है कोईला तथा पैट्रोल जैसे जीवास मिन्हार के सबावत होने का खत्रा और देखी एक समय के बाद एक खतम हो जाएगा तो आप इसलिए तो आप सवर उर्जा प इसलिए आप तो देख रहे हैं पबन उर्जा पत्यां दिया जा रहा है कोईला खनीच तेल और गैस जल बिद्धुद तथा परमाडू उर्जा में से भारत में धार्णी विकास की दरिफ्टिक कौन से बिद्धुद उत्पादक का उत्पाद का सबसे अच्छा सरूत है ज यह जल तक रहेगा आप सुचिए जिस दिन धर्थी से जल कतम हो जाएगा उस दिन हमारा क्या काम है है सौर सकती जैप पुंज सकती लवू जल बिद्धु सकती और अप्सिष्ट से अर्जित उर्जा में से भारत में जो नभी करनी है उर्जा स्रोत सर्वादिक संभाब द बनता है तो यह सभी आपके कतान बिल्कुल सही है ठीक है बायो डीजल की फसल है जोटावभा जोटरोफा ठीक है जटोभा भी बोलते हैं जटेफा एथेनोल एक पिसिद्ध एल्कोएल है इसे एथेल एलकोएल भी कहते हैं आप लोग इसका प्रियों किया जाता है हरे तीन का क्या मत का आंगे देखिए बहुत कुछ नहीन ही खोजय होती है हो सकता है कि एक दिन ऐसा आपके सामने ही ऐसी कार आजाए कि आप लोग पानी से चलाने के समझ गाहे हैं तो ऐसा भी तो हो सकता है जटोभा प्उंगा मिया और सूरज मुखी की खेतिकी जा सकती है बायो हैं बायु मिर्दा जलका रेडियो धर्मी पिदुसन बन अप्रोपन तथा पेड़ पौधी एवं जन्तु समूग की छती रेडियो धर्मी अप्सिष्ट का निस्तार है एस अभी आपके होगे अंतराश्टी ये सौर गटबंदन को प्यार्म किया था करक्रेखा बकर मकर्रेखा के वीच इसते 121 देशों का एक समूग जो अपनी उर्जा वसकताओं के लिए सूर द्वारा फिर आप तो उर्जा का अभूग करने तू इतिवद्ध है अंतराश्टी सौर गटबंदन में इंटरनेशनल सोलर इलाइंस में आई एस एक देसे आपक इसे क्या गोलते हैं आप लो इंटरनेशनल सोलर इलाइंस समझे रहे हैं अंतराश्टी है सौर गटबंदन अंतराश्टी सौर गटबंदन की शुरुवाद भारत और फ्रांस ने 30 नवंबर 2015 को पेरिश जलवाई सम्मेलन की दवरान की थी ठीक है और इसको इसका जो मुख्याले की बात की जा रही है यह आपको गुरू ग्राम हर्याणा में देखने को मिलेगा फरीदाबाद हर्या है कि गुरुग्राम हर्याणा यार ner की मो इसमा रसान के परिवतन द्वारा ठोस बाइव मास कट्छादन का요 मिस्तरन में रोपांतर की है, बायो मास्क गैसी करन, जीवभार गैसी करन को भारत में उर्जा संकट के धानिये संस्टेनेबल हलों में से एक समझा जाता है, इस अंदर में कतन सही है, नारियल आवरन मौंफली का चलका, धनकी भूसी का प्योग, जैवभार गैसी करन के लिए किया जा सकता है, बिल्कुल सही है, क्या है बिल्कुल सही है, नारियल आवरन मौंफली के चलके, और धनकी भूसी, द्वारा उत्पन गैस का उपयोग, बिजली पैना करना है, वाले जिनरेटर से, चोड़े उपयोग तरूप से डिजाइन किया गए, अंतर दहेंड, इंज इंधन और उक्सिजन का उपयोग बिद्धक पैना करने के लिए होता है, यह संबंदित है, यदि सुद्ध हाइड्रोजन का उपयोग इंधन की रूफ में होता है, तो फ्यूल सेल उत्पाद byproduct कि रूम में उस्मा एवं जल का उस्तायन करता है फ्यूल सेल में एक रसानी कपकिरिया के मात्यम से उत्पादन होता है नाकी देहन के मात्यम से बिद्धुत का फ्यूल से बिद्धुत उत्पादित होती है दिश्ट धारा डीसी के रूम में ठीक है दिश्ट धारा की रूम में तो इसे भी याद रखी है कथन ए कोईलादारित तापिये विजली घर अमल बर्सा में अंसर दाई होती है कारण आर कोईले के जल पर कार्वन की ओक्साइड उतसाजित होती है ए और आर दोनों आपके सही है किन्तु आर की का सही सपर्टिकेंट नहीं करता है ठीक है सल्फर डाय उक्साइड के लिए उत्तरता ही है कोईले में सल्फर की उपस्तिती सोक्षम जीव सोक्षम जयविक इनन कोश्का है माइक्रो वियत फ्यूल सेल उज्जा कतार निये सरो करती है इस जल का सोधन और विद्धुत उत्पारण के लिए अपस्षम जल सोधन साजनतों में इस्थापित की जा सकती है ठीक है जैव परिवर्टन ये सबश्टेट में उपलब्द रसायनिक उर्जा को सीधे विद्धुतिये उर्जा में परिवर्टित कर देती है सूक् ये बमनों को गरम पानी की पूर्थी करने के लिए लगू से चाई परियोजनाव हित्तु जल की पूर्थी करने के लिए सड़क व्यकास विवस्ता के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं भारत में जैविक डीजल के उत्पादन के लिए जटौफा करकास के अलावा पॉंग गामिया पनाटा पनाटा को भी एक उत्तम बीकल्प माना जाता है क्योंकि भारत के अधिकांस उसके चेत्रों में पॉंग गामिया पनाटा प्राक्तिक रूप से उत्ता हो पॉंग गामिया पिनाटा याद रखिए पिनाटा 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 की वीजों में प्लेक अमल होता है किस तरह की नाम होते हैं नहीं याद रखना पड़ता है समझ रहे हैं भूतता प्प्वी की भूर परपरटि में पाय जाने वाली इना हो तोड़ता है कि क्या कहला थी क्या कहला की भूतता प्प्तिए अफ्थै सैंग्र मुख्स सरौथ tu और पश्मी घाट गोदारी बरी वैसे और महानदी भी छेत्थ हैं इसके भूत आप ये उर्जादी ये भी अन्त्पूने अब के लिए सकति आप तक हैं तक ही राणव करते हैं तो कुछ इसके वर साथे हैं जो एक कूं 활मन अप लगर दिमाग लगाएज एक अच्छे से और नोर्मल नशे बात है अब जान्दा उसमें दिमाग भी नहीं लगाने की बात तो आपने solve कर सकते हैं, बस आपको थोड़ा दियान देने किया हो सकता हुए जैब मूल एस्फार्ट, बायो एस्फार्ट पर मूल सीमा सुर्की की फूरी चूट पदार्द के लिए इस पदार्थ का मत है। छूट भी मिली हुए है बाइवेसपाल्ट डामर का विकल्प है जो डामर आप लोग देखते हैं रोड पर विच्छाने की कामत जिसका निर्मान नभी कहनी इस रोतों से किया जाता है सबसे जानदा अभी आप देख रहे हैं हवा में तेती हुए सोसनिये सुख्चन कड़ों कारकार होता है कितना पांच माइक्रों से कम जलबाई यह उन सक्छे बायु गटवन्दन विविन्ने देशों नागरिक समाजों बाणिजी छित्रों का एक बैसे प्यर्यास है जो अल्फ जीवी जलबाई की दूसकों को निमनी कित कर पितिवद्ध है बायु की गुडवत्ता को बहतर बनाने यह तो आज आप देख र रसाएं लिपिश्टिक इसी साइस में सेतल पे ब्रॉमी नित बनस्तति तेल चाइनीज फासपूर्ट मॉनो सोडियम गिलोटा मेट एक तरह से आप सोजिए आपके शरीर के लिए नुकसान दाय होते हैं आपके लिए प्र भी आप लोग क्या कर सकते हैं यह प्रक्तिती में गटित होने वाली जैब निमनी करण पेक्रिया का ही संबधन कर पिदूसन को सवक्ष करने की तक्निक है जैब उपचारण बायो रेमिडेशन जैब उपचारण के लिए विशेष ता अभी कल्पित सूप्ष में जीवों को सर्जित करने के लिए उपयोग किया जा सकते हैं अनुपान से किजिरिंग का मानोजनित पर्यावण की दूसन कहलाती है एंथुप ईंथुप पोजेनिक बेपदार्थ जिनमें पिदूसन पहलता है कि दूसक जैब निमनी करण रहे थी दूसक मुक्ता परयावण में प्रिदूसक करते हैं मानोजनित, एंथुप पोजनिक पिदूसन के कारण, ठेक है, जब बिक्टित पिदूसक है, यह वाहित मल, ऐसी पिदूसक जो सूख में, जीवों जैसे जीवाणूं आदी के द्वाना समय के साथ, प्रक्किती में सरल हानिकारक, तक्तों में बिक्टित कर दिये जाते हैं, कहलाते हैं, जैब बिक्टित पिदूसक, कोईला पेटॉलियम डीजल आदी का दहिन मूल सरोत है, बायू पिदूसन का, इसे क्या होता है, बायू पिदूसित होती है, जब मानविये या प्राक्तिक कारणों से बायू मिंडल में, उपस्तित गैसों के न पिदूसा मानवजनिक सरोत है, बनगनी या प्रिज्वालाम की उदगार, जैविक पदार्तों के सडने गर्ण में से निकलने वाली गैस, जैसे सलफर डाय ओकसाइड, नाइटोजन के ओकसाइड इत्यादी आते हैं, प्राक्तिक सरोत की, और मानव सरोत में तो आप समझे जानते ही हैं आप लोग, फासलों को जला देना, समझ रहे हैं कही तरह के से बाहनों से भी तो आप देखते हैं, जैब अब घटनी ये पिदूसक हैं, सीबेज, प्रिकास रसाइनिक दूम कुहरे की बनने के समय उत्पन होता है, नाइटोजन ओकसाइड, नाइटोजन ओकस होता है, प्रिकास रसाइनिक दूम कुहरे का, नाइटोजन के ओकसाइड, नाइटोजन ओकसाइड, ओजन, ओत्री, और परकसी, परकसी एसी टिल, नाइटेर से बनता है, प्रिकास रसाइनिक दूम कुहरे से, प्रिकास रसाइनिक दूम कुहरे से, प्रिकास रसाइनिक किनके बीच अभिक्रिया का पईडाम होता है NO2-O3-Peroxyacetyl-Niteate की बीच सूर की पिकास की उपस्थिती में होता है ठीक है गरम सुसक और तीबस और विक्रियन बाले महानगरों में वाइमंडली हाइड्रोकरवन और बहानों बाविली सेयंतों से निकलने वाली नाइट्रोजन, ऑक्साइड, सूर की पिकास में अभिक्रिया करकी कई सारे दूतियक पिदूसक बनाती है जैसे ओजोन, फार्मिलडाइहाइड और परोक्सी एसी टिल नाइटेट आदी ठीक है यह सब ही आपके इन अभिक्रियाओं को पिकास रसाइनिक कहते हैं क्योंकि इन में दोनों में सामिल होते हैं सूर का पिकास और असाइनिक पी दूसर ठीक है आपक्सीजन वा नाइट्रोजन के मिलने से नाइट्रीक उक्साइड बनती है या गेस बाईू सामिलका नाइट्रोजन आ kids no2 नव्हजाद आःकसीजन सूर के तीप पिकास की उपस्तिती में ऑक्सीजन की एक अडू सिक्रिया करके बनती है बना लेती है ए ओजॉन याद रखिए क्या होता है कि यह ओक्सीजन आप सूच रहें ए ओक्सीजन हो गई और यह आप देखेंगे ओजॉन का सूच एक तरह से ओट्री को ओजॉन भी कहते है आप लो संताब मंदल में पाई जाती है पार ओक्सील मूलक या तो ऑक्सीजन की अड़ों से मिलकर ओजॉन बना लेता है या फिर नाइटोजन डायोक्साइड से मिलकर निर्मार करते है पैराक्स पैरोक्सी एस्टी एस्टिल नाइटेट का यह किलोरोफलास्ट को नपसान पहुंचाता है इस बज़े से पिकास अंसलेशन की समता एवं पहुत है कि विकास का विकास कम होता है या कोशिका में माइटो काइंडिया में होने वाली इलेक्टोन यात पिडाली को बादित भी कहता है या इन्जाइम पिडाली को भी प्रभावित करता है क्या PAN यानि कि पैराक्सी एसी तिल नाइटेट, P-A-N, भी बोलते हैं, इसके याद रखना इसके सॉर्ट नाम को, पूरा नाम इसको, मनोसों की आखों में बहुत जाना जलन, यह आखो तेजनाफ पैदा करता है, P-A-N, पैरा, सरी, पैरोक्सी ऐसी तिल, नाइटेट, ठीक है, P-A-N, तता ओत्री मिलका छ आप दूर तक का दिखना या ऐसा भी परस्तिती आती है, कई बार आप बहार चलाते हैं, गाड़ी चलाते हैं, तो आपको ब्रयोलम होती है, भारी ट्रक के आता है आप, नेरवाचन समाएं, पॉप संगीत, जैट ओडान में से अधिक्तम, दोनी पिदूसन का कारण है, इस डेसिवा, अनियोजी, उद्धोगिक विकास, अतितिक मोटर बाहनों का प्रयों, या अंतरिक दो सिफ्थ, बिमिन पिकार के बाहनों का अरिसन चलन योगदान देता है, धौनी पिदूसन करने में, धौनी गती से तेज चलने वाले जेट विमानों से उत्पन सोर को कहते है सौनिक बूम, सौनिक बूम को व्यक्त किया जाता है, मैक एकाई से, मैक एकाई में, जो बस्तुएं ध्वनी की रफ्तार से चलती है, उनमें उत्पन सोर को कहते हैं, मैक एक, सामन पर इस्तितियों में बातावन में फिदूसन, उत्पन करने वाली गयस है, कार्वन मोनो ओक जो की रंगहीन तथा अती बिसेडी होती है एक पिरमोग प्रात्मिक बाईू पिदूसक भी है ठीक है CO CO यानि कि बाईू मंडल में कम समय के लिए रहती है इसका ऑक्सीजन ऑक्सीकरन होता है CO2 में समझे रहे हैं गार्मोग उक्साइड एक दूतियक पिदूसक नहीं है सल्फर डाई उक्साइड बे बाईू पिदूसक जो पिदूसक रोज सीदे बाईू में मिलते हैं कहलाते हैं परात्मिक पिदूसक कहलाते हैं ऐसे बाई पिदूसर्ण जो पराथ में बाई पिदूसर्ण तता साधारन बाता बढ़नी है पदारतों की किरिया के फ़स्रूप उत्पन होते हैं यह जाने जाते हैं दूतियक बाई पिदूसर्ण के नाम से pan परोक्सी एस दिल नाइटे जयाएं अउजान और आपके अच्शार ऊप्सन आपके पिता पिदूसर्ण के एक निट्रोजन के ऑक्साइड कार्मन मोर्णो ओक्साइड यह आपके परातमी पिदूसर्ण के आते हैं यह आपके पंचार ओप्सन आप से पूंचेगा परातमी पिदू सकें या दुद्यक पिदू सकें, तो आपको बताना होगा, ठीक है, अधूरी पिज्वलन के कारण मौटर कार, एवं सिगरेट से निकलने वाली रंगीन गैस है, कार्मन मोनोकसाइड, यह रक्त की हीमोगलोविंग के साथ किरिया करके इस्थाय विक बना लेता है, जिससे हीमोगलोविंग ऑक्सिजन को उत्कों तक नहीं पहुचा पाता है, यह मानावसवास के लिए देख, हानिकारक होती है, यह कार्मन मोनोकसाइड, और आप देखिए, सिपरेट से भी निकलती है, पर भी हम लोग पीते हैं, सबसे वड़ी ह हैरानी की बात तो मुझे तब होती है, जब उस पर लिखा है, चेताओं नहीं दिए, फिर भी हम उसे यूज करते हैं, बताईए, वही है कि आप से कहा जा रहा है कि आप पढ़िये, पढ़िये, बना आप फैल हो जाएंगे, और आप ऐसा ही करें, तो फिर किसकी अलती है, यह अलग बात है कि लोग अलग किसी ना किसी पर डाल देते हैं, या तो पेपर पर डाल देते हैं, कि पेपर कठिन आया था, या मैं इस कारण से नहीं पढ़ भाया हूँ, और देखिए, आपकी जिंदगी सतसिज सफलता, कभी बहानों से जिंचलती है, यह बहाने देकर आ दाहनों में पेटोल की जलने से धातु बायू को पिदूसित करती है, लेड, इंजन में नौकिंग, रोकने के लिए प्युक्त किया जाता है, लेड को, बच्चों में दिमार की विकास में आधा, बाधा पहुंचाता है, उनके बुद्धी लद्धी लेवल को गटाता है, यानि की आईकू, आईक्यू को, और वैसकों में हिदय वासुचन संबनी बीबारियों को उत्पन करता है, यह है लेड, बाई पिदूसक में से जो रख्त धारा को दूस प्रभावित कर मौत उत्पन कर सकता है, कार्मन मोनोकसाइड है, बाई पिदूसक ऑक्सीजन की अपे आप ऑक्सीजन होने पर भी सांस लेने में हमें कठना ही होती है, गोटन महसूस होने लगती है, यह कार्मन मोनोकसाइड के कारण देखा जाते है, इसलिए आप से कहा जाता है कि जब भी किसी रूम को रूम में बैठे हैं, और आप अगनी जला रहे हैं, आप हाथ सेखने के लिए भी कभी-कभी ठंड में, तो आप गेट खोलकर रखिएगा, क्योंकि अगर आप रूम बंद रखेंगे तो आप गोटने से आपकी मौत भी हो सकती है, गोटने से, ठीक है, ओजोन हाइड्रोजन सलफाइड, कार्बन डायोकसाइड और कार्बन मोनोकसाइड, मैसे जो आप लोगों से इतना ही कि हमेशा इतनी तो रूम में जगह रखा करिएगा, खुली हमेशा रखिएगा, कि अगर गैस वी लीक होती है, आपके रूम की, तो वो निकलती जाए, ठीक है, इतना मदलब एक खिड़की आप ले सकते हैं, कि वो हमेशा खुली रहे, कोई नुकस दिकलती में पायाने वाले उत्पन appreciation है, जो उत्पन होता है, बैड रॉपक से, आर्सयनिक के लगाता है, शंपरक से बीमारी हो जाती है, बिलेक पूट, एक कई बार आपका पूंच लेता है, कि बिलेक पूट रो, बीमारी किससे होती है, आर्सयनिक से, या पूंच लेग आपको बताऊं तो 7 अपरेल 1948 को इसकी इस्थाफना की गई थी और 7 अपरेल को आप जानते हैं कि विज्द, स्वास्त, दिवस भी मनाया जाता है धान का बուदा बेतर आवसुसक माना जाता है आरसेनिक का बहू जल के ज说 Findries अंआज में पहुँचता है औो स्वाविक हो जाती है और वरख करयो टिओं मिल्दा-फिदू-शजल पिदू-शण और वाई-व्रीवित त्हे ती नहीं आपकी पिदू-शण होते हैं और वरक क्या है और वरक आजकल इसलिए कुछ जादा ही बीमारियां बढ़ चुके हैं क्योंकि हम देख रहे हैं कि खाद हम लोग लाते हैं कौन खाद आजकल वह वरवाला खाद यूज नहीं कर रहे हैं आप लोग आपने देखा है बना बना आया राय और वरक तो उसमें देखते थे कि वो आप लोग अभी देखते होंगे कि उसमें इंजेक्शन लगा दिया जाता है चोटी सी हो तो आप देखेंगे सुबह तक वो इतनी बड़ी हो जाएगी खाने सब्जी बनाने लेकिन एक समय आप देखते थे कि ताजी-ताजी खाया करते थे तो उस समय की बात लगती ठीक है आज आप देखिए आधिकतर सब्जियों में आप देखते कुछ ना कुछ इस तरह की प्रियूग किये जाते हैं नुकसान है हमारे लिए अकालवनिक वोसक जैसे फॉसपेट नाइटेट गुलकर जलिये फारिस्तित की तंत में आ जाते हैं या जलिये फ पिदूसंट होता है चमडा उद्ध्योंग से जल पिदूसंट मर्दा पिदूसंट के लिए प्रिमोhouप से यही उद्ध्योंग उत्तर जाए है चमडा आपने देखा होगा कि अभी कानपोलु में सबसे जांदर चमडा फेक्ट्रियां लगी होई थी इसके कारणा आते दे इन रागिक द्वारां बाईव की दूसरं के कारण होती है, नाइटेक्स, नाइट्रोश ओक्साइड और सल्फर डाय ओक्साइड के कारण, सामानता ऐसी वर्सा जिसका पी एच मान 5-6 से कम हो कहलाती है, इस में आप देखते हैं. अगर साथ है तो ये उदासी होता है, 어떻게? आप को बताना है मानवों कि कुन जो हमारा रख थे इसका पी एच मान कितना होता है, क्यमकि हम लोग पिछले दो-तीन बार देख़्ूकर गे लोलोजी में भी देखा था ह। केमिस्टिरी में भी हमने कई वार देखा था ठीक है तो आप नीचे लिखिए प्रक्किती में होने वाली विवेन क्रियाओं के पर सुरूप उत्मन सल्फर डायोकसाइड और नाइटर्ट ऑक्साइड गैस बायूमंडल में पहुंचकर ऑक्सीजन और बादल के जल के साथ रशाइने का क्रिया पर क्रम सा सल्फियूरीक अमल नाइटर्ट अमल बनाकर बरस सब आईबंडल से पीतफित पिधर इस्थाना अंतित हों का जमा होता है सुस्कुत के रूप से मरोस्ता छेत्रों में सस्कुत से निच्छेवं का अनुपात उच रहता है कि वहां पर जाना होता है सुस्क जमा Oui ठीक है में अम्ली वर्षा अम्ली को हीरी आ अम्ली धुनको समलित रूप से कहा जाता है अमले निच्छे अमलबर्सा के लिए उत्तरदाई गयस हैं नाइट्रिस ओकसाइड और सल्फर डायोकसाइड और दोगों एवं यातायाद के ओकरणों से निसरत नाइट्रिस ओकसाइड और सल्फर डायोकसाइड जैसे गयसे बायूमंडल में इस्थित जलवास से पिती करिया करकी सल्फियू पर सलफर के उस सजन में कमी का प्रियास किया जा रहा है हैल सिंग की प्रोटोकॉल 1985 किता है याद रखे कई बार पूच लेता है हैल सिंग की प्रोटोकॉल कब आया था 1985 में और हैल सिंग की प्रोटोकॉल किसे संबंदी थे तो इस सलफर के उस सजन में कमी करने से संबंदेत है, ठीक, मतुरा की तेजसो सोधन सालाओं से उस्सा जन, SO2 से एक उत्पन अमलाबर्सा छती पहुंचा रही है, ताजमहल की संध्र को, ताजमहल आप समझ रहे हैं, तही बार आप लोग यहाँ भी जाते हैं, ताज महल, ताज महल पर अमलबर्षा से जने थानीकारक प्रभाव को रोकने के लिए भारासरकवारत द्वारा विक्सित किया गया, ताज ट्रैपीजियम, जॉन, एसोटू को क्रेकिंग गैस भी कहते हैं आप लोग, क्योंकि यह लगाता रे पत्थर पर विभाहित की जाए तो पत्थर हो जाता है, छत बिच्छत, समझ रहे हैं? अधिक अमलबर्षा की कारण अमलबर्षा की हाइड्रोजन, आयन और मिर्दा की पोसक धनायन के बीच आधा आयोकसाइड और नाइटर आकसाइड, अमलबर्षा होती है बादल के जल और सल्फर डायोकसाइड प्रिदूसकों के मद्ध पितिक्रिया की फल्षवरोग, आपको अमलबर्षा देखने को मिलती है, समगुधारी वेक्षों के घनेक के नोपी में पत्तियों के भूरे या लिए उत्तरदाई होता है अमलबर्षा के निच्छे, अमलबर्षा से कम हो जाता है, मिर्दा के बिये के पीएचमाद, bzw. जहरी धातूँकूंकी पराक्तिक रशानी के योगरं कों से तोटने में मदद करती है ये धातूपी ने योग जल और मिर्दा में र्येस कर दोस पानी पीया करेगा जितना अधिक से अधिक हो सके आप लोग जब सुबहे उठते हैं तब भी आप लोग पी लिया करेगा फायदे मंद होता है आंगी बढ़ते हैं हम लोग क्या है बायू पी दूसन से संबंधित नहीं है यू ट्रोपिकेशन जल में जब जैबिक और अजैबिक दोनों पिकार के पोसक दत्तों की बिड़्धी हो जाती है तो इस गटना को क्या कहते हैं सो पोसन अच्टितिक पोसकों की उपस्तिति में सहवालों कभी कार स्टेजी से होने लगता है यसे क्या कहते हैं सहवाल बिलून एवेश्ट रस हाइवर से घरे बातावड में जानने दे रहने से भोता है एसवेट प्ष्टोसिस एसवेट स्टोसिस फिलाई एस का एक पिदूसक दहन उत्पाद है जो जलाने से पराप्त होता है कोल यानि की पत्थ है कि कोईले को कोल की दहन से उत्पन पिदूसक है फिलाई एस कोईला अधारित ताब विद्दुद घरों से उत्पन होने वाले इस सूख चिम फाउडर से जीवों में होते हैं सोशन समंदी रोग, सास लेने समंदी रोग याद रखे यह नहीं कहा जा सकता है कि आप इतना पढ़ लीजे आपको कोश्चन्स आ जाएगा आप लोगों खुद मेहनत करनी पड़ेगी, मुझे नहीं लगता है कि आप लोग टीचर के बरोसे बेटें अगर कोश्चिंगों के तो आपका सेलेक्शन हो पाएगा मैं कभी नहीं कहूँगा यह बात, आप कितनी भी वी आईपी कोश्चिंग ले दीजे, कोश्चिंग के भरोसे आपका सेलेक्शन हो जाए यह मैं कभी नहीं कहूँगा और मैं तो इतना कहता हूँ कि कोश्चिंगों का एउगदान रहता है बहुत से बहुत 5-10% और 90% एउगदान आपका स्वय में रहता है समझ रहे हैं तो यह याद रखिए अपने दिमार में बैठा लीजे फिर आपके बहाना बना रहते हैं हमें भी आईपी कोश्चिंग नहीं मिलिए तो कोश्चिंग का कोई मतलब नहीं है जिस भायू से मिलने में मिलने से रोपने के लिए इलेक्त, इस्ट्रैटिक आउच्छेपक या अनकर्ड निस्यंदल उपकरिण का प्रियोग किया जाता है फेलाईए यहाण ग्रेन मख्ला समंदित है धौनी पिदूसर से ग्रीन मखला सम्मंदित किसे धौनी पिदूसर से विसाल कारे हरे पौधे अधिक धौनी पिदूसर बाली छित्रों में रोकित किये जाते हैं क्योंकि उनमें धौनी तरंगों को आउसोसित करने की चमता होती है धौनी पिदूशन को नियंदित करने वाले एक हरे पौधी कहलाते हैं, ग्रीन मफलर कहलाते हैं, एक धौनी पिदूशन को आउसोसित करते हैं, ठीक है, बोपाल गेस तरासदी मेथाइल आईसोसाइनाइट, मेक साव की घटना हुई थी, 2-3 दिसंबर 1984 की बास से, याद रख बोपाल में, यूरीनेम कारवाइट फैक्टरी में, जो गेस रिस गई थी हुए है, मैथाइल आईसोसाइनेट, ठीक है, बोपाल गेस तरास्ती में, जिस गेस के रिसने पर, बड़ी परवाने पर मिठी हुई थी, यह है M.I.C. जिसे आप लोग मिक कहते हैं, ठीक है, बीवार रोग भी लगा दी जाती है, फिर भी हमारा हम लोग देखते हैं, यूज होती रहती है, तो जागरोगता की कमी, या हम लोग इतने एक तरह से विवकूप हैं कि हम लोग मानते नहीं उस बात को, मुलता कारवन एवम हाइड्रोजन के अड़ों के मिलने से बनता है, या एकिलीन C2 H4 का पॉलीमर बहूलब होता है, पॉलीथीन, क्या पॉलीथीन, इसकी कोज 1903 में, इटली के रसायन सास्त्री, गिलियो नत्ता और काल जिगलर जर्मनी ने की थी, इन्होंने सरपितम देखा की कारवन और हाइड्रोजन के कड़, आपस में एक सेंखला बनात इसकोज के लिए गिलियो नत्ता और काल जिगलर को 1963 में रसायन का नोगल परुसकार भी दिया गया था, यह है पॉलीथीन, क्या है पॉलीथीन, ठीक है, त्रयाव का वस्तु जो जीवानों से नष्ट नहीं होती है, पिलास्टिक नहीं होती है, इसलिए कम कहते हैं कि पिला जैबिक पिकरम द्वाराब घेटित हो जाते हैं, कहलाते हैं, यह कहलाते हैं, जैब निमनी करण, सेग्रेट का टुकडा, चमडे का जूता, फोटो फिल्म और पिलास्टिक का थेला, मैंसे किसके 6 होने की सबसे अधिक समय लगता है, पिलास्टिक का थेला, ठीक है, पिदूसर की जैबिक सूचक का कार करता है, लाइकन, यह बाई पिदूसर की जैबिक सूचक का कार करता है, लाइकन, यह कई बार बूचा चाहिए, सेवाल कबक के द्वारा होता है, लाइकन का निर्मा, बाई पिदूसर का सबसे अधिक प्रभाव लाइकन पर पढ़ता है क्योंकि यह होते हैं, संबेदन सील होते हैं, भायू के पिदी, ठीक है, पिदूसक संक्यत पौधा है, लाइकेन, लाइकेन सबसे अच्छे सूचक हैं, भायू पिदूसन के, जैविक ऑक्सीजन आवसकता है, VOD, एक पिदूसक सूचकां के, जली ये वाताबाड में, VOD का प्योग भी इसी के साथ बढ़ जाता है, इसके फल सवरूप मात्रा भट जाती है, गुली ऑक्सीजन की, इसकी गुली ऑक्सीजन की, कुछी साहनसील प्रजातियों के जीव तता, कुछी कीटों के डिमब है, ये बहुत अधिक पिदूसित, या फिर कम DO वाले जल में, जल की सैड़ी में, किसी जल चेत में BOD की अधिकता संकित देती है, कि उसका जल सीवेस से पिदूसित हो रहा है, ये आप देखते थे कुछ समय गंगा में भी इस तरह है कि आप पिदूसित देखते थे आप लोग, काफी तक इस पर गंड्रोल की जागया है, नदी में जल कि निर्धारन के लिए घुली हुई मात्रा मापी जाती है, ऑक्सीजन से, गंगा नदी में BOD सरवादिक मात्रा में पाया जाता है, कानपूर और इलावत की मत, काफी याद रखी पहले क्या होता था कि नाले आपकी सभी आते थे और गंगा में डारेक्ट छोड़ दिये ज पर छुकी है जैभ उपचारन से ताथ परिघू जीवों द्वारा पर्यावण से बिशले पदार्थों का निशकाशन करना इसके द्वारा किसी बिशेस स्थान पर पर पर्यावणी पिदुसेन, पीदुसकों की आनिकारग प्रिभाव कू समाप किया रखी या जैभ रसान यदि पिदूसक पदार्थ को किसी अन जगे पर ले जाकर इस तकनीक का प्रयोग किया जाता है तो इसे क्या कहती है बाहे स्थाने जयवुचार जयवुचार ठीक है पिदूसकों को जड़ों बद पत्तियों में संगीत कर जयवुचार की किरिया कहलाती है फाइटोनिसकर्श अधियुचार जाता है बारत की साथ राज्यों जैसे पश्चे मंगाल जारकन बयार उत्तरप्रेश असम मड़ीपुर छत्तीजगड के राजिनन्द गाव में भूमीगे जल अत्यदेख प्रभावित है ये अरसनिक पिदूसक के कारण भूजल में आरसनिक की अनुमे सीमा दस माइक्रोग्राम पिती लीटर तक चैनो बिल दुरगटना समंदित है नाप की ये दुरगटना से जो उसमें चैनो बिल इस्तित परवाडुचित में नाप की ये दुरगटना हुई थी ये आपकी 26 अपरेल 1986 को बिल इस्तित होते रेडियो एक्टिव निकलाइट्स से उत्पन होने वाले विकरन सरोथ हैं ये आपके रेडियो एक्टिव पिदूसन का बिकैणों के प्रभावों से जीवों के अनुवासे कुणों पर भी पढ़ता है हानी कारक प्रभावों जैवेक रूप से अवगट पारा मरकरी ये जल पीने से क्या होता है मिना माता रोग होता है या आप से अगर पूछे कि मिनामाटा रोब किसके कारण होता है पारा यार मरकरी के कारण वर्स 1987 से इस अधिनियम में धौनी पिदूसन को भी सामिल कली आ गया है भाई पिदूसन एवं नेंटर अधिनियम 1981 के तहट भारत के सरवादी पिदूसिंद नहें कर रहे जनवरी माय में उत्पन मौसमी कारण था जो उत्तर भारत में आसादन टंड का कारण बना ला नीन ला नीन ठीक है अपने पिदूसकों के कारण जैवेक मरूस्तल कहलाते हैं दामोदल सरसों के बीच के अप्स मिश्रक के रूम में सामानता निमलिकित में से किससे प्रयोग में लाया जाता है यह है आर्जी मॉन के बीज, आर्जी मॉन के बीज, आर्जी मॉन मैक्सिकाना, मैक्सिकों में पाई जानी वाली पोस्ती की एक पिल जाती है, सरसो की देल में इसकी मिलावट से महामारी फ्यल सकती है, डॉक्सी नामक, इस डॉक्सी नामक महामारी से फ्यल सकती है, इससे नु सकते हैं ज्वारनद मुक्सी पोस्तकों का प्रसाओं मांसून में मुमी से जल्बवाए और समुद्रों में उत्परवाए इस सभी कारण इसके हो सकते हैं ACI भूरा बादल दो अधिकांस था फैला था दच्छेड एसिया में कहां दच्छेड एसिया में ACI भूरा बादल उत्पन हुआ होता है वाईप फीदूसण के कारण किसके कारण बाईप फीदूसण के कारण एक कथन है आपका जाड़ी की रीतूँ में दिलनी वाईप फीदूसण को इस तर रहता है रहता है ना रा instal प्रसाव है और रख्त कैंसर होने की संभावना होती है रेडान機क कारण रखिये इस घ्स को घहरेलू बायू सब्सक्राइब नुट्रे रौभत्रे चेहरेलू पित्य वर्स स्थिल्पा phones ओने को कहा जाता पिदो सकते कार्बन मोरोन ओक्साइड और बेंजीन स्वास में सरीर में स्वास अदवक खाने में पहुंच चा सीसा लेड़ स्वास्त के लिए हानिकार के पैटॉल में सीसे का प्रियोग दीबंदित होने के बाद से अब सीसे की विशाक्तिता उत्पन करने वाला सुरूत है पिगलन एकाईया और प्रेंट इनमें अभी भी उपयो होता है घरों में पोताई के लिए इस्टिमाल किये जाने वाले प्रेंट में आसुरुक्षे जिस्तर तक हो सकता है सीसे की मात्रा मनुसके के अंद्रिये तंतिका धंत और मस्तिस को नुकसान पहुंच सकता है किस सीस तस स दूल ए फैंबडे को प्रभावित करती है सीसा को भी प्रभावित करता है पारा उदय को प्रभावित करता है कर्बन मोनोकसाड रखते धाराओं को प्रभावित करते है एसबस्टर्स जहरीला बदार्थ है इसकी धूल से हो सकता है फैंपड़ों का कैंसर किसका फैंपड़ों का कैंसर पारे की विसाक्तिता से उत्पन होती है उदर संबंदी समस्यां बीमारियां ठीक है यह आपके फिदूसक हो गए यह पिरभाव हो गए कार्बन मोनो उकसाइड लीवर और किनी को चती पहुंचाता है नाइट्रोजन के उकसाइड यह आपके कैंसर होता है दूल कर एक स्वांस समंदी यानि की सांस समंदी रोग होते हैं और सीसा एक यह नर्वस सिस्टम को भी पिरभावित करते हैं ठीक है रक्त में गुलकर कोस् कार्बन मोनो उकसाइड मानो सरीर में कैंसर उत्पन कर सकते हैं नाइट्रोजन के उकसाइड नाइट्रोजन के उकसाइड बारत में इस पात उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द आमलबरसा में से बेर देश जो सरवादिक पिरवावित होते हैं कनाड़ा और नौर्वे, कनाड़ा और नौर्वे, जर्मनी तथा यूनाइटिक के इंगड़म, मैश्थित मिलों से उस्थाजित एसो टू, और नाइटोजन के ऑकसाइड के कारण में अतितिक आमलबरसा होती नौर्वे और स्वीडन में, ठीक है, अमलबरसा को कहा जाता है, जील, कातिल, लेग, किलर, चेंज आपान, नौर्वे, सहिप्तराज, अमरीका में से, जिस देश में सरवादी कमली वर्सा होती है, यह हैं नार्वे, क्या है नौर्वे या नार्वे, अंतराष्टी है, अमल अकसाइड, CO2, नाइटोजन के अकसाइड, N2O, सलफर के अकसाइड, यह सभी इस से पराप्त होते हैं, ठीक है, ओटसरज, इनन के रूम में कोईल का उपयोग करने वाले सकती सेंदों से पराप्त, फिलाई येस के संदर में सही है, फिलाई येस का उपयोग भवन निर्मा ठीक है, कोईला अधारी बिद्व सेंदों से बिद्व उत्पादम के फल्सरू, उत्पाद के रूम में पराप्त होता है, फिलाई येस, क्या होता है, फिलाई येस, येस सूप च्मपावडर होता है, जो बायू के साथ दूर तक यात्रा करता है, और इसमें सीशा आर्षन एक कौपर जैसी जहरीली भारी धातुओं के कारण कडबी होते हैं, फिलाई येसमें, अनाजों और तिलनों के अनुपयोत, रख रखाओ बंडारन की पैडाम सुरू, आविसों का उत्पादन होता है, जिन्हें एफला टॉक्सिन के नाम से भी आप लोग जानते हैं, जो स एफला टॉक्सिन, एफला टॉक्सिन में एक कैंसर जनक पदार्थ होता है, जो उत्वन करता है, ये अकृत कैंसर, ठीक है, लिवर कैंसर, बाई पदूसन को रोग थाम कि ये अंद्रिय विदी नहीं है, साइकलोन डिवाइडर, नहीं है, कारखानों की चिमनियों से निसक् पदार्थों को अलग करने के लिए प्रयोग किया जाने वाले बिशिष्ट फिल्टर को कहते हैं, बिक फिल्टर, बैक फिल्टर, बैक फिल्टर, ठीक है, पचास माइक्रो मीटर से कम व्यास बाले पदार्थों को पितक करने के लिए प्रयोग किया रहता है, बैक फिल्टर अब आपको दे देगा option, रेडियो धर्वी पिदोसन से सम्मन सही कतन चुनना है आपको, और आप इन तीनों कतनों को याद रखिए दो, ठीक है, वन डेक जाम में तो पूछेगा, साथ में सिविल सर्विस में भी पूछ सकता है, यह तेली है, पंग, और विखरे हुए तेल क के उप्चार यह तो पारस्तित की अनुपूलन विक्सित प्रवद्वी की है, आयल जैपर, यह आप देखते हैं, जब टैंकर का दोगटना गरफ्त हो जाए, समुद्रों में, महासागरों में, तो हाँ इसका उप्यों करते हैं, आयल जैपर, वाइल जैपर यह एक बेक्ट की तरह के से जीव होते हैं, आप ओधे भी होते हैं, जो इसका उप्यों कर लेते हैं, ऑक्सीजन में बन देते हैं, अंतराष्टी समुद्री संगेठन का मुख्याले कहा है, यह लंदन में, यह सर्क्तराष्ट संग की विशेज एजेंसी है, जिस पर अंतराष्टी नौबा अगर आपको विश्तार से पढ़ना है, तो पढ़ा दिया गया है, मुझे तो लगता है कि मैंने काफी कवर कर दिये, और आपको लगता है कि कवर नहीं हुआ है, उसमें आप देखकर, आप बताइए वो भी हम कवर करवा देंगे, जैब सौचल है, फिर्णाली में जैब सौचल है पिडाली में पानी को टैंक में जवा करने कर उसे किलोरीन की मदद से साब कर दिया जाता है, जबकि गैस हो जाती है, बास्पी के, गैस यानी की वड़ जाती है, बास्पी में बदल जाती है, भारत में कुछ भागों में पीने के जल में फिदूसर किरू मे पाई जाते हैं आर्सेन एक फिलो फिलो राइड और यूगरेनियम ये सबी नौक नी सल लक्षण उत्पन होता है फिलो राइड की दूसर से येकपी पानी में अल्प मात्रा में उपलग्ध होता है जो की मसल उड़ों और दांतों को संरक्षण संरक्षण पिदान करता है फिलो रोसिस नामक रोक का कारण भी बनता है फिलो राइड को गहन करने के पैड़ाम सुरू संभावना बढ़ जाती है कूबड पीट की कि पिलो राइड संग्राण केल्सियमी पादप पिलोवक की बिढ़ी और उत्तरजीवता पितिकूल रोप से प्रभावित होती है प्रवाल वीती की बिढ़ी और उत्तरजीवता पितिकूल रोप से प्रभावित होती है कुछ प्राड़ी जिनके डिम्बप पादप पिलोवक यह होते हैं, उत्तर जीविता पिदेखुल रोप से प्रभावित होती है, महासागरों के अमलीकरन के कारण, CO2 के लिए एक भंडार ग्रह की तरह कारण करता है, समुद्ध, क्या समुद्ध, यूरो उत्सरजन नियम, उत्सरजन के मानक और ये वाहन से उत्सरजन के लिए सीमा निर्धारित करने की पेकेज फिदरसीत करते हैं, इसके अंतरव्यत अच्छा देते, कार्मन और ऑकसाइड, हाइड्रो कार्मन, राष्टिये, सरी, नाइट्रोजन ऑकसाइड, याद रखें, आप लोग इन्हें यूरोपिय मानक भी की नाम से जानते हैं, और बी-एस-3, इस तरह की बी-एस-6, इस तरह की आप जो मानक सुनती हैं, वो यही हैं, ठीक है, इनका नाम भारत में, बी-एस-6, अभी आप देख रहे हैं, सभी गाड़ी बी-एस-6 आनी 1992 में, यूरो मानक एक, और वर्स 1997 में लावू हुआ था, यूरो मानक सेकंड, ठीक है, बाहनों से निकलने वाली विदूसक को नेंतित करने के लिए, चर्णवद रूप से, यूरो मानकों को भारत में क्रियानवित करने की प्रिस्तुत्ति की गई थी, यह मासे यलकर सम्ती सम्ती को याद रखना, सौक्ष परिवान पर अंतराष्टी परिशन ने भारत को इस बात की चूट दी है कि वर्स 2020 से, यूरो 5 के बदले, अपना सकता है सीधिक यूरो 6, और यह किया भी है, आप देखते हूँ है, यूरो सेकंड मानक भारत में लावू किये गए, एक अप पर की मातरा होनी चाहिए, 0.05% यूरो नार्म्स, 140 बहानों में एक गैस उत्सरजन की मातरा की सीमा निश्चित करते हैं, यह गैस कौन सी है, कार्मन मोन ओक्साइड, कार्मन मोन ओक्साइड, हमारे देश की सहरों में बायू गुडवत्ता, सूचकान का परिकलन करने में इयर क्वाल्टी इंडेक्स, सहरों में बढ़ती बायू पिदूसन को रोकने के लिए परियावण, और बन मंत्राले द्वाना राष्टी यह बायू गुडवत्ता सूचकांग जारी किया गया था, पहली बाग, यह आपका सत्रे एक्टूबर दोजार चौदर को, यह सूच बाहरत अभियान किता है, बाहानों में उचाजन कार्वन लौन उक्साइड को कार्वन डाय उक्साइड में परिवधित करने वाले उथ पेरक परिवधन की स्रेमिक डिस्क इस्तरीत होती है, पहले डियम से, पहले डियम से, ठीकर, यह आपका कथन है, एक मेड़दा जवी करता है। और वरक्त्रइटक नासी, केटनासी, सात्रफि के प्रत्रफ्रत प्रत्राक्तिती दोके। आपने लुगों को दोकॉइस नुकसान पहुंचाते हैं। तो इस बात कहमेंचा याद रखा परिए तो मुझे लगता है बहतर है। भारत में जिस महानगर में वार्षे पिती व्यक्ती सरवादिक ठोस अपसिश्टोथपन होता है दिल्ली, आप जानते हैं गनियाबादी रहती है इसलिए होता है, कई घरेलू उत्पादों जैसे गद्दों और फनीचर की गद्दियों, अब होल स्ट्री में ब्रोमी एक कुछ चिंता का विसाय क्यों है उनमें परव्यावण में निमनीकरण के पिती, कुछ पिती रोधकता है और भी मनुस्थों और परशुओं में संचित हो सकते हैं इसके कारण ये चिंता का कारण है तो रसायनिक जैविक और फोटोलेटिक फिक्रियाओं के द्वारा पर्या हम अभी समय द्वारा कुछ चिर इस्थाई कारवनिक विदुसक की सूची में सामिल है ब्रोमीन युक्त जुआलामंद को ठीक है बिभिन उत्पादों के विभिन बिनिर्माण में उत्योग द्वारा पियुक्त होने बाले कुछ रसानिक तत्तों की नेनों कड़ों की बार जल सरक्षन से भी समंदित कुछ मात्पूर कुष्चें से इने भी देख लेते हैं जारखन राज गंगा नदी सरक्षन प्यराधी के अंड गठन हुआ 2009 में जल पीदूसर निवारन और नियंतर अधिनियम लाग हुआ 1994 में इसी याद रखना है आपको जल पीदूसर निव जविक संसाधन नहीं है 12 सरकाद वारा केंद्रिय गंगा प्राधी करण का गठन किया गया था कई बार पूच चुका है मंतरालाय बनाय दिया गया था अब जो भी जल से संबंदित जो भी समस्या होगी इसी मंतराले के ते आएंगी नैशनल गंगा रिवार बेशन अथोरिटी की स्थापना की गी थी फरवरी 2009 में केंदरी वजब 2014 में संबंद गंगा सरक्षण अभियान कुका गया था नवामी ग गंगे राष्टी गंगा नदी बेशन पर आधिकंड का गटन किया गया था फरवरी 2009 में एनगी बी आर ए यानि कि राष्टी गंगा बेशन पर आधिकंड कल अख्षे कि गंगाव को इसमें प्रभावित होने बाले और दोगी काफसिट और आसोधी सीवेश चलसी मुक्तर कि दिला दें बर्स 2020 तक पर आपने देखा हुआ यह भी आपने सुना था कि इतना इस प्रोजेक्ट पर इतना पैसा हुआ कि इतने वे एक नई गंगा निकाल देते इस तरह की खबरें भी आप लोग सुनते रहते तो यह तो आप नॉर्मल सी बात याद रखना चाहिए कि ह हमारे देश में इतना पैसा खरच होता है लेकिन फिर भी उस काम को सक्सेज कम ही मिलती है समझ रहे हैं बर्स 2009 में भारत ने सौच गंगा के लिए स्थाबित किया था राष्टिय गंगा नदी तढ़टी परादीकन जिस पर्यावण को जल पुरुस के नाम से जाना जाता है राजिंद पुरिस सार राजिंद सींग इसे नाम को याद रखना है राजिंद सींग को पर्यावाण भिद्न एक तरफ के नाम से आप लोग जानते हैं तरउन भार संग नेम गयर सरकारी संगटने की चेर में हैesta में राजिंद सींग कठोर एवं मॉमी पर्ण, लगू पर्ण, पत्वा पर्ण गीनता पर्ण की जगट कांटों में रेगस्थान में पाई जाने वाले पौदों की पत्तियां जल हनी को रोकने के लिए प्रा बादल जाती हैं कांटों में गंगा नदी डॉल्पिन की समिष्टी से हिरास के लिए स्तीकर चोरी के अलावा और क्या संभव कारण हैं नदियों पर बानो बराज्यों का निर्माड सहयोग से मचली पकड़ने के जालों में फस जाना नदियों के आसपास के फसल खेतों में संसलिष्ट और बरखों और रनिक्रिसी रसायनों का इस्तिमाल इसमें जो भी रसायने हों हुएं आप सोची इपिने हो हुएं बुजा के आपकी नदी में मिल जाएंगे इन्हें रेड लिस्ट सुची में संकट ग्रस्ट बढ़ में सामिल किया है गंगे टिक डॉल्फिन को कई डॉल्फिन सहयोग से मचली पकड़ने वाले जाल में फस जाती है इसे कहते हैं बाई केच गंगा नदी डॉल्फिन का विज्यानिक नाम है फिलाश्टे निष्टा गंगे टिका गंगा नदी डॉल्फिन सरक्षंड कारकरम आगम किया गया था वर्स 1997 में भारत का राष्टी यह जल्जीव है डॉल्फिन किसे क्या है डॉल्फिन है आपका भारत का राष्टी यह जल्जीव यह अधिराश्टी जल मिसन सही रंग से और भूरता लागू किया जाए तो देश पर उसका क्या प्रभाव देखने को मिलेगा यह आपको देखने को मिलेगा कि सहरी चेत्रों की जल आवस्तक्ताओं की आजिक आपूरती अप्षिष्ट जल के पुनर्चक्रन से हो सकती है ऐसे समुद्री तटिये जल सहर जिनके पास जल के आपरयाप्त पे कलपिक्स रोत हैं कि जल आवस्तक्ताओं की आपूरती की जा सकती है ऐसी समचित प्रोधगी की बेवार में लाकर की जा सकेगी जो समुद्री जल को प्रयोग लाइक बना सकेगी लेकिन नयाद रखिए कुछ तो हमें अपनी तरफ से यह उगदान देना होगा आप लोग देखते हैं जब आपके पास पानी होता है तो आप भर-भर के खराब करते हैं और जब नहीं होता है आप लोटे के लिए तरस जाते हैं यह हम अपने जिंदगी में भी देखते हैं आरम की गई थी इस कारीयो दिना का एक भाग है राष्टीय जलमिशन वाटर फ्रीवेंशन एड कंड्रोल ओ पॉलिशन सेस BEN लाउग किया गया 1997 में आपसे पूछे कि water सेस Kath कभ लाउग किया गया 1997 में चयन्ड़ी कान पॉुर कोलकाता मुंबई में से पेजल की चंख्या सं वोधी करन पनालियों में प्रावेगणी अर्टा वाइलेट यूभी विक्रन की भूम क्या है, या जल्मे पुस्थि नुकसान दे जेव सूपच्म जीवों को निसकरिये अनश्ट कर देती हैं के विकरन एक पेकर का है, विद्धु चुम्किय विकरण। केसा है। विद्धु चुम्किय विकरन। जल्द को जीवानों मुप्त करने ही तुप प्रयूक्त होता है। ओजौन, किलोरीन डायflowing, किलोरो मीन lieu हरं काॉपर इसका प्रयूप करते है. याउना एक्षन प्लान अप्चारी टूप से पैरम किया गया था 1993 में यह याउना नदीग को स्वच करने के लिए एक तरह से पिदूसेट रहित करने के लिए किया गया था 1993 कवं 1993 याउना कार युजना और गौंपी कार युजना को अपरेल 1993 में अनुद्धित किया गया था गंगा कार युजना दुद्येख चैन के तहर तरह सिरी सिरी रभी संकर की संस्था आर्ट ऑफ लिविंग द्वारा वर्ल कल्चर फेस्टिबल आईजित किया गया था यह 11 मार्च यह आपका 11 सिरी मार्च 2016 बर्तमार में मैली से निर्मल यमना पनुद्धार युजना 2017 में चलाई जा रही है 2017 से यह सौक्षिता में मत्पूर गूंपी का निभाईगी यमना की नदी की राष्टी गंगा नदी बेसिन पराधिकन की प्रमोख बिसेस्ता है नद इसके बारे में आप लोग अच्छे से याद रखें इसके अध्यक्ष पिधान मंत्री होते हैं उन राज्यों के मुख मंत्री जिन में गंगा होकर भजती है इस पराधिकन के सदस होते है वह पराधिकन कौन सा है राष्टी गंगे नदी बेसिन पराधिकन इसमें आप चित्रों में पढ़ने वाले जलमगन भूमी को चुना गया है, बोज, मत्पधिस, सूखना, चंडीगर, पिछोला, राजिस्तान को, इन सभी को चुना गया है राष्टी जील सरक्षन योजना यानि की NLCP के अंतरगत उडिशा की जील सामेल है, बिंदू सागर राष्टी जील सरक्षन परियोजना के अंदर समलित किया गया है, भीमताल को भी फरवरी 2013 में राष्टिय जील सरक्षन परियोजना और राष्टिय नम भूमी सरक्षन कारिक नम को समनवित कर आर्थिक मामलों पर मंत्री मंडलिये समती द्वारा सुईकिती पिदान की गए है राष्टिय जली पारिष्टि की तंत सरक्षन योजना इसे याद के अब कुछ आप बेवित एक तरह से बेवित उसे कहते हैं आप लोग जो छूट गया है उसे हम लोग आगे पढ़ लेते हैं यही सोचकर हम लोग पढ़ते हैं ट जिस साल आप लोग पेपर दे रहे हैं उस साल आपको पढ़के जाना है और आप लोग बड़ा आसान है कि आप लोग गूगल पर आराम से आपको मिल जाए और जिस साल आप पेपर दे रहे हैं उस साल आप लोग पढ़ ली ठीक है बारा सरकार की विपड़ान और निजीकर इसके स्थापना वर्स 1983-84 में की टि दच्षडी गंगोत्री की बारत ने अपने दूसरे अनुसंधान केंद मि telescopi की स्थापना की थी बस 1988-89 की टीका में भारत क llas間 का नाम में भारती इसके स्थापना के मिपकी तिय भारती की दोजार पारे में पहला 1983-84 दच्छडी गंगोत्री दूसरा मैंत्री था 1988 नवासी और तीसरा था आप सूचिए बारती दोहजार बारे में 21 सदी में विस परियावार्ण सरक्षण ही तू एक कारियोजना है एजेंडा 21 विकास के संद्रम में ऐजेंडा 21 यह कारियोजना वर्स 1992 में बराजी के संपन परियावारर्ण एवं विकास पर 6、practirach कि द्वरान से जित की गई थी एजेंडा 21, एजेंडा 21 जिस चित से संबंद इचे सतत विकास से, किसे सतत विकास से, यह आपके सही सुम ले थे हैं, बस आपको याद रखना है, सूची 1, सूची 2, तुछा कैंसर के कारण होती है, पराविदनी विकास के कारण, दोनी पी में, पोसन का राष्टी सरस्थान है, हैदराबाद में, पोसन का राष्टी सरस्थान कहा है, हैदराबाद में, भारत का बनेजीब सरस्थान कहा है, देहरादूर में, आयोड़वेद का राष्टी सरस्थान कहा है, जैपूर में, नेशनल इस्टिटिट्यूट औप नेचर जब राप्त हो गया था यह 28 थे 2010 तक 28 थी ठीक है और याद रखिए अभी आपके कितने हैं अगर आपसे उचे कि विश्व रासत इस्थलों के बारें भारत के भारत के विश्व रासत इस्थलों की बात पूचे अगर आपसे तो 2020 में तो यह आपके करीब आप देखेंगे कितने देखने को मिलेंगे यह आपको देखने को मिलेंगे 37 तो याद रखिए 2020 की हम बात कर रहे हैं अगस्त सेप्टम्बर 2020 अगस्त सेप्टम्बर तक आपके 2020 में कितने हैं 37 आंगे जाकर बढ़ भी सकते हैं इसलिए आपको करेंट से चुड़ा रहे ना है यह उनेसकों की विश्व रासत सूची मे महाबोधी बंदिर सुनामी की उत्पति किसके द्वारा होती है वह है समुद्र के वीतर उत्पन होने वाले उकम से यह सही सुमलित हैं बस आपको याद रखने हैं पारिस्तित की ये बिग्ञानों का क्याने हैं बैंगलोर भारतिय बंद जी पराड़ी संस्ताने होता है पर्यावन के छित में सार्थ के उधान पर्यावन के छित में जिसका सार्थ के उधान होता है वो से इंद्रा गांधी पर्यावन पुर्श का दिया जाता है ये भी सही समलेते हैं एकको आंदुलन से कौन जोड़े थी पी हैगडे चिपको आंदुलन से एसल बहुग विष्थाप्तों के उनर्वास की समया के लिए, ठीक है, इसलिए आपने देखा हुगा, रेलिक और बैली चलाएगा था, विष्व परीवेस दिवस कम मनाई जाता है, पांच अक्टूबर को, आपसे पूचे कि विष्व परीवेस दिवस कम मनाई जाता है, तो आप कहिएग परियाबर दिवस के बारे में परियाबर दिवस के बारे में आगर पूँची तो अक्टूबर पिथम संभाव और विस्ट ओजोन दिवस के बारे में 16 सेप्टमबर याद रखे विस्ट ओजोन दिवस कई बार पूँचा जा चुका है विस्ट पर्यावन भी कई बार पूँचा जाता है अब आपसे देखिए वन्डे एक्जाम की आपसे बात करें तो इस चार कुश्चन्स हो चुकी है यानि कि आठ तरह के आपसे यादो पूँच सकता है कि 5 जून को क्या मनाया जाता है विस्ट पर्यावन दिवस और आपका सिविल सर्विस में इस तरह से कुश्चन्स पूँचा जाएगा आपको नीचे देगा ये चार ओप्सन हो कह देगा सही संबलित करना है आपको और विस्ट पर्यावन दिवस की जगए देगा सामने 21 मार्च और विस्ट पर्यावन दिवस की जगए देगा 16 सेप्टम्बर विस्ट पर्यावन दिवस की जगए देगा 21 मार्च और विस्ट उजन दिवस की देगा ए नीचे अक्टूबर का पितम सम्मार आपको सही संबलित करना हुआ और नीचे चार option दे दिएगा कि एक तीन से मिल खाता है दो चार से इस तरह थे तो आप उसे भी यार रख सकते हैं मैं इसे लिए तो बोलना हूँ बार-बार आपको एक सब्द बोलना हूँ कि आप चार से पांस साल के मिनी बंप मैं तो कहता हूँ छेसे साथ साल की questions पेपर सौल करीए जिस भी इरजान की तैयारी गरहे है इससे यकीन मानिए आप बहुत फायदा होगा कम फायदा नहीं होग उसके बाद आप इतना टेस्ट लगाई है मौक टेस्ट इतने दीजिए आप लो कि मुझे लगता है कि स्कोर आपका कहीं एक questions भी चूटने की संभाव ना रहे है और इसके लिए आपके पास फौन है आप डेली जब भी बैठे हुए है एक गेम फैम खेलने की जगए आप उनहीं को लगाते रही है तो इससे आपका दिमाग और जानब आप सोचिये खुलेगा भारत के पिधान मंति ने स्वक्ष भारत अभियान अधिकारिक रूप से पैरम किया गांधी जैनती पर दो अक्टूबर को ठीक है 2014 में है डाइनासौन जीवासमराष्टी पार्ट की स अपना जिस जिले में की जा रही ही थी वह है धार मद पिदेश का है केंद्री रिस उसके चेत अनुसंदान संस्तान काजिरी अवस्ते थे जोदपूर में सेंट्रल एरिड जॉन रिशर्श इंसिट्यूट का है जोदपूर में इंडियन इंसिटिव ऑप एकोलोजी एंड अवस्ते थे नई दिल्ली में एग मार्क एक्ट भारत में लाग हुआ 1937 में याद रखे 1937 में बिग्ज्यान का हुए अच्छे थे जिस एक के बहुर्लोग प्रोस्कार दिया जाता है किरसीव में भारत का राष्टी ये जलिये प्राणी है गंगा की डॉल्पिन पहली भी अगर किसी चित का लेंड सेट आखड़ा आज मिलता है दोस्के बश्चिम में इस तर चित का आखड़ा का उपलगद होगा उसी समय इस्थानी ये समय की अनसार कुछ दिनों बार ठीक है ठीक है है हरीकेन ने 2012 में USA के उत्तर पूर्भी और पूर्भी तटों तटीय प्रां एजेंडा 21 में समझोती हैं चार यह नई सस्तरों के फर्दुर्भाव को रोकने के लिए रसायनिक उत्तियों का अनुवीक्चन करता है यह राज्यों पाटियों को रसायनिक आयूद के खतरे की विरूद सहता और सनुप्चन पिदान करता है यह आपका रसायनिक आयूद निशित संगठन ठीक है इस समय एक सो दावे सदस्त देश हैं जो विश्व को रसायनिक हत्यारों से मुक्त करते हो पिती बते हैं OPCW में यानि की रसायनिक आयूज निशित संगठन में याद रखिए ये संगठन बार-बार आप देखते रहते हैं अपडेट होते रहते हैं तो नए देश जोडते रहते हैं कोई हट जाता है तो याद रखा करिएगा विश्व की 98 पितीशत जनसन के अभू भाग रसानी कारखानों का पिती निशित करते हैं OPCW में सदस्त देश हरित भारत मिशन के उद्देश के सरवत्तम रूप में से बाढ़ित करता है बन अक् प्रियाबन सुरक्षा के समंद्र कोस्स से हाथ से तो प्रियाबन सुरक्षा सी राष्टी गांधी परियाबन परुतिक है। गिलोबल फाइभंडेर यानि की गिलोबल पांसो फ़र इसकार पितान किया जाता है पर्याबन की ती रक्षा के लिए यह भी कई बार कुश्चन्स पूछा जा चुका है फराक्टिक आबदा रास्यकंड का अंतराष्टी धसक मनाया जाता है ए यह 1990 से 1999 को फितेक मास के अंतिव सनिवार को राष्टी स्वख्चता दिवस मनाता है सेरालियोन जिसे मेगा डायवर्स देश के रूम में जाना जाता है ऑस्टिलिया को जिसे डायनोसौरस का कभिस्तान कहा जाता है यह मौनदाना ठीक है इको मार की उजना 1991 में उब्भोगताओं को ऐसे उत्पादों को खरीदने के लिए प्रोसान करने ही तु आरम की गई जिनका परयावनी प्रभाव कम हानीकार हो और उब्भोगता उत्पादों में से इस उजना के अंतरगत अधी सूचे थे सावन, अपमार्जग, कागज, कलास्टिक, सौंदर पेसादन और एरोसुल इसी सभी आपकिसके अंतरगत अधी सूचे थे बारत में पूर्व संविष्टिक, प्री पैकेजड, बस्तुगों के संदर में खाल सुरक्षा मानक, पैकेज़ें लेविन बिनियम, 2011 के अनुसार किसी निर्माता को मुख लेवल पर जो सूचना अंकित कराना अनिवार, अनिवार है हुआ है, संगटनों की सूची जिसमें संदर में सयोजी सामिल है, पोसक विसार सूचना सामिल है, साकारी मासारी, एक बात और रियाद रखिए, आपका जो नया अपका उभोगता संदर्ख्षन दिनियम आया है, उसे भी देख लीजिए, सब कुछ पढ़ा दीगे, आपको बस जाना है, और करेंट टॉपिक की न स्वामिल है, यह क्रियादारित अनुसंधान, सिक्षा एवन लोग जागरूपता के मात्यम से परक्ति को बचाने का विर्यास करता है, आम जन्ता के लिए परक्ति को यात्राओं और सिवरों का आयूजन बसंचालन करता है, यह है बंबई नेचूर हिस्टिरी सस्टाइटी सदावार फल बेक्ष है, लोगाट, मौसम अनुसरवन युकती रोट, सोडार है, एक एक तथा कलबक्यम में, देश में बिंटर लाइन की प्राक्तिक परगटना जिस नगर में दिस्मान होती हुए है, मसूरी, सेवल सर्विस की तयारी कर रहे होगी, तो आप जानते हुए मसूरी, परायती पी है, भारत निम्नहिम युगों में से, जिस युगों में हिमानी के थुआ है, वह है, पिलिश्टो सीन हिमयो, ठीक है, यदि आप ग्रामिट छेते से वोकर गुजरते हैं, तो आपको यह देखने को मिल सबता है, कि अनेक पेगार के बक्ची चरक, चलने से असांत होने बाले कीटों को पकड़ते हैं, ऐसा ची साधारन मेना है, यारि कि जब पसूर चलेंगे, तो आप देखेंगे, जो कीटों की बाहर निकलेंगे, और तभी ही लोग सिकार कर लेंगे, यह आपको सहरों में देखने को कमी मिलता है, गाउं की तरफ आपको, असरित वलाक, ठीक है, यह तिपद के पठार भूटान और भारत के अउनाचल के इस लगदा की आदी में पाये जाता है, यह सरवभक्ची जो पौदों की जड़ों, जड़ कंदमूल, आदी, आलू, कीडे, मकोडे, मचलिया, मेड़क, अना, सभी कुछ खाता है, किन्तु म गास पिदेश और ऊश्ण कटी बंदी सवाना में से, जिसकी ओसा सुध्य प्राथमिक उत्पादक्ता सबसे कमें, सीतोष्न कटी बंदी गास पिदेश की, भारत का राष्टी समुद्रिक पार कि स्थित है, कच्छ की खाड़ी में, भीतर कडिका जिसे विस्वदरोबर पूची में समलिक किया गया, वो ऐस्तित है उडिसा में, कहा है उडिसा में, तो ये था आपका परियावन इवं पिदूर्सा, परियावन इवं पारस्तिकी से समद्रिक जो महत पूर तत है आपके, वो परीक्छा में मैं कहता हूँ कि इतना ही पढ़ लीजे, आप लोगो फिर देखिए विस्तार से पढ़ने लाइक आपके पास टाइम नहीं होता है, उसी टाइम इसे पढ़ते हैं आप लोग, या पर वन डेक्जाम के लिए आप तयारी कर रहें तो आप लोग सोचते हैं कि सोड नोट्स मिल जाएं, काफी निकल जाएं, तो इसे आप लोग एक पारिश्तेत की भी समलित हो चुका है, अब आगे हम लोग बात करेंगे अर्द व्योस्ता के बारे में, अर्द व्योस्ता में एक ही कहूंगा कि जो इस्थाई आपके उन्हें ही याद रखना है आपको, और आज इस्थाई आपके हमेशा बदलते रहते हैं, उसे करेंट से आप लोग जोड़े रहना है, और हमेशा याद रखी है करेंट से आप लोग जोड़ा रहा करिएगा, ठीक है बहुत कुछ सीखना को मिलता है, ठीक है मिलते हैं हम लोग